The sermon, The Restoration of the Bright Tree was delivered by our brother William Marion Brunham on Sunday morning, April 22, 1962, at the Brunham Tabernacle in Jefferson Village, Indiana, USA. येसु समाचार हमारे भाई William Marion Brunham के दौरा, रवीवार प्राते, April 22, 1962 में, Brunham Tabernacle, Jefferson Village, Indiana, USA में प्रचारित किया गया, जिसका हिंदी शीर्शक, दुलन विरक्षका पुने स्थापन और अंग्रेजी शीर्शक, The Restoration of the Bright Tree है. बूरिक्ए गीवार, अलओतु सेने साथती शीर्शक, दौने स्थापन ऑजिए उर्शक, दौने सेखभाई और में परमेश्वराब को आशिश दे, शुब प्राता मित्रो और ये वापस अराधना ले में आने का सौभग्ग्य है, इस शांदार इस्थर की सुएै, अरादना कर रहे हैं हमारे बहुमूले प्रभू और बचाने वाले येशु मसी का पुरुनुत्थान मैं ये कहना चाहता हूं कि निश्चे ही मैं था सारे संदेश जो मैंने कभी सुने जो हमारे पास्टर ने परचार किये उसका बढ़िया वाला जो इस पराते था मैं घर गया और अपनी पत्नी को बताया मैंने का प्रिये ये आज पराते तुम चूक गई सुबह जल्दी ना उटने से ये वाला सबसे बढ़िया था जो मैंने पुरुन थान पर सारे जीवन में सुना मैंने कभी इतना अच्छा पुरुन थान पर नहीं सुना जो हमारे पास्टर ने आज पराते हमें दिया ऐसा आश्चरे चकित करने वाला संदेश और हर चीज ठीक अपने बिंदू पर ये ये दर्शाने जा रहा है कि जब अभिशेक मनुष्य पर होता है तो देखो क्या होता है तो वो कुछ करता है और इसलिए हम आनन देते हैं कि परमिश्व ने हमें ये शांदार पास्टर दिया है और आप में आप में से परतेख को धन्यवाद देना चाहता हूँ हम अलग-अलग समय में यहां पर थोड़े समय के लिए थे आगे पीछे परन्तो अब कारेश्चेतर के लिए जा रहा हूँ जैसा कि आप जानते हैं इस सबता मैं ब्रिटिश कोलिंबिया में क्री इंडियाना के लिए जा रहा हूँ और उपर अलास्का और वहां से होते हुए और फिर संभवत है वहां से मैं कुछ टोह लेने वालों को अफरीका भेज रहा हूं और बाकी संसार में आने वाले जाड़ों के लिए इसलिए ये सब कुछ समय से पहले होगा मुझे यहां फिर वापिस अरादनाले में आना होगा ये कम से कम ये अगस्त में होगा या किसी समय बरफ गिरने के समय इसके पहले कि मैं फिर वापिस आ सकूँ और मैं आप सब को आपके सहीयों के लिए धन्यवाद देना चाहता हूँ उस सब के लिए जो आपने किया और हम खेदित हैं हमारे पास यहां लोगों के लिए इस पराते जगा नहीं है जैसा कि आप जानते हैं हमारी भवन की योजना चल रही है कि बड़ा अराधना लाए बनाएं जब ये सारी सबाएं होती हैं और इसलिए ये संभवत अब प्रभावित होगा वे अराधना भवन बनाना अरम करेंगे अब और आप लोगों को भी प्रतेक को आपके उपहारों जनम दिन के काड़ों इस्टर काड़ों उपहारों उपहार जो आपने बिली को दिये हैं मैं धन्यवाद करना चाहता हूं और विभिन और मेरे लिए एक भाई वुड्स और मैं उन में से बहुत से मैं उन सब की सरहना करता हूं और हर एक आता है और कहता है आप नहीं जानते कि कितना तना भरा होता है और कोई आता और कहता है हम भाई बरणम से मिलना चाहते हैं और हम आपके पिता से मिलना चाहते हैं और आदी आदी और कहा कागज भर चुका है अब आप नहीं जानते कि कितनी परिशानी वाली स्थिती में आप पढ़ जाते हैं जब आपके पास इतने सारे होते हैं बस यही आप कर सकते हैं मेरे अच्छा थी कि ऐसा था मैं उन में से हर एक के साथ लंबे समय तक बैठ सका किसी समय मैं यह करने की आशा करता हूँ परंतु यह इस पर नहीं हो सकता क्योंकि यहां लोग समझ संसार से आते हैं देखिये सारे संसार से इस सब्ताय लोग बहुत से रास्टों से थे और साक्षातकार और परातनाई हुई इस सब्ताय समझ संसार रास्टों से और यदि ये हमारी छोटी सी स्थानिय भक्त मरली यहां जेफरसन विले में है, मैं प्रतेक के साथ दो या तीन छोटे से प्रेम में ले सकता हूं और इसे गहराई से बो कर और उन्हें जाने दूँ परंतु देखिये जब की वहां हो सकता है कहें पांच टेलिफून या दो टेलिफून हमारे इस्थानी समात से और समसंसार से सो या दो सो उसी समय में ये दो भीतर आ रहे हैं इसलिए वहां वास्तों में हजारों जिने में छूबी नहीं सकता, किसी भीतरे से नहीं की लोगों को देखूं और वहां आने के लिए बुलाहट और वहां यहां जाओं सारे संसार से हवाई टिकेट भेजते और सब आकर बीमारों के लिए प्रास ना करो परन्तु आप यह नहीं कर सकते, इसलिए लोग निराश हो गए और मैं भी हो जाओंगा परन्तु यह चाहते हुए कि मैं इस विशे में क्या करूं नहीं जानता, मैं यह कहते हुए इस इस्टर की सुबह में स्विकार करना चाहता हूँ वहां बहुत सारे हैं, आप जानते हैं कि सारे संसार से हजारों हजार लोगों को लूँ मैंने अपना साथमा चक्कर लगा लिया जैसे कि आप जानते हैं और मैं लोगों से विक्तिकत संपर्क में एक कर लोगों से अधिक से रहा सारे संसार में इसलिए आप कल्पना कर सकते हैं कैसे कितना दवाव जो आप पर है और बहुत सी बार हम छोटे छोटे दवावों पर प्रहार करते हैं मैं जानता हूँ आप भी करते हैं और थोड़ी सी निराशाएं परंतो उन पर सोचें जो मुझ पर हैं वे निराशाएं जो मुझ पर हैं जब बीमार माताएं फोन कहती हैं और परमिश्वर भाई एक मिनिट परतिक्षा करें भाई ब्रणाम प्रभी येशू मैं प्रासना करता हूँ कि आप उसे भेजेंगे और दूसरे से फोन को रुकवाई रखते हैं और यहां समसंसार में आप जानते हैं ये कैसे है ये सरल नहीं है जब कोई फोन के दूसरे सिरे पर बीमार बालक के साथ या बीमार पती या मरती हुई पतनी आपके आने के लिए प्रासना करते हैं अब आप कल्तमा कर सकते हैं कोई आशरे नहीं के मैं सनायू रोगी हूँ ये बस एक को बनाने के लिए परयाप्त है परन्तु मैंने ये एक चीज़ की है बजाए इसके की उल्जहन में पड़ूं मैं अपने आपको सीधा रखता हूँ अपनी दृष्टी कलवरी पर लगाए और बढ़ता रहता हूँ जैसा वो मुझसे करवाना चाहता है और मेरी बहुत सी गलतियां मैं प्रास ना करता हूँ की परमिश्वर मुझे इन बातों के लिए शमा करेगा हो सकता है मुझे एक जगह जाना चाहिए और नहीं गया मैं बस एक मनुश्य हूँ और गलतियों के आधीन हो सकता हूँ वहाँ एक छोटी प्यारी सी चीज वहाँ पीछे इस सुबह आंगन में बैठी थी जब मैं प्रभात की सभा से बाहर जा रहा था मेरा एक मुलेवान पुराना मित्र है संभवत है वो यहीं कहीं हो वो शिकागो से है उसका नाम इस्टिवार्ट है और वो लगबग एड इस्टिवर्ट मैं समझता हूँ कि वो सतर के दशक के बीच में है या और अच्छा और वो मुझे वहां बाहर मिला और उसने अपनी देह की सिक्कों में जमा की और उसने मुझे खरीज का सारा बड़ा बंडल दिया लगबग इस परकार का और ओ मैं नहीं जानता है इसके चलते वे बाहर विदेश जाते मिशन के कारे पर और उसका अच्छा मित्र और मेरा ब्रदर इसकेग्स लेयनार्ड इसकेग्स लोविल इंडियाना से यहां खड़ा हुआ था यह बात मुझे पहले भी कभी नहीं मालुम थी कि वो एक मैसन था उसके पास मैसन का बटन था और हम मैसोनिक विधी के विशे में बात कर रहे थे और इसलिए बुड़े भाई स्टावर्ट ने मुझे कहा उसने कहा भाई बाई बनम मैं आपको पसंद करता हूँ और मैं आपसे बाते करना चाहता हूँ इस भाग को शमा करें परंतु उसने कहा कि आपको पाना तुर्की के जनान खाने से भी अधिक कठिन है अधिक समय नहीं हुआ किसी ने मुझसे कहा कि मुझे प्रसंदा है कि प्रभू को पाना अधिक कठिन नहीं है भई मेरा इस प्रकार से मतलब नहीं है कि मैं लोगों से प्रेम करता हूं परंतु मैं बस कल्पमा करता हूं मैं घर गया और अपनी पत्नी को बताया और हम टेबल पर बैठे और हसे कि तुर्की जनान खाने को लेना कितना कठिन है आप जानते हैं इसलिए इसलिए मैं आशा करता हूं कि ये इतना कठिन नहीं है भाई स्टावर्ड यदि आप तब भी यहां अंदर हैं परंतु मैंने निश्चे ही सोचा कि ये छोटा उपहास का भाव है हमें ऐसा बना दिया कि सब दबी सी हसी हसते हैं इसलिए मेरी इच्छा है कि मैं हर एक से मिल सकूँ और मैं हर एक से प्रेम रखता हूँ ये सच बात है चाहे वे मित्र या शत्रू हो ये एक साही है और मैं निश्चे ही आप लोगों की प्रातना की लालसा करता हूँ इन आने वाली सभाओं में मैं इंडियंस के बीच में जा रहा हूँ और आप जानते हैं कि आप जब रोम में होते हैं आपको एक रोमन होना है और जब आप इंडियंस के बीच होते हैं तो आपको इंडियन्स के समान रहना होता है मेरा एक मिशनरी मेत्र जो की मेरा शिकार का साथी है जहां मैं उस राजमार्क पर था अलासकान राजमार्क एक बहुती अच्छा युवा पुरुश और उसकी पतनी एक अच्छे घर से और मैं हात कहाए हुए और कानों के चारो और आदी आदी मुझे आश्यर हुआ कि उसके साथ क्या मामला है क्या उसे एक्जीमा हुआ ये मक्यों और खटमल से हुआ जहां वो था वो वहां कैसे रहता है और इस प्रकार आप लोगों के साथ रहना ताकि उन्हें मसी के लिए जीत ले वे मसी की धरोहर हैं ये वे लोग जिनके लिए मसी मरा और किसी को उनके पास जाना चाहिए और प्रमुक मेरी उत्री सभाओं में किसी एक सभा में था और पवित्रा आत्मा सभा में था या बाहर केंप के स्थान पर मैं विश्वास करता हूँ कि ये परियटन के स्थान में था उसका नाम पुकारा और वो कौन था उसने क्या किया और ओ, ये उसके साथ तैह हो गया वो जान गया कि ये मनुश्य नहीं कर सकता ये तो सर्वशक्ती मान की ओर से ही आता है इसलिए उस प्रमुक ने उपर नीचे और सारे किनारे में हल चल मचा दी और हम एक नाओं में सभा करने जा रहे थे उन इस्थानों पर जा रहे थे जहां हमें उन लोगों के लिए जाना था और दूर बहार और किनारे पर और दूसरों तक भुलाए गए क्री इंडियन बहुत से भाई जिनकी बड़ी बड़ी सभाई हुई उनके पास ना जा सके अब वे इंडियन्स वहां एक भी पैसा नहीं होगा जैसे कि आप जानते हैं मैंने अपनी सभाऊं में कभी भी दान नहीं लिया और मैं पैसा नहीं लेता परंतु यहां कलीसिया ने मेरी सभाऊं का वहां इंडियन का खर्चा उठाया कुछ आपके दश्मांस का पैसा और आदी आदी भुकतान करेगा और इस उधार और छुटकारे के संदेश को उन निर्धन और अनपड इंडियन्स के लिए लाए इस सब के बाद वे अमरिकन हैं आप जानते हैं हम लोग परदेशी हैं आप समझते हैं हमने आकर उन से ले लिया और हम चाहते हैं मैं उनका रास्ट उनको नहीं दे सकता परंतु मैं उन्हें मसी में आशा दे सकता हूँ कि जो हमें किसी दिन उस देश में भाईचारे में ले आएगा जहां कोई लड़ाई नहीं और भूमी का लेना देना नहीं एक दूसरे से ये एक देश होगा सब के लिए इस्थान जब वो समय आएगा मैं धन्यवादित होंगा यदि मेरे सारे प्रिये जन बच जाएं और समय तयार रहे अब मेरे पास बहुत से मित्र हैं जिने मैं यहां बैठे हुए देख रहा हूँ जैसा के मैं बोल रहा हूँ मैं विश्वास करता हूँ मैं ध्यान दे रहा हूँ बेहन मैं उनका नाम याद नहीं कर पा रहा हूँ ली हुआ करता था क्या ठीक बात है क्या आप शिरी मती ली नहीं आपकी पुत्री यहां है पुत्रियां एक जो चंगी हुई थी यह बहुत अच्छा है उन में से एक गुट शेपर्ड्स के घर में या नहीं बेहन वो क्या कहलाता है कोई कैथलिक संस्थान लेड़ी आफ पीस यही था मैं इन कैथलिक नामों को मिला जुला देता हूँ और इसलिए वहां और उसे दिमागी तंत्री का घात था और प्यारा प्रभी येशु जबके हम मैं पनंग के पैत्याने बैटा था और उसके मुलेवान मा और पिता पास में खड़े थे और येशु ने घोशना की ये हो गया समाप्त हो गया और वो वहां है ये हो गया और निसंदे हम जानते हैं कि इस पराते बहन बहुत अभारी है मैं उस और देख रहा हूं और लोग उनको देख रहा हूं जो हाल ही में कैंसर से मर रहे थे यहां पर ये की कुरसी और बैसाखियों पर खिचड़ते हुए आए और वे यहां इस पराते सुष्ट और चंगे हैं ये सारे संसार में है मेरे दोरा नहीं उसके दोरा हमारा प्रभू जो मर वों में से जी उठा और सदा के लिए जीवित है हमारे प्रभू की महिमा और धनवा सदा होता रहे ये मेरे हिर्दे की परातना है क्या आप मेरे लिए प्राथना करेंगे? आप सब मेरे लिए प्राथना करें. अब मैं इसी पर निर्भर हूँ और जब मैं वहाँ बहार जाता हूँ, देखिये, यहाँ घर पर आसपास इतना बुरा नहीं है, परंतो जब आप वहाँ पहुंचते हैं, जहाँ वास्तों में य आप वहाँ आप, आप सब मेरे लिए लिए नई बड़ी डिक्की वाली गाड़ी ली, और मैं की यातरा करूं, और मेरे दूसरी बारी लगबग घिस गई है, और मैंने रेडियो खोला और समचार सुनने, और तब वे पिछली रातरी नीचे आ रहे थे, जहाँ मैं और अप पराथना के लिए गए थे, तब हम ग्रीन मिल्स से आ रहे थे, मैंने रेडियो चलाया, ये एक समचार परसारंड था, और ये बताया गया कि ये उस अनुशरुता का अनुखरंड कर रहा है, उस युवा वेक्ती का जो अपने प्रस्टिक्शन में था, और कैसे वो अपनी जेम में रेड से और दूसी चीजों से भर कर खड़ा था, जहां उसे अपने सिर पर इतना नीचे रखना था, कि सची मशीन गन का फायर उसके सर के उपर से जा रहा था, जहां वो कांटे वाले तारों में से होकर खिसक रहा था, और आदी आदी कठिन प्रक्षिक्शन ले रहा था, यही जो हम यहां कर रहे हैं, परन्तु यूद की आगे की पंक्ती में बहुत अंतर होता है, समझे, वो मशीन गन समय प्रबंद में है, एक निश्चित इस तर तक प्रक्षिक्शन देते हैं, परन्तु यूद की आगे की पंक्ती आप उपर नीचे हो सकते हैं, समझे, इसलिए वहाँ थोड़ा सा अंतर होता है, तब इससे जो यहां है, इसलिए हमारे पास भई यहां प्रक्षिक्शन है, परन्तु वहाँ बहार आप युद की और आगे की पंक्ती में हैं, इसलिए अब हम शत्रू का सामना करने जा रहे हैं, इसलिए हम लड़ा करते थे, यहां एक छोटा सा गाना गाते हैं, युद जारी है, किसी को अभी तक वो गाना याद है? युद जारी है, ओ मसी सिपाहियों, और आमने सामने कठोर तैनाती में, हत्यारों की चमक में और रंग निकल रहे हैं, सही और गलत आज मुड़ भेड में हैं, ये ठीक बात है, समझे? युद जारी है, परंतू ठकों नहीं, मजबूत और उसकी सामर्थ को पकड़े रहो, यदी परमिश्वर हमारी और है, उसका जंडा हमारे उपर है, तो अंत में जीतने वालों का गाना गाएंगे, ये ठीक बात है. अब बहुत सी बाते हैं, जो मुझे कहनी थी, इस पर आता है, परंतू मैंने उन्हें छोड़ दिया, जहां हमारे लोग ठसा ठस खड़े हैं, और बहार उनके पास छोटा स्पीकर है, और छोटे प्रसारण, मैं सोचता हूं कि प्रतेक कार में हो सकता है, हमारा प्रसारण तंत्र अरादनाले से कई गजों तक जाता है इससे, और इसलिए हम इस पर आता है, हर एक को हमारे साथ होने के लिए उनकी सराहना करने का यतन करते हैं, अब इसके पहले हम आगे बढ़ें, मैं ये कह दूँ, तुरंत इसके पश्चात मैं सोचता हूं, बबतिसमे की सभा है, पहले प्रातना पंक्ती है, इस प्राता है हम बीमारों के लिए प्रातना करने जा रहे हैं, मैं सोचता हूं, परमेश्वर का दृष्चे पर आना ही प्रमान है, जिस विशह में हम बात कर रहे हैं, उसका प्रूर्थान, क्या वो जीवित है, या वो जीवित नहीं है, क्या ये काल्पिनिक कता है, या ये सत्ते है, ये वो जीवित है, तो उसे उसने प्रतिग्या दी है, मैं सदा तुमारे साथ रहूंगा जगत के अन्त तक भी, अब वो ये यहां हमारे मद में आकर और प्रमानित करता है, कि वो यहां पर है, तो फिर इस विशह में कोई अनुमान नहीं है, समझे? इसमार रखें, संसार में सारे धरम उनके अपने पवित्र दिन हैं, और छुटियां और आदी आदी, परंतु उन में से कोई ये सिद्ध नहीं कर सकता कि उनका संस्थापक जिसे मिर्तिव ले गई और बस उसका हो गया, परंतु हमारा मसीह धरम, हमारा संस्थापक मरा और फिर से जी उठा हाल ही में मेक्सिको में मेरा प्रेस द्वारा साक्षाथकार लिया गया, उच छोटे बालक के जी उठने पर जो उसी प्राते नौ बजे मर गया था और उसी रातरी साड़े दस बजे या ग्यारा बजे मरवों में से जीवित हो गया, ठीक परचार मंच पर मा की गोद में, हजारों लोगों के सामने उस रातरी तीस हजार मसी के पास आए, देखा, तब आप कल्पना कर सकते हैं, कि वहां क्या था, और वो चोटा मैंने अपने सामने की और दर्शन देखा और ईसने उसके विशे बताया कि उसका क्या नाम था और हर चीज और मां वहाँ पीछे थी परातनह पत्र नहीं पा सकी थी, अंडर नहीं आ सकी थी, परांटू उसे तो पंक्ती में नही आना था इसलिए जब वो छोटे बालक को लाई वर्शा हो रही थी खड़े हुए हम अपने लिए सोचते हैं उनके लिए सोचते वे वहाँ उस पराते नौ बजे से थे उस सभा के लिए जो रातरी नौ बजे आरम होनी थी गरम सूरज में परचाई के लिए एक दूसरे से सटे खड़े खड़े हुए थे बैठे नहीं थे खड़े वेस परकार करते हैं अफरीका और हिंदुस्तान में और विबिनस्तानों में जहां पांच लाख एक इबार में जमा होते हैं अब इस बेचारी इस्तरी प्रासना पत्र भी नहीं पा सकी वहां लगबग तीन सो कारे करता थे कि उसे रोके रखें और वो प्रासना पंक्ती में भी ना आ सकी वहां खड़ी हुई उच्छोटे बालक के लिए प्रासना कर रही थी एक छोटी कैथलिक इस्तरी और पवितरात्मा ने बुलाया और कहा उसे यहां आने को कहो और वो छोटा वालक उस भीके हुए कंबल में वहां सुबे से खड़ी हुई थी डॉक्टर ने मिर्थ घोशित कर दिया था अब हमारे पास डॉक्टर का बयान है जो इसकी मरे हुए की घोशना करता है उसी प्राते नौ बजे और तब ये रात्री थी लगबग अर्ध रात्री थी और मैं दर्शन के अनुसार जो कहा गया मैंने जाकर अपना हाथ मिर्थ बालक पर रखा और वो वहां जीवित था डॉक्टर ने गवाई दी प्रेस के दोरा मेरा साक्षातका लिया गया और किसी के विश्वास के विरोध में कुछ नहीं जब तक ये बाइबल के साथ साथ है ठीक है परंतो वो प्रुच जिसने मेरा साक्षातका लिया कैथलिक था और उसने मुझसे कहा क्या आ विश्वास करते हैं कि हमारे संत ये कर सकते हैं मैंने कहा यदि वे जीवित हैं निसंदे मैं जानता हूं कैथलिक कलीसिया विश्वास करती है कि आपको मरना ही है कि आप एक संत बने इसलिए फिर मैंने कहा यदि वे जीवित हैं जी हां और उसने कहा ओ जब तक आप ना मरें आप संत नहीं हो सकते मैंने कहा क्या पॉलूस मरने से पहले संत था या मरने के बाद वो किसको लिख रहा था मर वे लोगों को जब उसने कहा उन संतों को जो इफसूस में है और अमुक अमुक इस्थानों पर संतों को वो मरवों को नहीं लिखेगा आप जानते हैं तब उसने कहा कि आप अपना मामला बाइबल के दोरा तेह करने का यतन कर रहे हैं हम कलीसिया हैं मैंने कहा ठीक है श्रीमान ठीक है और उसने का हम कलीशिया हैं मैंने का तो फिर हम देखें कलीशिया इसे करें समझे तब इस परकार से ये केवल मसीही कर सकता है आप जानते हैं उसने का कैथलिक कलीशिया के लिए आपका क्या विचार है मैंने का अच्छा होता कि आप मुझसे ये नहीं पूछते समझे उसने कहा कि भाई मैं ये सुनना चाहता हूँ मैंने का उंचे दरजे का प्रेत आत्मावाद वहां पर है उसने कहा प्रेत आत्मावाद मैंने का जी हाँ शरीमाद बोला आप ये कैसे निधारित कर सकते हैं मैंने का कोई भी चीज़ जो मरूँं के साथ मद्धिस दता करती है संतों से बात करना समझे और उसने का भई आप मसी से प्रासना करते हो और वो मर गया मैंने का परन तु वो फिर से जी उठा देखा इसलिए ये अच्छी बात है कि हम जानते हैं कि वो फिर जी उठा है क्या हम धन्यवाद इतने ही आईए हम अपने सिरों को जुकाएं और उसको धन्यवाद दें क्यूंकि वो कबर में से हमारी धार्मिक्ता के लिए जी उठा सुर्गे पिता इस परात है हम येशु के लिए आभारी हैं और आज उसके महान पुरुनोट्थान के समारोंट्थान के स्मारोंट्थान करिस्ट जी अन्ती की सुबह है जब वो मरवों में से जी उठा मिर्तियों नरक और कबर पर जय पाई जब वो पिर्थवी पर था उसने दिखाया कि उसने बीमारी, रोग और सब्रकार की शैतान की सामर्थ पर जैपाई तब मिर्ती उसके सामने पड़ी थी वो बड़ा अंतिम शत्रू और इस्टर की सुबह उसने परमानित कर दिया कि वो परमिश्वर था वो अंतिम शत्रू के पकड़ से भी उपर उड़ गया उसे पकड़े ना रह सका, कबर ने उसे दे दिया नरक को भी उसे छोड़ देना पड़ा, सुर्ग ने उसे अपना लिया ओ परमिश्वर होने पाए हमारे हिर्दे आज उसे लेने पाएं पवित्रा आत्मा के सामर्थ में, कि हम उसके कारे कारक हों सकें उसके उधारन, यहां इस पिर्शी पर उसके दास जैसे कि हम परदेशी हैं, इसे परदान करें यहां सब को आशिशित करें, परमिश्वर यह मुलेवान लोग जो खड़े हैं, उन में से कुछ यहां दिन निकलते खड़े हैं, स्वर्गे पिता, मैं प्रासना करता हूँ कि आप अधकाई, भरपूरी और उस सब से उपर जो हम कर या सोच सकते हैं, आप उन्डे लेंगे, आज इन लोगों पर और उन्हें इनके हिर्दे की गहराई की इच्छाएं देंगे, जिसके लिए हरे काया है, इस पर आते होने पाई वो संतोस्ट होकर वापिस जाए, आपने कहा आप वैसे ही नहीं लोटाएंगे, परंतो आप उसे भली चीजों से भड़ देंगे और उसे आनन्दित होते हुए भेज़ें, प्रभू इसे स्विकार करें, होने पाएं आप सरुशक्ती मान, आपका पवित्रा आत्मा पुरुन थान की सामर्थ में, हमारे पिर्टेक के साथ वेवार करें, जब तक हमारी आशाएं सिवाई येशु के लहु के धार्मिक्ता के साथ ना बन जाएगी, पिता इसे परदान करें। जो बचन हम पढ़ते हैं, उसे आशिशित करें, इस पर आता है, शांदार संदेश के लिए हम आपके धन्यवादित हैं, जैसे कि अरांदनालाए में हम जल्दी आए हैं, और देखते हुए कि आपने हमारे भाई को लिया और कुछी शड़ों में इतना बदलाओ, और लोगों की इस मरती हुई प्यूरी को एक संदेश दिया, जिसके की हम भाग हैं, प्रभू इसके लिए हम आपके कितने धन्यव ओ परमिश्वर हमारे हिर्दे आनन से उचलते जैसे कि हम इन बातों के विशे में सोचते हैं, अब प्रभू इसे अभी शेक में बनाए रखे हैं, उसके उन आने वाले दिनों में प्रभू और इस छोटी कलीशिया को आशेशित करें और प्रभू मेरी साहता करें, जैसे कि मैं संदेश दूसरे लोगों के लिए लाने जा रहा हूँ और हम सब मिलकर एक वेक्ती एक परिवार आपस में मिले हुए और मिलकर प्रासना करने वालों के समान हो और पवित्रा आत्मा की पवित्र एकता में जीवन जीए जब तक येशु हमें अपने राजे में ना ले ले क्योंकि हम ये उसके नाम में मांगते हैं और उसकी महिमा के लिए आमीन ब्रवाइ आप अवशे ले सकते हैं धन्यवाद भाइ नेवल और अराधना ले ब्रवाइ जेरी स्टेपी पैते घृत्रा बोश्माइडlaw ले प्रश्मान अवे नामगते हैं एक था बाइम और अछे शुआ जीए रेज़ को मांगते स्कूलन। भाई, जेरी स्टेफी ने ये चितर रंगा है, परमिशोर इस लड़के को आशिश दे, ये बहुत अच्छा है जेरी, यदि इस सुबह तुम यहा हो, ये बुरा है कि मेरी च्छा थी, यदि मेरे पास साधन होते तो मैं इस लड़के को कलाकार के लिए विद्या ले भेज दे मैं विश्वास करता हूँ, परमिश्वर कला में है, कña आप ये विश्वास नहीं करते? परमिश्वर संगीत में है परमिश्वर कला में है परमिश्वर इसमें है ये बहुत खराब है इस योगता को देखते हुए जो इस परकार की है ये बढ़ेगा नहीं जितना अधिक ये करता है उतना ही बढ़ेगा और मैं प्रातना करता हूँ कि परमिश्वर तुम्हें आशि और भाई नेविल धन्यवाद और इस कलीशिया को इस से शांदार चितर के लिए और इस पवित्र पद के लिए जो इसके नीचे है मैं से थोड़ी देर में पढ़ दूगा ठीक है श्रीमान भाई नेविल इस पद को पढ़ेंगे ठीक है मुझे इसका बोद था कि ये क्या है वो लंबे कद का मनुष्य नहीं नहीं अपने मार्ग में अहंकारी वो स्वें में डिंग नहीं मारता जैसा की वो दिन परती दिन चलता है धन और यश्की कोई इच्छा नहीं रखता परंतु कोई उसके इस्थान को ले नहीं सकता वो तो वैसा ही है जैसा हम उसे चाहते हैं हमारा अपना प्यारा भाई बिल वो हमें इमांदारी से सिखाता है वचन को बिना हलका किये कोई दिखावे से नहीं प्रशंसा का लगाव नहीं बस प्रभू का अनुकर्ण कर रहा है उसकी भाशा कॉमल और मंद और वो अपनी आवाज उची नहीं करता सिवाए कि गलती के विरोद में चिलाए और फिर उसकी कोई पसंद नहीं कभी भी अधिक नहीं सीखा कॉलिज और विद्याले से परन्तु जो विशेश है वो जानता है और निशे ही किसी के बहकावे में नहीं क्योंकि वो ग्यान उसे दिया गया वो अननत उपर से है उसका कोई मतसार नहीं सिवाए हमारे मसी के कोई नियम नहीं परन्तु सोतंतर प्रेम उसकी कोई महान घोशना नहीं थी उसके दीन और नमर जन्म की परन्तु हमारे लिए वो महान ता मनुश्य है जो इस पिर्थी पर वास करते हैं हम इसे सोभागे से अधिक गिनते हैं उसे एक मित्र के समान जानते हैं हम आननदित हैं जिस सब के लिए वो खड़ा है और अंत तक सही रहेगा वो कहता है वो परचारक नहीं वो साधारण है जितना वो हो सकता है परन्तु परचार मंच पर पहुंचने दो और उसे देख पाना कठिन नहीं वो पहले ठहरा हुआ एक नभी लोगों को जो कहते हैं वे कहेंगे परमेशन ने हमारा महान पक्ष लिया है जब उसने हमें भाई बिल दिया अब्धियू करते हैं बॉत अब्धियू वो बभाई नेविल आपके विचारों के लिए आपको धनेवाद्द की दो पर सकते हैं किसने रचना की ये मैं इन बातों के योगे नहीं की कहें परंतु मेरे लिए संसार के सारे पैंसों से अधिक है समझे जरा सोचे कि कोई आपका सम्मान उसके दास के सम्मान करता है जैसे परमिश्वर का दास होने पाए मैं इसके लिए सदा सचाई से जी हूँ ये मेरी प्रातना है परमिश्वर सदा आपको आशिश दे मेरे विचार सदा आपके लिए होंगे मेरा प्रेम सदा आप पर भी प्रगट होता रहे अब ओ, हमारे पास बहुत सी बाते हैं हम पूरा दिन ले सकते हैं और वचन तक कभी नहीं पहुंचेंगे आप देखे बहुत सी अच्छी बाते हैं मेरे पास प्रभू से दर्शन आया इस विशे में मैं कुछ कहने जा रहा हूं और किसी ने सुपन देखा है वो मैं सोचता हूं खास ही था प्रभू के आगमन का और मैं छोटी रिबेका मेरी पुत्री वहां पीछे है थोड़ी दिर पहले मैंने उसका उपहास किया वो एक प्रकार की बड़ी सी टोपी पहन कराई मैंने का अपरिये ये च्रिया के गोंसले के सामान दिखता है मैंने का इस सब में सारी डंडिया है इस सब प्रकार की चीज़े हैं मैंने का जाओ इसे उतार कर आओ तब वो फिर मेरे पास वापस आई कुछ ही मिन्टों में वो वापस आई आप जानते हैं वो मेरे पास आई वापस गई वो एक बड़ी काफी के साथ आई मैंने का ये चीज़ कहां से आई उसने कहा डेड़ी वो कहती है मेरा पैर बड़ा है इसलिए मैं सोचती हूँ कि बड़ी काफी ले लूँ जो मेरे पैर से मेल खाए इसलिए ओ परंतो उसने कहा उसने दो बार सोपन देखा कि वो और मैं एक कार में जा रहे हैं और मैं उसे बता रहा हूँ कि प्रबू प्रगट होने के समीप है वो ही सोपन दूसरी बार मैं तीसरे के लिए पर्तिक्षा कर रहा हूँ हो सकता है तब प्रबू देगा कि इसका क्या आरत है अब कहने के लिए बहुत सी बाते हैं परंतु अब हम सीधे बचन पर आएं हर कोई अच्छा अनुभाव कर रहा है मैं आशा करता हूँ और यदे नहीं मैं परात ना करता हूँ कि इसके पहले सबात समाब्थ हो परमेशर आपको अच्छा अनुभाव करवाएगा कि इस पराते हमारे मद्धे में कोई भी दुर्वल रिकती ना हो जब वो समात समाब्थ हो अब हमें ये समरन है कि मसी अधर्मियों के लिए मरा और वो हम थे समझे वो हम थे वो हमारे लिए मरा ताकि वो हमें बचा सके अब क्या आप चारो और अच्छी तरह से सुन सकते हैं वहां उदर पीछे क्या वहां पीछे सही सुन सकते हैं क्या ये वहां पीछे आ रहा है ठीक है ठीक है अब मैं उसके कुछ वचन में से पढ़ना चाहता हूँ आईए पहले हम योईल की पुस्तक निकालें और मैं पहला पढ़ना चाहता हूँ पहले से चोथे पढ़ तक और फिर दूसरे से दूसरे ध्याई से पच्छिसमा पढ़ और उथ पती भीस साथ Now, I do appreciate Now, if you get tired and want to go out, go ahead, see But this will be my last message to the church for this part of the church for some time And we're expecting a healing service this morning अब मैं सराहना करता हूँ अब येदी ठग गए हैं और बहार जाना चाहते हैं तो आगे बढ़ें समझे परंतु कलीशिया के लिए ये मेरा अंतिम संदेश होगा कलीशिया के इस भाग के लिए कुछ समय के लिए और हम इस पराते चंगाई सभा की आशा करते हैं और मैं इस संदेश को चाहता हूँ यदी परमिशुर इसे आशिशित करेगा कि हिर्देओं की गहराई में बैठ जाए ताकि हम इसके अर्थ को पा सकें जो इसका अर्थ है अब हम यहां प्रगट करने के लिए हैं उन बातों को कहें जिन पर हम विश्वास करते हैं और पवितर वचन से इसे परमानित करते हैं कि पवितर वचन इस परकार से कहता है और तब होने पाए पलट कर परमिशुर इसे सिद करे कि ये सत्य है, ठीक है, इसे वास्तिविक बना दे जैसे कि कोई आप कहते हैं, ये सूरी मुखी का बीज है, इसे बो दें और देखें कि ये क्या है तब सूरी मुखी आता है, तो ये तैह हो गया कि ये सूरी मुखी का था, समझे, बस ये ही है अब यदि कुछ अपनी जगा बदलना चाहते हैं, हर कोई थोड़ी देर में, कोई बैट जाएगा, दूसरे खड़े और थोड़ी प्रक्तिक्षा करें, और मैं जितना हो सकता है, साराइश में लूंगा. अब इसमान रखें कि मेरे लिए प्राथना करें, और कलीसिया के लिए एमांदार रहें, यहीं भाई नेविल के साथ कलीसिया में टिके रहें, और आप लोग जो आते हैं, अच्छा है, अब पीछे की ओर आएं. और मैं इन सभाओं में हूँ, मैं बिना निश्चित बुलाहट के आगे बढ़ रहा हूँ, परंतु मैं आसपास नहीं रह सकता, संसार मर रहा है, समझे, और एक बार पालूस को यह अनुभाओं मिला, और वो किसी दूसरे देश को जा रहा था, और तब उसे मार्ग में मिक कि दूनिया की बुलाहट को किसी भी समय दे सकता है, मैं किसी भी चीज को निरस्तर कर सकता हूँ, जब परमिश्वर बुलाता है, मैं अपना जो सबसे अच्छा कर सकता हूँ, कर रहा हूँ, इस कोने में जाता हूँ, बीज बोता हूँ, उधर कुछ बीज बोता हूँ, और उदर फैंकता हूँ, कुछ बीज बोता हूँ मैं जानता हूँ कि आकास के पक्षी उनमें से कुछ को बटोर लेते हैं उनमें से कुछ दब जाते हैं और आदी आदी परन्तु उनमें से कुछ हैं जो उगते भी हैं आप जानते हैं कि अच्छी भूमी में विशेश बात ये है कि हम बीज बोएं एस्टर के संदेश के लिए एक बहुती विशेतर पढ़ने को योल का पहला द्याए यहवा का वचन जो पत्विल के पुत्र योल के पास पहुँचा वो ये है हे पुर्नियों सुनो हे देश के सब रहने वालों कान लगा कर सुनो क्या ऐसी बात तुम्हारे दिनों में या तुम्हारे पुर्खाओं के दिनों में कभी हुई है अपने बच्चों से इसका वंडन करो और वे अपने बच्चों से और फिर उनके बच्चे आने वाली पीडी के लोगों से जो कुछ गाजाम नामक टिड्डी से बचा उसे अर्वे नामक टिड्डी ने खा लिया और जो कुछ अर्वे नामक टिड्डी से बचा उसे यलेक नामक टिड्डी ने खा लिया और जो कुछ यलेक नामक टिड्डी से बचा उसे हासिन नामक्तिड्डी ने खा लिया है अब पच्चिस्वा पद दूसरे अध्याय का जिन वर्षों की उपज अर्वे नामक्तिड्डियों और येलेक और हासिलने और गाजाम नामक्तिड्डियों ने अर्थात मेरे बड़े दलने जिनको मैंने तुम्हारे बीच भेजा खाली थी मैं उनकी हानी तुमको भर दूँगा तुम पेट भर कर खाओगे और तुर्प्त होगे और अपने परमिश और यहवा के नामकी इस्तूति करोगे जिसने तुम्हारे लिए आश्चरे के काम किये हैं मेरी प्रजा की आश्रा फिर कभी ना तूटेगी In Genesis, the 20th chapter of Genesis and the 7th verse, I want to read this to follow for a context for this text that I am fixing to tape. I'll begin with the 6th verse to get a background to this. उत्पत्ती में, उत्पत्ती का बीस, उत्पत्ती का बीसमा अध्याय और साथमा पद मैं से पढ़ना चाहता हूँ इसमें से होते हुए विशे के लिए प्रसंग जिसे मैं लेने को हूँ मैं छट्वें पद से आरम करूँगा कि इसकी भूमिका को लूँ परमेशवन ने उसे सुपन में कहा, हाँ, मैं भी जानता हूँ कि अपने मन की खराई से तूने ये काम किया है और मैंने तुझे रोक भी रखा है कि तुम मेरे विरुद पाप ना करे इसी कारण मैंने तुझ को उसे छूने नहीं दिया अब उस पुरुष की पत्नी को उसे फेर दे क्योंकि वो नभी है और तेरे लिए प्रासना करेगा और तू जीता रहेगा पर यदि तू उसको ना फेरे तो जान रख कि तू और तेरे जितने लोग हैं सब निश्चे मर जाएंगे अब मैं इस मूल पाट से लेता हूँ या इस वचन के पढ़े जाने से मूल पाट का एक सारांश फेर देना कहलाया अब इस प्राता है भाई नेविल के परचार करने के बाद वो विशेश संदेश अंती बाद जो उन्होंने विचार के अंत में कही थी वापस फिर देना और इसलिए इसने मुझे विचार दिया ठीक वहीं फेर देना अब मैं घर भागा और अपना शब्द कोश लिया और वचन की कुछ टिपणियां और कुछ बातों को लिखना अरम कर दिया और मेरे पास वेफस्टर का शब्द कोश है कि फिर देने की सही परिभाशा ढूंड लूँ फिर देने का अर्थ है पहले स्वामी को लोटा देना या वापस पुरानी स्थिती में लोटा ले आना और हम दावे पर जोर दे सकते हैं वापस हो जाने को अब यही जो वेफस्टर कहता है रेस्टोर शब्द का अर्थ पहले स्वामी के पास वापस ले आना या पहली स्थिती में वापस ले आना अब यदि किसी चीज़ पर दावा किया जाए कि उसे वापस फेरा जाए आप इस पर दाव डाल सकते हैं कि उसे उसकी सही स्थिती में वापस ले आए और परमेश्वर इन निर्बल शब्दों को अब आशिशित करे तो रेस्टोर फेर देने का अर्थ वापस लाना या पुनहे इस्थापित एक दावा लागू किया जा सकता है अब किसी भी चीज को उसके मूल स्वामी वापस करना जहां से वो है इसलिए केसे भी आए एक अपू था जार्थ वापस करेंदे करेंदे इस निर्बले वापस करेंदे अख़ू किया आए इसलिए कैसे भी ये अपने मूल सौामी के पास से चला गया और कहीं ये भटक सकता है, परंटु पुने स्थापित के लिए इसे वापस, जिससे ये वास्तों में संबंदित है, वापस लाना है, या इसे सोभाविक स्थिती में वापस लाना जहां ये पहले समय में था इसकी सोभाविक स्थिती में वापस लाना हमारे पास लागू करने का अधिकार है यदि वहाँ नियम है कि इसे सही स्थिती में वापस लाने को दवाब डाला जाए कि वापस लाया जाए जैसे यदि कोई किसी संपती को चुरा ले और वे संपती पर कबज़ा किया है तब आप कानून को लेकर और इस व्यक्ति के पास जाते हैं और कानून इस व्यक्ति को बाद्ध करता है कि उस संपती को उसके सभाविक स्वामी को फेर दे और इसकी अधिकारिक पहली सिती में बाद्ध करना ओ क्या ही मूल पार्ट है ओ मैं कैसे इस पर दो दिन लेना चाहता हूं कि बाद्ध करना अब भाई नेविल ने हमारे लिए प्रचार किया मैं आपसे बात करने जा रहा हूं कि एक संडे स्कूल का पार्ट सिखा हूं ये इसे जारी रखेगा जो उन्होंने लिया था ये मिरी आशा है बाद ही है ये लागू करना तब हम इसे शैतान पर लागू करने का प्रदिकार होगा वो दावे जो परमिश्वर ने हमें दिये हैं क्योंकि परमिश्वर के पास एक नियम है और उसका वचन नियम है और परमिश्वर इस वचन में कलीशिया के लिए निश्चित दावे किये हैं Therefore, we have a right to force these claims upon Satan and say, give it back. And he has to do it. Because we can take God's agent, the Holy Spirit, go right down on our knees and say it's, thus saith the law. He's got to give it up. That's all because the Holy Spirit said to make him do it. This is why we have a right to force these claims to do it. We have a right to force them to force them to force them. Say, give it back to him and we have to do it. Because we can take the divine soul and go straight to our own and say, Yehovah says, that's why we have a right to do it. Because we have a right to do it. The law of the land is to enforce it's by the land, for the land. But the law of the Spirit of God is to force Satan to give up that which he has unrightfully, deceitfully taken from God. Amen. Raastr ke niyam ko laagoo karna hai. Yeh us raastr ke dhwarah hai. Raastr ke liye. Pernantu parmishwar ke atma ka niyam shaitan ko baad dhe karta hai ki ise chhoڑ de joh usne bina adhikar ke liya hai. Dhoke se, parmishwar se liya. Souls of man, he took from God. Souls of women, children. Sickness of the body. He placed upon people where God made him in His image. Amen. To be like Him. And the church is given the rightful legal rights. Amen. By the Bible. To take the Holy Spirit. Amen. And enforce this upon Him. Amen. Manusheh ka pran, usnei parmishwar se liya, mahilauon aur balukon ke pran, shariir ki biemariya, usnei logon pere ڈali, johan ki parmishwar ne unhnei apne svaroop mein binaya ki uske saman ho aur kalisya ko vedhanik adhikar diye gaya hai baibil ke dhwara ki pavitra atma ko lhe kar ise un per lagu kere. I believe I just quoted the last meeting here. I'm not sure. But a brother came to Louisville from down Georgia and left his car sitting over there and someone stole it. And he had his clothes, his wife's clothes, his children's clothes. I believe that in the past time I have taken it and I am not a nishit. But a brother came to Georgia and left his car and sat there and someone stole it. And there were his clothes, his clothes, his clothes, his clothes. His clothes. Brother Evan, Shariah, they're usually here. They drive 1500 miles every day. You want to have service here. coming in here to have service and a poor fellow was here without anything in seven hundred and seven miles from home and he didn't know what to do. And he didn't know what to do. He turned it into the police and he wanted to put on hunting. So they were having a terrible time. And he went to the police and there was a big girl in Luwil. They were stealing cars. They were wearing red. And they didn't need a badge to find him. And they will make your badge in a few minutes. There's no number that you want to put on him. And this was a cut-in time. So we got down on our knees. Amen. See not? Jesus wouldn't have had to do that. For he was the word. Amen. Now we're not the word. The word of the Lord came to the prophets. Amen. They wasn't the word. But the word came to them. But Jesus was the word. Amen. Amen. He didn't have to pray. He was God himself. Amen. But we are His prophets, His servants who the word of the Lord comes to. Then the prophet is vindicated by whether it's the word of the Lord or not. But what He says comes to pass. He didn't have to pray. He didn't have to pray. He was the Lord in the Lord. Do you understand? Only we are His prophets, His servants, who comes to God. Then the Lord is the Lord in the Lord that He was the Lord or not. He says, He gets hurt. So then, we had a scripture here that Jesus said, wherever two or more are gathered in my name, and if they will agree, I'll be in their midst and if they will agree on touching any one certain thing and asked it, don't doubt it, they shall have what they've asked. It'll be given to them. Now there's the law. Now the one that's here to enforce that law is the Holy Spirit. How about people who don't believe in the Holy Spirit would reject Him? See, you're rejecting your own peace and mercy. Now, we got on our knees about five men with brother with brother Fred Sothman and many of the others is there, four or five men and we knelt down and I pleaded this case before God and then I took the word of the promise and sent it forth. The great Holy Spirit as He took the word to serve the summons a vision broke and I saw a man going towards Boulder Green, Kentucky with a yellow shirt on driving this truck. He was a mahan pavitraatma as he took the vachan and took the samband jari and took the and I saw that the pyrus balling green Kentucky is going to the pili kameez and his big car is running the Holy Spirit come upon him condemned him and he turned around about halfway I saw him come back and park that car on a certain street over across the river here I raised up and told the brother thus saith the Lord and when they started out they went on the road and there was a car sitting there half empty with gasoline where the tank half fifty would have been filled up just enough taking halfway to Boling Green and bringing back now those man are sitting right here this morning as a witness what is it enforcing give it give it that's it that's what it's talking about restore it bring it back to a tried owner and if Satan has you took you from puttry or puttry have looted so this is our adhikar है पवित्रा आत्मा के दौरा की परमिश्वर के दावे को लागू करें इन्हें वापस लाएं if he's afflicted and made you sick we have a right before God to enforce the laws of God by stripes we are healed bring him back turn him loose you're taking my under the death and we claim him bringing back that's the enforcement restore back to its natural condition again यदि उसने आपको पीडित कर दिया और आपको बीमार कर दिया है तो वो परमिश्वर के सामने हमें अधिकार है कि परमिश्वर के नियम को लागू कर दें उसके कोड़े खाने से हम चंगे हुए आमीन उसे वापस लाओ उसे छोड़ दे तू उसे यहां से मिर्तू के आदीन ले जा रहा है और हम उसका दावा करते हैं अब उसे वापस दे ये लागू करना है कि उसे सुभाविक सिथि में वापस पुने इस्थापित करें एक मनुष्य बीमार है एक बालक बीमार है एक इस्तरी बीमार है समझे वे अपनी सुभावी की सिती से बहार है तब हमारे पास अधिकार है कि अपने दावे को लागू करें हमारा दावा नहीं हमारा दावा है क्योंकि पर्मिशन ने हमें दिया है उसके कोड़े खाने से हम चंगे हुए वो हमारे अपरादों के कारण घायल हुआ उसके कोड़े खाने से हम चंगे हुए थे अब उस नियम को लागू करने का हमारे पास अधिकार है और नियम कानून देने वाला पवितर आत्मा स्वेम है जो यहाँ पर है परमिशन का प्रतिन दी कि देखे कि ये उसी प्रकार हुआ आमीन अब जानते हैं मचली का एक नियम है और वो मचली यहाँ पानी में टिकी रह सकती है और उसके अंदर एक सिधानत है यदि वो उस नियम से हट जाए जो उसके अंदर दिया गया है तो वो समुंदर की तरेटी में बैट जाएगी उसकी कोई चिंता नहीं एक भी कोशिका नहीं टूटेगी आप ये करने का यतन करें वो सिधानत आप में नहीं है आप ये नहीं कर सकते मचली कर सकती है वो सम को हवा के साथ साथ निकाल देती है इस परकार से वो कर सकती है उसके अंदर फटने के लिए कुछ नहीं है और वो उस परकार से बनी है वो ये जानता है कि वो इस सिधानत को लागू कर सकता है कि उसे समंदर की तह में ले जाए और उसे वापिस उठा कर उपर लाए वो मसी में एक सिधानत था सिधानत मनुश्य में है आप उसे सबसे गहरी कबर में गार दें या नरक के सबसे नीचे परमिश्वर के आत्मा का एक सिधानत है वो उसे फिर से जिला उठाएगा समझे पक्षी का एक सिधानत है उसका शरी तत्व है ये पिर्थवी सम्मंदित है ये भूमी पर बैठती है परंतो उसके अंदर एक नियम है जिस परकार वो पंकों को फैलाती है वो उड़ती हुई दृस्टी से दूर चली जाती है ये विज्ञान के विरुद है वे दावा करते हैं कि ये पिर्थवी से बंधी है गुर्थवा अक्षन ने इसे थाम रखा है परंतो ये गुर्थवा अक्षन को नकारती है ये स्वेम को उपर उठा लेती है और बाहर निकल जाती है ये उस सिद्धान को लागू करती है जो उसमें कारे करता है और ये उस सिर्धान को थामे रहने के लिए बनी है अब मुझे धारमी का नुबूती हो रही है हमारे पास एक सिर्धान है जीवन का सिर्धान हम में है हम नहीं आपको के वले एक चीज़ करनी है आप बने और जनम लेते और यहां मसीग की दे में रखे गए परमेश्वर के एक पुत्र और पुत्री के समान आपको शैतान के सामने जुकना नहीं है हमारे पास एक सिर्धान है यह पवित्र आत्मा का सिर्धान है आपको के वले एक ही कार्य करना है कि यह जाने की कैसे जाने दें और परमेश्वर को आने दें आप इसके लिए संगर्श करते रहें और देखिए यह कभी काम नहीं करेगा जब आप जाने दें और परमेशर को भीतर आने दें बस यही है समझे यदि एक मचली कहे रुको मैं अपनी सांस अच्छी तरह ले लूँ मैं अक्षिजन को अपनी सांस में ले लूँगी और मैं देखूंगी यदि मैं नीचे जा सकती हूँ नई वो ये करती है वो फट जाएगी समझे चुडिया कहती है मैं देखूंगी कि मैं नीचे कितनी तेज दोड सकती हूँ और हो सकता है मैं उपर उड़ जाओं नई वो ये नहीं करेगी वो नीचे गिर जाएगी समझे उसे मालूम होना चाहिए कि कैसे नियंतरित करना है कैसे वो सिद्धान उसे नियंतरित करेगा और ठीक इसी प्रकार से ये हमारे साथ है ये वो नहीं जिसके लिए हमें संगर्श करना है खेचातानी और जल्दी ओ यदि मुझे ये ना मिले या वो ना मिले ये वो नहीं ये जानना की जीवन का सिद्धान आप में है और आप इसे होने दें और परमेशर को करने दें तब वो आपको आपकी चंगाई पर ले आएगा आपको आत्मा के बबतिस माँ पर ले जाएगा या कोई भी चीज जिसकी उसने प्रतिक गया दी है कोई भी दावा जो उसने आपको दिया है आपका है इसको बढ़ने देने के दोरा और परमेशर को करने दो अब यदी आप यदी अधिकारी करने जा रहा है उस व्यक्ति को लेने जा रहा है जिसने आपकी संपती चुराई है उसे नया या ले में ले जा रहा है और आप उसके पीछे घचिटते रहें भाई मैं नहीं जानता कि उसे ये करना चाहिए या नहीं वो उसे वहां कभी नहीं ले जाएगा उसे बस जाने दो आप इसी परकार से करते हैं शेतान को दूर होने दें सारे संदे और हर चीज आपके मस्तिक से उड़ जाएगी तब परमिश्वर आपको उठाएगा बढ़िया अब ये इस्टर का समय है और मुझे इस्टर अच्छा लगता है जी हाँ शेरिमान परन तो आज इस्टर के लिए बहुत कुछ है उस खरगोश और बतक गुलाबी चूजा और सुन्दर टोपियां और नेने कपड़े ये इस्टर नहीं है Easter is the resurrection restoring to restore back it's God's restoring time you look out over the earth God is restoring restoring what? nature that's right He's restoring the flowers He's restoring the leaves He's restoring the fruits of the field what is it? God is restoring it's Easter means to bring it back Easter is the resurrection वापस लाना पुने इस्थापित करना ये परमेश्वर का फिर वापस लाने वाला समय आप पिर्च्वी पर देखें परमेश्वर वापस ला रहा है क्या ला रहा है? परकर्टी को ये ठीक बात है वो फूलों को वापस ला रहा है वो पत्यों को वापस ला रहा है वो खेट के फ़लों को वापस ला रहा है ये क्या है? परमेश्वर वापस ला रहा है ये इस्थर है मतलब वापस लाना ये क्या है? एक वाक्य होता है एक दावा इस्टर दावा करता है या फूल दावा करता है उसका अधिकार है कि फिर उठे समझे? परमिश्वर का प्रकर्तिक नियम प्रत्वी को चारो और खेंचता है और ये परमिश्वर के नियम को प्रकर्ति में बनाता है जो की इस्टर को लाता है एक पुरुनृत्थान ये सुंदर है सूरिय की वापसी वापस फेर लाता है जो जाड़े ने मार डाला था जबकि ये पिर्थवी से था परमिश्वर ने पिर्थवी को सूरिय चक्र से घुमाते हुए हटा लिया जैसा कि हमें बता आगया या पीछे की ओर पिर्थवी सूरिय से दूर हट गई या पीछे को हो गई इसी प्रकार से पापी करता है पुत्र से दूर हट जाता है भई ये सूरिय है परमिश्वर जब ये पिर्थवी वापस आने लगती है और जब ये वहाँ अलग होती है मिर्थव प्रहार करती है जाडे ये हर जीवित चीज जिसे मार सकती है मारती है यहां पर और जब पिर्थवी वापस आती है बीज भूमी में पड़े होते हैं वे जमे हुए हैं गूदा उसमें से खतम हो गया और हर चीज चली गई परम्तु वहाँ एक छोटा सा जीवन सुरक्षित है जैसे ही सूरिय पिर्थवी के पास अपनी सिती में फिर आता है तो वहाँ एक इस्टर होता है एक पुनस्थापना फूल फिर से आते हैं हर चीज फिर से आती है वो सब जो जाड़े ने मार डाला सूरिय वापस ले आता है सब जो ठंड ने मार डाला जीवन का सूरिय वापस ले आता है और इसलिए अब ये लोगों के साथ है वो सब जो जाड़े की ठंडे दिखाऊ धरम ने मार डाला परमिश्वर के पुत्रों ने इन अंतिम दिनों में पास आकर अपनी कलीश्या में आकर फिर से जीवन में वापिस ले आया मैं लोटा दूंगा रभु ने कहा समझे God restores His flowers, His leaves, His nature, His seed of the earth and therefore we know then that God will restore also His habitation He will restore His Eden He will restore everything that death killed Amen परमिश्वर अपने फूल, अपनी पत्तियां, अपनी प्रकरती उसके पृत्वी के बीज वापिस फेर लाता है और इसलिए हम जानते हैं वो परमिश्वर अपने निवासिस्थान को भी लोटा ले आएगा वो अपने अदन को भी फेर लाएगा वो हर चीज़ को जिसे मिर्तु ने मार डाला फेर लाएगा ये ठीक बात है Now, the only way it can ever remain dead is let it lay in the wrong place But if it falls in the right place, it's got to come back to life again So God let us fall in the right channel, that's right, for our restoration अब के वाले एक ही विदी है, कि वो कभी मरी रह सकती है कि वो एक गलत स्थान पर पड़ी हो परन्तु यदि वो सही स्थान पर आ जाए तो इसे फिर से जीवन में वापिस आना ही है इसलिए परमिश्र हम सही मार्ग में आ जाएं उस पुने इस्थापन के लिए ये ठीक बात है वो सब जो ठंड ने मार डाला तब सूरज वापिस ले आया सूरज का वापिस आना ये क्या करता है ये लागू करता है सुनिये, ये मिर्टी उपर दवाब डालता है जब सूरिये, वसंद का सूरिये जब पृत्वी की रेखा पर फिर वापिस आता है वास्तों में ये मिर्टी को बात दे करता है कि उसके मरे हुँँ को उस पुने इस्थापन के लिए या फिर से वापिस करे ये क्या करता है, सूरिज आ रहा है ये परमेश्वर का सिध्धान्त है परमेश्वर ने पृत्वी को नियम में रखा है गुरत्वा कर्शन सिध्धान्त प्रकरती में हर चीज परमेश्वर के नियम में काम करती है और फूल अपनी अवधी, बीज अपनी अवधी उद्देश पूरा करता है वो भूमी में मर जाता है और फिर वहाँ वापिस लाना होता है और अब यहां मर पड़ा है, वहाँ कुछ नहीं है हम यहां एक उजियाले को ले सकते थे इस प्रकार से और इसे जलाते यह कुछ भी लाब नहीं पहुँचाएगा, हमारे पास इसे करने की कोई विधी नहीं है परन्तु परमेश्वर के पास नियम है कि जब सूरज बीज पर पढ़ता है तो यह जीवन को उस भीज में से बाहर ले आता है मिर्त्यू उसे अब और रोक नहीं सकती परमेश्वर ने अपने सारे नियम अपनी सेवा के लिए ठेराए है प्रकर्टिक और आत्मिक दोनों उसके वचन के अनुसार कोई मतलब नहीं कि स्थिती क्या है मुझे अच्छा लगता है इसके लिए यहां मेरे पास वचन है जिहां श्रीमान परमेश्वर अपने सारे नियमों को चलाए रखता है इस पर सोचें इसे हम अंदर रख लें क्योंकि हम चेंगाई सभा पर आ रहे हैं कुछी मिंटों में देखिए परमेश्वर ने अपने सारे नियम गती में रखता है कि यह उसके वचन के अनुसार कारिय को आप इससे समझ रहे हैं देखिए उसका वचन उसके नियम उसके वचन के अनुसार कारिय करते हैं उसने सूरिय को आगया दी उसने चांद को आगया दी उसने पिर्थ्वी को आगया दी उसने प्रिकरती को आगया दी और वे सारे एक पंती में हैं और सारे नियम एक समाजस्य में परमेश्वर के बोले गए वचन के साथ कारे करते हैं और जीवन का जो नियम हम में है वो भी हमें पुर्नुत्थान में ले आएगा इसे होना ही है ये ना हो ये असंभा हो है ये कारण है कि जीवन का वो नियम जो मसी में था जब वचन बोला गया था और कहा मैं अपने पवित्र की शती ना होने दूँगा कि सड़हाट को देखे ना ही उसके प्राण को अदलोक में छोड़ूँगा वहाँ इतना परियाप समय नहीं था वहाँ इतने शैतान नहीं थे वहाँ इतना परियाप कुछ भी नहीं था कि मसी को उस कबर में रखे जब तक कि उसकी देह में सरड़ाट आरंभ हो क्योंकि परमेश्वर का नियम वचन को घटित करेगा और परमेश्वर का नियम पवित्रा आत्मा के दोरा किसी भी परतिग्या को पूरा करता है आप समझें चाहे इस सिती जो भी हो अयूब ने कहा यद भी मेरी खाल के कीड़े मेरी देह को नस करें तो भी मैं अपने शरीर में परमेश्वर का दर्शन पाऊंगा कोई मतलब नहीं हम कितने छोटे हैं हम कितने नीचे, कितने दूशित हम हैं हम कितने अपवित्र हैं, हम कितने बीमार, हम कितने भी फीडित हैं परमेश्वर के आत्मा की विवस्था, उसके वचन के दोरा उसका आग्या पालन करवाती है उस मामले में ये कहने को दवाब डालती है, कहती है, इसे वापस कर, आमीन. और यदि हम इस विशह में एक मिनट सोच सकें, चाहे जो इस सिती हो, इसे बात दे करें, कोई मतलब नहीं सिती क्या है, परमेश्वर के वचन का नियम, इस सितीयों को बात दे करता है, कि उसके वचन के साथ मेल खाए, समझे, इसे होना ही है. अब यदि फूल वहाँ पड़ा हो, और वो मरावा हो, बीच सड़के खतम हो गए, घुदा खतम हो गया हो, इसका इस बात से कोई मतलब नहीं, ये फिर उठता है, क्योंकि परमेश्वर ने नियम ते कर रखा है, क्योंकि इसे फिर से जी उठना है. When Job laid in the ground, perhaps when he seen Jesus coming, was 4,000 years before Jesus got here. You can imagine how a human body looked in 4,000 years, probably not enough ashes, they have to go on the end of a spoon. But Job said, yet in my flesh, I'll see God, who I shall see for myself. जब अयूब भूमी पर लेड़ गया, संभवत है, जब उसने येश्व को आते हुए देखा, 4,000 साल पहले कि वो यहां आता है, आप कल्पना कर सकते हैं कि मानवदे कैसी दिखेगी, इन 4,000 वर्षों में संभव है, इतनी भी राक ना बचे कि चमच के सिरे पर आ जाए, परन्तु अयूब ने कहा, तो भी मैं अपनी देहे से परमेशर को देखूँगा, जिसे की मैं स्वें देखूँगा, और मती 27 में बाविल हमें बताती है, कि उसकी मिर्टियू के बाद और गाड़े जाने और परनुथान की बहुत सारे संथ जो पिर्थवी की मिर्टी में सो गए थे, मिर्टी में से जी उठे, क्यों ये वो भशच दखता था, परमेशर के वचन के साथ बोल रहा था, और वचन बोला जा चुका था, और परमेशर का नियम आत्मा के दौरा इसे जिला उठा दिया, बाइबिल ने कहा वे नगर में गए और बहुतों को दिखाई पड़े, केवल येशु ही नहीं जी उठा, परन्तु संत उसके संग-संग जाग उठे, क्यों भजल साहिता में ये कहा, सदा के दर्वाजो तुम उपर हो जाओ, और तुम उँचे हो जाओ, महिमा के प्रभू को अंदर आने दो, जब उसने मिर्ट्यू को नरक को, कबर को, बीमारी को जीत लिया, तीसरे दिन जी उठा, वो उँचे पर चड़ गया, और बंदवाई को बांध ले गया, यह क्या था, वे जो कैद में थे, उन्होंने प्रतिग्या की प्रतिक्षा की, जो अब हमारे पास है, ओ भाई, यहां तक की उनके पास पवित्रा आत्मा कभी नहीं था, परंतु विश्वास किया और अच्छी गवाई दी, और इसके दोरह उन्होंने सीहों के मूँ बंद किये, आग की हिंसा को बुझाया, तलवार की धार से बच निकले, इस्त्रियों ने अपने मरवों को फिर से जीवित पाया, बिना प्रतिग्या के, परंतु उन्होंने आगे देखा, भेड के बलिदान के नीचे, जो पाप से छुड़ा नहीं सकता था, वो केवल पाप को ढाप सकता था, परंतु उन्होंने ये विश्वास किया कि एक आ रहा है, और उनके विश्वास के दोरा, उन प्रतिकों से आगे, आमीन, उन्होंने इसका दावा किया, और अडे रहे, वे रेगिस्तानों में भटकते रहे, और भेड की खालों में, और बकरी की खालों में, पिडिथ थे, और वीराने में, और यातनाओं में, उन लोगों ने सामने उस प्रॉन्थान को देखा, और उसी से होते हुए विश्वास में मारे गए, अपनी गभाईयों के साथ, और इस्टर की सुभह परमेश्वर का नियम, वो वचन जो अयूग के दौरा बोला गया, और इन दूसरे भश्वतकताओं के दौरा, वे मरवों में से जी उठे, ओ प्रभू, आप वहीं पर हैं, इस सीतियों की चिंता ना करते हुए, कुछ लोग इतने अपरादिक विचारों के होते हैं कि वे किसी भी न्याय का सामना नहीं करना चाहते, ओ बहुत सारी लोग, ये मरना कठिन नहीं है, कोई भी अपना मानसिक संतुलन खोता है, या कुछ और, और कुछ विवेक से करते हैं, उन में से कुछ ने अपनी देहों को जला लिया, और अपनी राख को समुंदर के चारों कोनों में फिकवा दिया, समुंदर की चारों हवाओं में, इससे न्याय नहीं रुकता, आप वैसे ही न्याय में आएंगे, जिहां शुरीमान. देखिए, कोई मतलब नहीं, परस्थिचियों से कोई वास्ता नहीं, आप कहीं परमिश्वर से मिलने जा रहे हैं, आपको उसके पास आना ही है, आपको उससे मिलना ही है. क्योंकि, क्यों, उसने एक वचन बोला है, और उस वचन के साथ एक नियम लगा दिया, और वो नियम उसका अपना नियम है, उसका अपना जीवन इसके पीछे है, यही कारण है, कि उसने स्वेम अपनी ही शपत खाई, उससे बड़ा और कोई नहीं, समझे? उसने एक शपत लेनी थी, क्योंकि कोई भी वाचा बिना शपत के पकी नहीं होती, और केवल एक ही विदी है कि वो कर सकता था, इसके पहले कि उसने किया, उसने इसे अपने ही दौरा लिया, और स्वेम ही वो शपत हो गया, ओ भाई, जब परमेश्वर मन से बना, वो शपत था, स्वेम को उसने शपत बना दिया, और अपनी ही मिर्तियू, गाले जाने और परोन थान के दौरा उसने सिद कर दिया, कि वो सही था, कहा, तुम इस भवन को गिरा दो, मैं फिर से तीन दिन में खड़ा कर दूँगा, मैं व्यक्तिगर्ट सरनाम, मैं इसे फिर से, तीन दिन में उठा खड़ा करूँगा, मैं से उठा खड़ा करूँगा, बस नस्ट कर दो, और देखो क्या होता है, क्योंकि वो परमिश्वर का नियम जानता था, वो जानता था कि ये क्या है, वो जानता था कि उसे वचन के अनुसार कारे करना है, वो जानता था कि परमिश्वर का वचन नभी के द्वारा बोल दिया गया है, और कहा, मैं अपने पवित्र जन की शती को सराहाट से नहीं होने दूँगा, बस ये तैह हो गया, ये तैह हो गया. तब परमिश्वर के नियम को वचन के द्वारा कारे करना ही है, हम एक मिनिट में एक महान बात पर आने वाले हैं, समझे, जहां परमिश्वर के वचन का नियम उसके वचन से है, अब यदि नियाए पालिका का कोई वचन लिखती है, और ये अमुक अमुक बात ऐसा ऐसा करने पर दंड है, ठीक है, अब ये नियाए पालिका का वचन है, नियाए पालिका का नियम नियाए पालिका के शब्दों को लागू करता है. और परमेशर कुछ बोलता है और वो नियम है और पवितर आत्मा उस नियम को लागू करता है आमीन विश्वासी के लिए आप इसे करने के लिए अभी शिक्त किये गए हैं और ये विश्वासी को लेता है कोई कहता है आपके पास सामर्त है नहीं परंतु हमारे पास अधिकार है यही है सामर्त नहीं परंतु अधिकार है हमारे पास इतनी पी सामर्त नहीं कि कुछ नहीं करें जैसा कि मैंने कुछ समय पहले कहा एक साधरन पुलिस वाला लूई विल में वहां खड़ा था वो मुझसे भी कदमे छोटा था एक छोटा से वेक थी उसकी टोपी उसके कानों के उपर थी और एक कार ओ उसकी वर्दी उस पर आधे से ज्यादा लटक रही थी वहां सड़क पर गया एक छोटी पिस्टॉल जैसा उसके एक और उसके डंडे जैसे हाथ छोटी सी सीटी वहां गया एक जोडी सफेज दस्ताने पहने और वे कारें उन में से कुछ तीन सो पचास अश्व शक्ती वाली उस सड़क पर दोड़ रही थी जैसे बिजली चमक रही हो बस जूम जूम भाई वो बेचारा चोटा वेक थी एक भी नहीं रोक सकता था वो दोड़ते हुए खचर को नहीं रोक सकता था अपनी ताकत से न होर्स पार मोटर स्क्राइब बेक्स और दोड़ते हैं परंदू वो सड़क पर चलता हुआ गया वो तंगे चमक रहे थे उस सीटी को बजाया हाथ को ऊपर किया भाई तीन सो अश्व शक्ती की मोटर गारी ने जबरदस घिसटते हुए ब्रेक लगाए ये मनुशे की शक्त जो उसके पास था यही बात है यही कलीसिया है पवित्र शोर करने वालों का जुन जो कहलाता है आप इसे जो भी कहना चाहें परंदू ये अधिकार है ये इसके पीछे अधिकार है यही जो ये करता है चाहे जो भी स्थिती हो परमेश्वर का नियम उसके वचन के साथ कारे करता है अब ये आपके मतसार के साथ कारे नहीं करेगा ये वचन के साथ कारे करेगा बस यही है अब चाहे जो भी परस्थिती हो जैसे कि अबराहम जिसके लिए थोड़ी देर पहले मूल पाथ में पढ़ा, अबराहम की पत्नी को वापिस फेर लाना ही था, क्यों परमेशन ने अबराहम से प्रतिग्या की थी, और यहां एक राजा ने उसे ले लिया था, कि अपनी पत्नी होने के लिए ब्याहले, अच्छा तो वो क्या करेगा, अबराहम को एक मिनिट में मार डालेगा, यही जो अबराहम ने कहा, मैं तुसे प्रातना करता हूँ कि यह कहे, जब उसने देख लिया कि अभी मिल्क ने उसे पकड़ लिया, यहां इस फिलिस्तीन के राजा को कहा, अब मैं तुसे बिंती करता हूँ कि तु यह कहना, मैं तेरा भाई हूँ, क्योंकि तु एक सुन्दर इस्त्री है, और कहा, अब यदी वो तुझे देखेगा, कि तु सुन्दर है, और मैं मार डाला जाँगा, क्योंकि वो तुझे लेकर तुसे विवा कर लेगा और इस परकार से अभी मिलक ने उसे पकड़ लिया और उसके आदमी उसे अंदर ले आए वो एक सुन्दर इस्तुरी थी प्रसंग वश वो किवल सौ वर्ष की थी और वो वो परमेशन ने हमें थोड़ा सा दिखा दिया कि वो हम सब के साथ क्या करने जा रहा है उनके दोरा आप जानते हैं मैंने अपने मूल पार्ट में से इस सब को लिया है और टेपों पर और आदी आदी और परमेशन के वचन से इसे सिद्ग किया है ये बिलकु ठीक है उसमें अबराहम और सारा के दोरा बता दिया कि वो इस सारी जाती के साथ क्या करने जा रहा है ये ठीक बात है अब वो वहां पर है इसलिए अभी मिलेक उसे अपनी पत्री बनाने जा रहा है अभी मिलेक अब वो इसलिए तयार है कि उसे अपनी पत्री होने के लिए ले और क्या और परमेशन ने अबराहम से कहा था सारा के दोरा तुझे ये बालक मिलेगा और यहां वो युवा परोशों से ले रहा है इधर अबरहम भी था आसपाथ सौ वर्ष का वहां पर परंतो इसके दोरह आप ध्यान दे वहां पर्मेशों ने क्या कहा जी हां मैं तेरे हिर्दे की सच्चाई को जानता हूँ इसलिए मैंने तुझे अपने विरोध में पाप करने से रोके रखा है परंतो तू उस इस्तरी को फेर दे क्योंकि उसका पती मेरा भशो दखता है वो तेरे लिए प्रात्ना करे वरना तू नहीं है मैं तुझे इस्पिर्ट्वी पर से साफ कर दूँगा आप वही हैं क्या परमेशों का वचन ही इस से रहना है सारा को कोई पुरुष्च नहीं चू सकता परमेशों ने परतिग्या दी है सारा कलीशिया का एक परतिग्या सची कलीशिया, सोतंतर कलीशिया, सोतंतर इस्तरी, सोतंतर बालकों के साथ नया जनम पाई कलीशिया का परतिग, उस परतिग्या के साथ उन्हें जो चाहें कहने दो पवितर शोर करने वाले धर्मान दितक के साथ उन्होंने इसे पेंटिकॉल से रोकना चाहा और वे इसे कभी नहीं कर पाएंगे नई शरीमान इससे अपने हातों को अलग रखें बस यही है आट प्रमीश जो पूनाघ sort it, God help me, I prove it to you where we're at आइच एपने रहीं इसका पर्मीश्वर इसे लेने जा रहा है और इसके साथ कुछ करने जा रहा है ऐसी हिनुश्य जैसे मैं यहां पर खड़ा हूं मैं इसकी आई-उस से होते हुए आ रहा हूं अब कुछी मिन्टों में परमेश्व मेरी साहता करे मैंसे आपको सिद्ध कर दूंगा कि हम कहां पर हैं ठीक हैं वे इसे कभी नस्द नहीं कर पाएंगे ये नस्द नहीं हो सकती ये ठीक बात है उससे अपने हाथों को हटा ले क्यों वहाँ से सौभाविक भी जाता है सौभाविक वंश को आना है यदि ये होता यदि सारा उस दूसरे व्यक्ति से विवा करती तो वो सौभाविक वंश कभी भी उत्वन ना होता इसलिए यदि पर्मेशन ने उस सुभाविक वंश को इतना बचा कर रखा तो आत्मी के लिए कितना जाची वंश उसने सुरक्षित रखा है शेतान उन्हें वापस कर दे उन्हें छोड़ दे तो उनका दम उन संस्थाओं आदी में नहीं गोड़ सकता वे सोतंत्र लोग हैं तू उन्हें जाने दे हाँ उन्हें छोड़ दे उस राजसी वंश को अब वो उन्हें फेर देनी की बात करता है अब यहां यो इल्मे वो इस विशे में बाते कर रहा है एक बार पहले भी मैंने इस पर परचार किया है और इसे दूसरे दिस्टी कोंड से लिया है इसे विस्तार से कभी नहीं लिया जैसे आज मैंसे लेने पर हूँ और इसे लेने का समय नहीं था जबकि इसे कर दिया जाना चाहिए था परन तु परमिश्वर यहां बोल रहा है, यो इल में, परमिश्वर अपने फल के विर्ख्ष के लिए बोल रहा है, जो उसने बोया था, परमिश्वर ने एक फल का विर्ख्ष बोया उसने इसे पेंटिकोस्तल के दिन बोया और वो इस वरिक्ष को वहां एक उदेश के लिए लाया उसने चाहा कि उसके फ़ल लगें वचन परमिश्वर का वचन वो एक ऐसी कलीशा को चाहता है जो उसके वचन का पालन करे इन सारे युगों से होते हुए हवाई से बनाए रखने में असफर रही यहुदी से बनाए रखने में असफर रहे विवस्ता असफर रही सब असफर रहे इसलिए परमेश्वर ने अपना एक वरिक्ष बोया एक वरिक्ष इसमन रखें, अदन वाटिका में दो वरिक्ष थे, हम ये जानते हैं, आप जो चाहें उन्हें पकार सकते हैं, मेरा अपना विचार है, परंतु जो भी है, उनमें से एक दूशित वरिक्ष, जो दूशित हो गया था, और दूसरा वाला जो दूशित नहीं हुआ था वो जीवन का वरिक्ष परमेश्वर के पास से आया, सुर्ख से, उसने का तुमारे पूरवजों ने मनना खाया और मर गए, परंतु इस वरिक्ष तुम खाते हो, तुम सदा जी होगे, और सुर्दूतों ने उस जीवन के वरिक्ष की सुर्ख्षा रखी, उस अधन वाटिका स उसे अधन में रखा, जीवन का वो वरिक्ष अधन में है, अब आत्मी ग्रीती पर बोल रहा हूं ध्यान दें, अब जब ये वरिक्ष जो परमेशन ने बोया, इसे नव विभन परकार के फल उगाने थे, नव विभन परकार के, जिसका अर्थ नो आत्मिक वरदान, आत्मा के नो प्ल, नो आत्मिक वरदानों के साथ, ये परमेशन का वरिक्ष था, उसने इसे परत्वी पर पेंटेकोस्तल के दिन बोया, अब जरा रुकें, समय सदा सीमित रहता है, मैं यहां थोले से बचन छोड़ने जा रहा हूं, और यहां भजन सहीता एक पर आ रहा हूं दाउद ने यह वरिक्ष देखा बहुत पहले, उसके आनन भरे गीतों को लिखने के लिए, यह पहली चीज जिसके विशह में लिखा, उसने इस वरिक्ष को देखा, और यह बहते हुए जल के सोतों के पास लगाया गया, यह वरिक्ष वो, वो उस वरिक्ष के समान होगा, परमेशर का वरिक्ष जो बहती हुई नदियों, नदियों बहुवचन, नदियों के जल, एक वचन के किनारे बोया, कहां बोया गया, ना कि एक मैथोडिस, बैप्टिस, प्रेस्पिटेरियन, लूथरन आदी आदी, नहीं नहीं, ओ, एक जल की नदियां, नौ आत्मिक वरदान उसी आत्मा के दोरा, आत्मा के नौ फल एकी सोते से आ रहे हैं, वो उस व्रिक्ष के समान होगा, जो जल की नदियों के किनारे बोया गया, दाउद ने इसे देखा, और वो बोला, धन्य है वो पुरुष, ध्यान दे, उसने कहा, वो नहीं मर सकता, उसकी पत्या मुर्जाएंगी नहीं, नहीं नहीं, कोई मतलम नहीं, वे क्या करते हैं, वे उस व्रिक्ष को कभी नहीं मारेंगे, क्यों, यह जहां यह बोया गया है, यही जो वो करता है, यह जहां यह बोया गया, वो बेहती हुई नदियों के किनारे बोया गया, अब ध्यान दे, दाउद ने कहा, उसकी जड़ नहीं सुखेगी, अब जानते हैं, आप एक बुरिक्ष को लेंगे, बड़े पुराने पेड को, मैं जब मैं एक लड़का था, मैं बाहर जाया करता था, और हम लड़के थे, हम बाहर जाया करते थे, और एक बढ़के थे, बड़े से पेड़ हुआ करता था और हम उसके नीचे बैठा करते थे बड़ा पुराना बीच का पेड़ और हवाएं चलती और मैं आश्चरे करता कुछ ऐसा प्रतीत होता उसकी चोटी पर इतना ऐसा लगता ये उपर की चीजों को उड़ा देगा परंतु आप जानिये हर बार हवा पेड़ पर चलती ये वरिक्ष को हिला देती और ये जड़ों को ढीला कर देता ताकि वे थोड़ा गहरा खोट सके और अच्छी पकड़ कर सके और इसी परकार से उपहास हसना मसीयों का उपहास उड़ाना ये क्या करता है परेशानिया मसीयों को हिलाती हैं ताकि और प्रातनाए करें नीचे गहराई में जाएं अच्छी पकड़ बना लें ताकि तूफान में इस्थर रह सकें अब यदि मनुष्य ऐसी जगा पर लगाये जाए जैसे नदी के किनारे जहां वसंत नौ भिन परकार के वसंत उसे खिला रहे हैं ओ प्रभू उसकी क्या ही स्थापना है और वो मनुष्य जो नदी के किनारे लगाया गया जल की नदी एक जल एक आत्मा चंगाई के वरदान है वही आत्मा भष्वानी का वरदान वही आत्मा सम्में वही आत्मा परन्तु बहुत से वरदान एक देने वाला अब दाउद ने उसे देखा और वो इस वरश्च के पास लगाया गया अब वो मर नहीं सकता अब ध्यान दें क्यों उसके पास उसकी जड़ों में जीवन था जहां कि जड़ें या वरख्ष का जीवन जड़ों में होता है निश्चे ही बढ़ता है और अपने फल लाता है ठीक है ध्यान दें उसकी जड़ों में जीवन है कि अपनी रितू में फल लेकर आए अब इसमन रखें ये विक्ष अपना फल नहीं गिराएगा अब आप एक पेड़ लें और उसे जल से दूर हटा दें पहली बात आप जानते हैं आपके पास एक छोटा पुराना सेव है वे सारे गाठदार और कीड़े से खाए हुए परंतु ये अपनी फसल को गिरा देगा जा तने वे मामला है अप उस नदी के पास से दूर हो गए आत्मिक वरदान और आप बस सोभावी Riseya है और वे आत्मिक वरदान और unreड़ दूर चले गए और आत्मिक मीचीजां से और उन्होंने अपने फल गिरा दिये अ वे क्या करते हैं? वे वे लोग विश्वासी हैं, संसार के साथ रहते हैं, संसार का तब वेवार करते हैं, चोरी, धोका, जूट, धूमरपान, जुवा, जुवा खेलने की दावतें, कलीसियाओं में की परचारक का भुकतान करें, और सब कुछ सूप की दावत, नाच, समझें, उन्होंने अपने फल गिरा दिये, ये संसार के समान है, अविश्वासी, देखते और कहते हैं, इस विफ्टी और मुझ में कोई अंतर नहीं है, रूस में समयवाद के उठने का यही कारण था, यही कारण है कि उन्होंने कैथलिक अरादना ले जला दिये, और वहाँ नीचे मेक्सिको में, जब मैं वहाँ पर था, और उन्चूने के गड़्ों को देखा, जहाँ वे इस्थान जहाँ उन्होंने अपने उन बालकों को जलाया था, जहाँ वे ननों के बालक हुए, यहां तक की मानव देहें, पूरे बड़े मनुशे की देह वहाँ पर थी, उन्चूने के गड़्ों में, वे क्या करेंगे, उन्होंने अपनी फसल गिरा दी, देखिए, और परमिश्वन ने उन्हें विर्ख्ष से जटक दिया, कुल मिला कर यही था, समझे, परंतु एक मनुशे जो लगाया गया है, हटाय हुआ नहीं, परंतु नदियों के जल के पास लगाया गया है, वो अपना फल लाएगा, ध्यान दें, अपनी ही, अपना फल अपनी रितू में, क्या आप इसे पढ़ रहे हैं? अपना परुष जो ठटा करने वालों की मरली में नहीं बैठता, ना पापियों के मार्ग में खड़ा होता, वो उस वरिक्ष के समान है, जो जल की नदियों के किनारे लगाया गया, वो अपना फल अपनी रितू में लाएगा, इसलिए जो कुछ वो पुरुष करे वो सफल ह होता है, देखिये, ध्यान देए, अधर्मी ऐसा नहीं होता, और वो उसके साथ न्याए में खड़ाना होगा, देखा, अब वो अपना फल अपने रितू में लाएगा, ध्यान देए, प्रतेक उसका, वहाँ व्यक्तिगत सुरुनाम, ये उसका फल, परमेश्वर का फल रितू में जो की भश्यदक्ता ला रहा है ये भश्यदक्ता की रितू है परमेश्वर का फल, परमेश्वर के समय में भश्यदक्ता के रितू के द्वारा, समझे? He shall bring forth his fruit in his season See if there is a truth, he is there Bring forth his, God's fruit See, in the season that the messenger is ordained to come He'll bring forth those वो अपना फल, अपने रितू में लाएगा देखिए, यदि वहाँ दो, उसका नहीं, उसका लाएगा परमेश्वर का फल, रितू में जिसके लिए संदेश वाहग आने के लिए ठहरा हुआ है वो उन्हें लाएगा I remember that, the messenger that brings the fruit of God will bring it in God's season and the season of the bringer Amen लाने वाले की रितू में, समझे He will bring forth his fruit in his season and it cannot wither, why? He's got predestinated fruit in there It can't destroy it because it's predestinated वो उसका फल उसकी रितू में लाएगा और वो मुर्जा नहीं सकता क्यों? उसके पहले से ठहरा हुए फल वहाँ है ये उसे नस्थ नहीं कर सकता चूकि ये ठहरा हुआ हुआ है अब इफसियो पाँच एक पाँच बलकि इसने कहा मसी येशु के स्वर्गे स्थानों में एक साथ मिलकर बैठे हैं क्या गटे तुआ? उसने कहा परमेश्वर ने अपने पूर्व ग्यान से हमें परमेश्वर के लेपालक बालक होने के लिए ठहराया येशु मसी के दौरा फरमेश्वर ने अपने पूर्व ग्यान के दौरा हर चीज को पहले से ठहराया जो अपने ही बारी में घटित होगी उसके पूर्व ग्यान से वो इसे पहले से देख लेता है इसलिए आरंब में वो अंत बता सका इसलिए ये पहले से ठहराया हुआ फल है इस पेड की जड़ और व्रिक्ष मुर्जा नहीं सकता क्योंकि ये पहले से ठहराया हुआ फल रखता है अब ये वो व्रिक्ष है जिसके विशे में योली यहां पर बोल रहा है देखिए ये मर नहीं सकता कीड़े से खा गए परंतु ये मर नहीं सकता इसकी जड़ में पहले से ठहराया हुआ सत्य है इसके पास परमिश्वर का वचन है इस पेड पर हुआ और ये पेड वो पेड है केवल एक ही मार्ग ये अदन की वाटिका में लगाया गया था इस तरी के दोरा सारे विर्ष मर गए हम सब इस तरी के दोरा मरते हैं जनम के दोरा हम सब मरते हैं परन्तू मिर्तियू इस तरी के दोरा आई इस तरी के दोरा इस जनम के लिए ठीक है तो फिर पाप के कारण इसे मरना ही है परन्तू वो जनम नया जनम जो मसी के दोरा आता है नहीं मर सकते ये वो वरिक्ष है और दूसरा वरिक्ष समझे और ये वरिक्ष यद पी इसे सताया गया उपहास उड़ाया गया बिलकुल आरम अदन की वाटिका से ही ये नहीं मर सकता ये ठेराये हुआ है लाठी चलाई गई पीटा गया और सब कुछ किया गया और क्या हुआ ये नहीं मर सकता उसका वो नहीं मरेगा वो नहीं सकता क्योंकि वो अपने में परमिश्वर का पहले से ठेराय हुआ वचन थामे हुए है इसे आना ही है क्योंकि उसका फल उसके अपने मौसम में पहले से ठेराय हुई रितू इस से कोई मतलब नहीं योईल ने उन में से परतेक को देखा कि नीचे तक खा लिया गया परंतु उसने कहा मैं उसे लोटा ले आउंगा प्रभू ने कहा क्योंकि परमेशर का पहले से ठहरा है हुआ ये उस वरिक्ष की जड़ों में रखा है इसे आना ही है क्योंकि ये परमेशर का पहले से ठहरा है हुआ वचन थामे है और ओ, क्या ही वरिक्ष है ये ये विरिक्स ये वहाँ पीछे अदर में बढ़ना आरम हो गया था क्या हुआ वो केन के बालकों का जुंड आ गया कुछ कीले आ गये और इसे तने तक खा गये और परमेशर ने इसे एक फसल ले ली और इसे नाओं में रख दिया और इसे निकाल कर ले गया ठीक है आगे इसराइल और प्रेंटेकोस पर जहां कर दो अज्टेशन दोड़ा पर में रख दूद्वादी कर दोड़ा इसे अज्ड़ा प्रूद्री ने यह उसी परकार शे रहा नाओ के प्रानानी में से होते वह और आगे इस्राइल और फिर पेंतिकोस्ट पर जहां कलीसिया दूलन वरिक्ष के लिए उसने पेंतिकोस्ट पर एक करम में रखा वो वरिक्ष जो उसके फल रितू में लाएगा पहले से ठेहरा है हुआ था अब अच्छा चल रहा है फल अच्छे आ रहे हैं ये पेंटिकोस के दिन पर खिल गाए आईए देखे पेंटिकोस के दिन पर क्या हुआ येशु ने कहा वे काम जो मैं करता हूं तुम भी करोगे उन्होंने बीमारों को चंगा किया अब देखें कि उस दिन ये कैसे आरम हुआ पेंटिकोस के दिन पर उन्हों थान के कुछ दिनों के बाद इस्टर के पचास दिनों बाद वहाँ एक सुरक से तेज आंधी आई अब आज हमें से भिन बनाते हैं सेवा खड़े होकर और लेता है और कहता है मैं तुम्हारा नाम पुस्तक में लिखूंगा समझे या कुछ सना तक अपने गोल गूमे कालरों के साथ कहा यहां आकर कोशा रोटी लो और तब तुम इस कलीशा के सदस से बन जाओगे क्या यह विचितर नहीं सेवा कहता है आकर हमारे जुन में शामिल हो जाओ क्यूं वे दोनों गलत हैं पेंटिकोस के दिन वहां स्वर्क से आया ना की परचार मंच के मार्क से स्वर्क से एक क्या एक याजक नहीं एक सेवक नहीं यह क्या था एक बड़ी आंधी का ऐसा शब्द और जहां वे बैठे थे भर गया फटी हुई जीबें उन पर आठहरी लड़ खडाती जुबाने वे बात ना कर सके वे महिमा से इतने भरे हुए थे पवित्रा आत्मा उन में भर गया बहार सडकों पर निकल गए बड़बडाते हुए इस प्रकार का वेवार और यहां तक की सम्मानित मंडली वहां खड़ी हुई बोली भई यह लोग नई मदरा के नशे में हैं यह सब पिये हुए हैं इन पुर्शों और इस्त्रियों को देखो कैसे यह लोग रड़ खड़ा रहे हैं और चल रहा है अब यह पवित्र आत्मा यू कहता है यह वचन है इसी प्रकार से कलीशया संस्थागत हुई थी संस्थागत नहीं परन्तु अभिशिक्त हुई दो शब्दों में बहुत अंतर है ध्यान दे वे वहां थे अब आप जानते हैं कि क्या आप कैसिलिक लोगो वो धन्य कुमारी मरियम उनके साथ थी जी हाँ जब यदी परमेशों मरियम को बिना पवित्रा आत्मा पाए स्वर्ग में नहीं आने देगा तो फिर आप वहां कैसे पहुचने वाले हैं इसमें कमी के साथ अब ज़रा इस पर सोचें ये ठीक बात है मरियम उन्ही के बीच में थी उसने वहां तब तक प्रतिक्षा की उसने अपनी सारी प्रतिस्था और घमर ना खो दिया पवित्रा आत्मा से भर गई और यहां वे मदर्य पीने वालों जैसे वेवार करते हुए आए बाइबल ने कहा उन्होंने किया उन्होंने कहा ये सब नई मदर्या के नशे में हैं परंतु पत्रस उस सेवक जुंड का वक्ता खड़ा हुआ और बोला ये लोग नई नशे में नहीं हैं जैसा तुम समझ रहे हो देखो अभी तो दिन का तीसरा घंटा है परंतु ये वो है जो कि योए नभी के दोरा बोला गया जो मैं आज पढ़ रहा हूँ कि ऐसा होगा अंत के दिनों में परमिश्वन ने कहा मैं अपने आत्मा सम अनुश्यों पर उंडे लूँगा और तुम्हारे पुत्र और पुत्रियां भविश्वानी करेंगे और मैं आकाश में आश्यर जनक चीजे दिखाऊंगा और पिर्सवी परचिन और ऐसा होगा जो भी प्रबु का नाम पुकारेगा बच जाएगा अब पतरस ने पेंटिकोस्त पर प्रचार किया उस भवश्वश्दक्ता के अनुसार जिसके विशे में मैं आज प्रचार कर रहा हूँ इस पेड को लगा रहा हूँ यही जहां उसने इसे लगाया ओ यह अच्छा हो गया वे बाहर निकल गए और आत्मी वर्दान पाए उन्होंने बीमारों को चंगा किया उन्होंने परचार किया वे जेल में डाले गए वे वचन के कारण दुख ढ़ाने की इच्छा रखते थे यदि आप किसी रास्ट में जाएं जो धीला ढाला तो आप अपने को अच्छा अमरीका नहीं बना पाएंगे यदि आप वहां गए यदि अब आप जापान जा रहे हैं तो आप रेखा से पीछे रहे गए कहें सुनिए मैं आप के लिए हूँ आप जानिए कि मैं आप के लिए हूँ परंतु मैं दूसरी और हूँ आप विश्वास घाती हैं आपको गोली मार देनी चाहिए ये ठीक बात है आप एक विश्वास घाती हैं निश्चे ही और तब ये इसी प्रकार से है वो मनश्च जो परमिश्वर के वचन को जानता है और किसी संस्था के कारण समझाता करेगा क्योंकि वे उसे बताते हैं कि उसे ये इस प्रकार से करना है ये विश्वास घात है ठीक है परंतु ये मनुश्य विश्वास घाती नहीं वे चिंता नहीं करते कि कितना वे कैसे चलते हैं उनके कलीश्य का क्या चलन था चीखना और रोना चिलाना भाशाओं में बड़बडाना ऐसा प्रतीत होता है एक दूसरे से बाते कर रहे हैं और समझ ना सके वे लोग वहां बहार दूसरे देशों में भक्त गण और दूसरी भाशाओं वाले सुनने लगे कि वे क्या करह रहे हैं वे नहीं जानते थे कि ये क्या कह रहे हैं वे बड़बडा रहे थे परंतु बहार दूसरे लोग इसे समझ गए और उन्होंने कहा निश्चे ही ये लोग नशे में हैं परंतु पत्रस ने कहा वे नशे में नहीं हैं परंतु ये लोग पवित्र आत्मा से भर गए हैं इसलिए हर कोई उनमें शहीद होने को गए सवाई यहना के और उसे तेल के कड़ाओं में 24 गंटे तक जलाया गया और वे उसकी आत्मा को भी उसमें से ना जला सके और फिर वो सभाविक मिर्तु समरा केवल एक यहना प्रकाशन वाला अब यह ठीक बात है अब ध्यान दे क्या घटेत हुआ इस पर परमेश्वन ने एक रिक्ष लगाया कि नौ आत्मिक वरदान ले आए उसके आत्मा के वरदान वही आत्मा मसी में था नीचे कलीसिया पर उतर कर आया जिसमें अनजीवन था अब आत्मा के वरदान कलीसिया में थे और ये बढ़ रहे थे हर जगा फल उत्पन कर रहे थे उन्होंने अपने विशे में नहीं सोचा उन्होंने कुछ भी संसागत नहीं किया और वे बस आगे बढ़ते रहे और भाई थे उन्होंने नहीं था मुझे परसंदा है कि वो छोटी सी चीज थी कोई मतसार नहीं केवल मसी कोई नियम नहीं केवल प्रेम कोई पुस्तक नहीं केवल बाइबल यही जो मैं विश्वास करता हूँ समझे और उन्होंने इसी परकार किया ये संसार हमारा चर्च है, हर जगा इसलिए ध्यान दें, ये लोग जब वे इसे कर रहे थे, वो कलीशा कितनी महिमा में थी और परमिशर उनके संग था, बाइबल ने कहा, और येशु उनसे अपने उपर उठा लिये जाने से पहले मिला उस ने कहा, तुम सारे संसार में जाओ, और हर प्राणी को सूसमा चार परचार करो, विश्वास करने वालों के ये चिन होंगे, मेरे नाम में, अब ये चिन अब आज हम किस प्रकार के चिन्नों से विश्वासी कहलाते हैं, वो पास्टर के साथ हाथ मिलाता है, वो एक कलीशिया से जुड़ा है, उसका नाम रेजिस्टर में लिखा है, क्योंकि उसकी मा का भी नाम लिखा था, आपके पिता का भी नाम उस पुस्तक में है परंतु ये तो ये शुन नहीं कहा, ये शुन नहीं कहा, ये शुन नहीं कहा, ये चिन, ये सुभावी कलीशिया, हम आत्मी कलीशिया के विशे में बात कर रहे हैं, हम आत्मिक वरिक्ष के विशे में बात कर रहे हैं, थोड़ देर में हम उन दो वरिक्षों को लेंगे, येशु ने कहा, वे जो इस वरक्ष पे लटकते हैं, उनके ये चिन होंगे, जो इस वरक्ष से अपना जीवन प्राप्ट करते हैं, उनके ये चिन होंगे, मिने नाम से वे प्रेत आत्मा को निकालेंगे, वे नई नई भाशाएं बोलेंगे, यदि उन्हें साप उठाना पड़े, या घा तक वस्तु में पीनी पड़े, ये उन्हें हानी नहीं पहुचाएंगी, यदि वे बीमार उपर हाथ रखेंगे, वे च कहा हैं, उसने संसार को एक उधारन दिया कि विश्वाशियों के क्या चिन होंगे, और उसने कहा, ये बहुत ही अच्छा होगा कि तुम्हारे गले में चक्की का पाट लटका कर, और समंदर की गहराएं में डाल दें, जो इनमें से किसी एक को ठोकर खिलाए, क्योंकि उनके स्वर्ग दूत, सदा मेरे पिता का मूँ ताकते रहते हैं, जो कि स्वर्ग में है, स्वर्ग दूत, अब ध्यान दें, वे वहाँ पर हैं, और विरक्ष बोया गया था, ये महान कार्य कर रहा था, हम जानते हैं कि वे हर कहीं गए, प्रभू, क्यों, पेंतिकुस के दिन तीन हजार प्राण मिल गए, बबतिसमालिया और कलीसिया में गए, और क्या ही शांदार बड़ी उनकी संगती थी, और हर कोई किसी को भी किसी चीज की अवशकता नहीं थी, हर कोई दायालू हिर्दे का था, और एक दूसरे के साथ, वे सब एक बड़ा परिवार थे, और वहाँ एक छोटा पुराना गंदा देखने वाला, लालची दातों वाला कीडा जो चाहर चाहर है चार स्थितियों में रहता है, जैसे कि योईल ने उसे देखा, चार स्थितियों वाला कीड़ा जो नस्ट करता है, आकर उसने परमीशर के संदर विर्ष को नस्ट कर दिया, जरा इस पर सोचें, अब मैं योईल के उसमें से कुछ पढ़ने जा रहा हूं, उसने क्या कहा, परमीशर के विर्ष के पास, जो की कलीशिया था, पहला गाजाम नाम का था, ये छोटा सा है, ये छोटा सा कीड़ा इसने क्या किया, गाजाम ने, ये विर्ष के फल को नस्ट करने को आया, ये पहली चीज थी, अब आईए टेहास में चलते हैं, और देखे पहली चीज क्या थी, सम्मानित लोगों का जुन साधान लोगों में घुज गया, और उन्हें रहे कहा, ये अच्छा है कि तुम लोग बीमारों को चंगा करते हो, और तुम लोग इन चीज़ों को कर सकते हो, ये बहुत ही शान इसलिए आप देखिये हमें क्या करना चाहिए, हमें चाहिए कि हम बड़े दर्जे के लोगों में करें, कि इसे समझें, अच्छे वर्ग के लोग, मेर, नियाई और आदी-आदी और नगर के सम्मानित वर्ग, और जब तक आप इस प्रकार से करें, कर रहे हैं, वे कभी आपके पास नहीं आएंगे, समझें, वे आप लोगों से डर्ते हैं, कोई कहता है वे अब भी, किसी ने कहा, मैं समझता हूं कि ये सही बात है, ये ठीक है, वे पवित्रा आत्मा से डर्ते हैं, मुझे शमा करें, मैं गाना गाया करता हूं, ये पुराना है, आपने कभी सुना है, पुराने समय का धर्म, किसी ने ये गाना सुना है, वर्षों पहले में से छोटे गाने को ऐसे गाता था, मैंने कहा, ये पुराने समय का पवित्रा आत्मा और शैतान इसके पास नहीं जाएगा, यही कारण है कि लोग इससे डर्ते हैं, परंतु मेरे लिए बहुत भला है, ये इतना अच्छा है, मैं दूसरा नहीं चाहता, ये मुझ से मेरे भाई से प्रेम करवाता है, और ये छिपी बातों को बाहर लाता है, इसलिए ये मेरे लिए बहुत अच्छा है, ये ठीक बात है, ये आप से जूट बोलना बंद करवाएगा, जब आप मर रहे होंगे, ये आप को बचा लेगा, ये शैतान को भगाना आरंब कर देगा, और ये मेरे लिए बहुत अच्छा है, ये ठीक बात है, ये ही कारण है कि लोग अब इसे नहीं चाहते, अब ये परमेश्वर है, उन्हें ने का ये मनश्चे, कलीसिया, बड़ी सम्मानित कलीसिया, कहा तुम हमें बताने आये हो, हम कौन है, मैं आपको बता दूँ, हम डॉक्टर, पीच्डी, ल, ल, क्यू, यू, एस, और मेरा ये सब, ये क्या, क्यूं मैं महायाजक, मैं ये या वो कुछ, और तुम मुझे बताने आये हो, क्यूं, तु तो पापों में जन्मा है, तु अवेट संतान को छोड़ और कुछ नहीं, तेरी मा ने तुझे अपने में रखा, इसके पहले तेरा पिता, तेरे पिता ने कभी विवा किया, उसने कहा, कौन मुझे पर पाप का दोश लगाता है, देखा, कौन मुझे पर दोश लगा सकता है, ठीक है, पाप, परमिश्वर का वचन का अविश्वास करना है, दूसरे शब्दों में उसने कहा, मुझे दिखाओ, मैं कहाँ पर परमिश्वर का वचन पूरा नहीं कर रहा हूँ, पूरी रिती से, जहां की से होना चाहिए, मुझे वचन में दिखाओ, मेरे दिन कहा है, यदि मैं अपने पिता के कार ये नहीं करता, तो तुम मेरे विश्वास ना करो, कहा, तुम इसका दावा करते हो, अब देखें, तुम इसे करते हो, ओ, प्रबू, इसके बाद से उन्होंने उसे कुछ नहीं पूछा, देखा, उन्होंने उसे अकेला छोड़ दिया, जैसे शेतान उसके पास उड़कर पहुचा, मैंने कहा कि उसने सोचा, वो बस कुदा, जो भी हो, परंतु उसने पाया कि उसमें उस्तार में लाखों वोल्ट बिजली है, वो बहुत जल्द कूद कर उससे दूर हट गया, क्योंकि वो उससे समाल ना सका, और निश्चे ही ये बात थी, इसलिए ये चोटी गाजाम टिड़्डी आसपास आई, कि फलों को खा ले, मेरे पास फलों पर दो पन्ने है, मैं इन में सो कुछ को पढ़ना चाहता हूँ, पहली बात, पहला फल, उसने खा लिया, भाय चारे की प्रीती थी, ये ठीक बात है, ये उन में से एक बात थी, जिसने कलीशिया को वही मार डाला, इस भायों के प्रेम पर जीहां शिरिमान, तब अगला फल जो उसने विरिश से लिया, इसमन रखें, प्रेम, विरिश का पहला फल था, प्रेम, आनन, शांती, धीरज, भलाई, नमरता, विश्वा, सैयम, पवित्रा आत्मा में, ये ठीक बात है, अब नौ आत्मिक वर्दान विरिश के, नौ फलों के साथ, और आदी आदी, ठीक है, अब पहला उस पेड का फल खाना है, अब एक बड़े विरिश का चितरन करें, परमेशर के विरिश का, ये नौ आत्मिक वर्दानों को रखता है, एक महानकार नहीं रहे है, अनका किसी नामधारी से गठबندन नहीं है, वे Сोतंत्र रहे, एक महानकार्य कर रहे हैं, इसलिए वोही पुराना शैतान आया, सामने की और दो सिंग निकाले बैठा है, टिडडी के समान आप जानते हैं, और उसके पुराने लालची दात, ये उसका पहला गाजाम, वो आता है और भाईचारे की पृती को खा जाता है उसने का तुम्हे मालूम है, उसने अमुक अमुक ने ऐसा किया, वहां अमुक अमुक कलीशिया में, मैं ऐसे लोगों का विश्वास नहीं करूँगा, समझे, ये यहां पर है पहली बात अगला वो विश्वास के फल को खाता है, वचन में विश्वास, अब देखिये आप कैसे जानते हैं कि ये वचन है, इसका कितनी ही बार अनुवाद हो चुका है, वो छोटा शयतान अब भी इसे खा रहा है थीक है, उस वचन का बहुत बार अनुवाद हो चुका है, वो ये वो और आदी आदी, ओ, वो ये सब है, समझे, अब ये दूसरा फल है, जो उसने खा लिया, वो धार का आनन, तुम लोग बहुत शोर करते हो, ओ, प्रभी आदी, ओ, भाई बर्णम, आप ये कैसे परचार कर सकते हैं, एक बार एक महिला ने मुझे कहा, नहीं, ये नहीं, वो एक पुराना पुरुष था, मैं विश्वास करता हूँ, मैं आशा करता हूँ कि वो यहां है, वो दूसरी कलीसिया से है, परंतु उसने मुझे कहा, बोला, मैं आपको सुनने के लिए, उस दिन वहां पर गया था, मैं आपको सुन नहीं सका, क्योंकि वे लोग चिला रहे थे, मैंने का, यदी वे, बोला, आप संसार में कैसे परचार कर सकते हैं, मैंने का, यदी उन्होंने इसका आनन नहीं लिया तो मैं वहां परचार नहीं करूँगा ये ठीक बात है जियां मैं करता था मेरा एक मित्र जिम पूल और मैं हमारे पास एक पुराना कुता हुआ करता था हम उसे फिर्ट्स कहा करते थे और ये पुराना कुता किसी भी चीज में लट्टों आदी में घुज जाता उस सकंक जानवर को छोड़ वो सकंक जानवर से डरता था क्योंकि उसकी बद्वू ऐसी थी मैं उसे जाड़ी के धेर के नीचे सकंक के पास ले जाता मुझे केवल करना होता था कि उसे थोड़ा सा पुछकार हूँ कहता उसे ढून उसे ढून बच्चे वो जाकर उसे सकंक को ले आता क्योंकि मैं उसे पुछकारता कहते हूए उसे ढून यह जो हम पुरी बद्वू जो मैं जानता हूँ शैतान है इसलिए जब मैं शब्द को निकालता हूँ और कोई आमीन कहता है यह सिक उसे ढून डड़के और हम पाते हैं हम उस पेड के पास ले जाएंगे इसलिए हम पाते कि वो उसके आनद को समात कर देता अब जानते हैं दाउद ने एक बार अपने उधार का आनद खो दिया उसने अपना उधार नहीं खोया परंतु उसका आनद खो दिया वो रोया प्रभू मुझे मेरे उधार का आनद वापस दे दे समझे आनद इसलिए ये छोटा पुराने गाजम ने आनद का फल खाना अरम कर दिया अब इदर देखिए आप लोग बहुत शोर करते हैं मैं आपको बताता हूँ ये सब चिलाना और आमीन कहना और ये चिलाना ये निर्थक है इससे कुछ नहीं है देखिए पहली बात आप जानते हैं वो एक बड़े मुर्दा घर में बैठा है आप समझे वहां बैटे हैं सब मरे हुए हैं उन में से कुछ में शब सजोने का तरल भरा हुआ है जो की शिक्षा कहलाती है उस मतसार के उनके अंदर नसों में भर दिया गया है जहां कि परमेशर का आत्मा दोड़ना चाहिए था जहां कलीशिया का पुराना मतसार भरा हुआ है कोई आशरे नहीं वे बरफीले ठंडे और मरे हुए हैं आत्मिक थर्मा मीटर में जीरो से 90 डिगरी नीचे जी हां कोई कहता है आमीन हर कोई अपनी गर्दन घुमाता है जैसे की एक परकार की बत्तक हो या कुछ और जन्ना चाहते हैं इसने क्या कहा ये लजजा की बात है जबकि परमिशर के आत्मा को आनंद करना शांती प्रेम होना चाहिए परन्तु इस छोटे कीड़ी ने इसे खाना आरंब कर दिया इसने सारा आनंद खा लिया और फिर विर्ख्ष पर अगला फल शांती दिमाग की शांती ये जानते हुए कि आप बचे हुए हैं वे आपको बताते हैं यदि आप हमारे मतसार को रटलेंगे तो आप बच जाएंगे यदि आप मेरी कलीशिया में सदस्य हो जाएंगे आप बच जाएंगे भई अब ये वाला कहता है यदि आप वहाँ जाते हैं तो आप बचे उए नहीं हैं बचने के लिए आपको हमारे कलीशिया का सदस्य होना पड़ेगा आपको कहना होगा मर्यम कीजए आपका नाम इस पुस्तक में होना ही चाहिए आपको करना ही है ओ ये आपका सारा आनंद बाहर निकाल देगा ये परमिश्वर का वरिक्ष नहीं है आप जानते हैं कि आप कहां है ये मिलावट है आप खचर के विशे में मेरी कहानी जानते हैं वो मिलावटी है वो नहीं जानता कि उसका पिता माता कौन है कोई भी कौन था समझे वो एक दोगला है परंतु अच्छे वंश का घोड़ा वो जानता है उसके पिता और माता कौन थे पिडियों में से होते हुए और वास्तिविक वंश वाला मसीभी जिसके पास पवितरा आत्मा है वो जानता है कि ये पेंटिकोस्तल के दिन उत्रा वो जानता है कि वो कहां है वो पीछे अपने वंश को ढूंड सकता है उसकी वंश वली उसकी पहली शुरुआख पत्रस के पास था उन रास्टों और जातियों में से होते हुए ये उनके पास था एक अच्छा वंश वली वाला मसीभी जानता है कि वो कहां से आया है कहते हैं मैं लूथरन हूं ओ मैं प्रस्पृटरियन हूं ओ तुम दोगले हो आप क्यों नहीं हो भई आप कहते हो आप क्या हैं नया जनम पाए हुए किस से नया जनम पाए हुए परमेशर के आत्मा से इसलिए आप दोगले नहीं हैं आप सही में जन में हैं किसी कलीशा के मतसार से नहीं परन्तु परमेशर के आत्मा से परमेश और आप में वास करता है अब ध्यान दें इस छोटे से कीड़े ने खारा अरंब कर दिया इसलिए इसने दिमाग की सारी शांती खा डाली ओ फिर और फिर और यहां मेरे पास सारे फलों के लिए पन्ने भरे हुए हैं उसने क्या किया तब यह छोटा कीड़ा मर गया और वो टिडड़ी बन गया यह अगली सी थी एक टिड़ी था अब टिड़ी क्या करती है टिड़ी पतियों को खाती है यह ठीक बात है एक टिड़ी पतों को ले लेती है जो गाजाम ने छोड़ा उसने पत्ति ile को छोड़ा उसने टूड़ा उसने वरश के सारे फ़ल खालिये फिर क्या लिया टिडी ने वो खालिय जो गाजाम में छोड़ा जब इसने क्या किया, इस गाजाम ने क्या किया, पत्यों को नस्थ कर दिया, पत्या किसलिए हैं, दिवे संगती को नस्थ कर दिया, ये ठीक बात है अब वो वो प्रेस्पिटेरियन है, हमारे उसे कोई भी सरोकार नहीं होगा, वो नाजरीन है, वो पेंटिकोस्तल है, वो ये वो ये या कुछ और, हमारे उसे कोई मतलम नहीं, क्योंकि वो हमारे जुंड का नहीं है बीमारों की चंगाई के लिए यहां एक सभा है, ओ, हमारी कलीसिया तो इसमें विश्वास तक नहीं करती, समझे, वो इसे सिती में है, वो छोटी टिडी क्या करेगी, वो सारी संगतियों को समाप्त कर देती है, ये ठीक बात है, सारी संगती ले ले लेती है संगती क्या है, पत्य क्या करती है, थंड़क बनाती है, जहां चडियां पत्यों के नीचे उड़ती है, और हापती हुई थंड़क पाती है, यहां फिर से आपका वरिक्ष है, और वो उस पेड के समान होगा, जो लगाया गया है, समझे? ठीक है, जहां लोग आ सकते हैं, और पव्ज़ा आत्मा की संगती में बैठते हैं, थोड़ा सा ठंडे होते हैं, आप सब घबराइ हुए हैं, और नहीं जानते की क्या हुआ, चाहे आप मरें, चाहे आप बचे हुए हैं या नहीं हैं आप नहीं जानते कि ये कलीशा ठीक है कि नहीं ये सही है बस इस वरश के तले आ जाओ इस पर कुछ पत्ते हैं वहां नीचे बैड़ गए और सुर्क से हवा बहने दो तेज आन्दी के सामान उन पत्तों में से आप जानते हैं आरंब और वो थोड़ा थोड़ा ठंडा करना शुरू कर देता है कहते हैं ओ, मैं वहां जा रहा हूँ उन शौर करने वालों को बताता हूँ कि मैं क्या सोचता हूँ बस थोड़े समय के लिए बैठा और आप ठंडे हो गए ये ठीक बात है आप ये अपने में नहीं कर सकते कारण क्या कारण है टिड़ी ने सब खा लिया है निचे ही सारी पतियां खाली है वैसे ही हो सकता है जैसे बाहर धूप में बैठे है इसलिए आप वहां नहीं है वहां पर ठंड़क नहीं है ठीक है अब इसलिए वहां परंतु आप जानते हैं कि हमें क्या करना चाहिए बाइबल ने कहा है कि पहले से ठहराई हुई कलीशिया परमेश्वर के पहले से ठहराई हुए पुत्र वे क्या करते हैं सुर्गे इस्थानों में बैठे हैं वो क्या है ठंड़क आराम घर जैसा अनुभाव आमीन जहां हर कोई टक्सिडो सूट पहने हुए है और अगले वेक्ति इस परकार का है और उन में से कुछ यह ओ देखो उसके बालों में वो फिक्सर कभी नहीं रहा क्या वो भैनक सी नहीं लगती उसके पास इस्टर वाला विशेश पहनावा भी नहीं है अब यह चाहे जो है क्या है आप जानते हो कभी जिहां इस्टर का पहनावा यह लगबख ठीक है वहां पीछे बैठे हैं बढ़ रहे हैं समझे इस्टर का वो तक नहीं है क्योंकि भाई उसको देखो वहीं पुराना सूट जो पिछले वर्ष पहना था अच्छा आप उसके विशे में क्या जानते हो आप वहां अच्छा अनुबाँ नहीं करते मैंने उस दिन उस इस्टरी से कहा तू गरीब बेचारी इस्टरी तू अब एक बड़े सम्मानित कलिसिया से है उसने कहा वो कैंसर से मर रही है अपने लिए प्रासना करवाने गई थी यहां भाई रॉबर्सन है हमारे एक ट्रस्टी मुझे वहां भेजा वो बेचारी वहां बैठी थी कैंसर से मर रही थी और उसने कहा मैंने कहा क्या आप एक मसीही है उसने कहा श्रीमान में नहीं जानती कि क्या कहते है कहा मैंने किसी कलिसिया में गई थी कहा और उसने रोना आरम कर दिया मैंने कहा क्या बात है बोली मैं सही से कपड़े नहीं पहन सकी बोली उन्होंने मेरी और देखा आप हैं समझे आप बेचैन हैं समझे परंतु बाइबल ने कहा कि हम लोग अपने कोई एक साथ मिलका सुर्गिस्थान में एकत्र करते हैं ओ प्रभू क्या सब एक से हैं क्यों मैं आपको बढ़ताऊं कि ये क्या करेगा मैं आपको बनाऊंगा मैं कुल मिलाकर एक जोड़ा बनाऊंगा और एक टुक्सुड़ सूट और वे एक दूसरे से गले में हाथ डालेंगे और एक दूसरे को भाई कहेंगे निश्चे ही होंगे मैं एक पुराना सूती छापे वाला बनाऊंगी उनके बाहों को सिल्क साटन पर दलवाऊंगी और कहते हैं बेहन इस सुबह तुम कैसी हो परमेशर की महिमा हो ये ठीक है ये चलेगा ये तो आनन शांती प्रेम विश्वास परमेशर के वचनों में है धैरिय कोमलता सैयम मसी येशु में सुर के स्थानों में बैठे हैं थोड़ी देर के लिए शांत थंड़क समझे यही है जो पत्तियों ने किया परम तु पुरानी टिड़ी ने क्या किया वो आस पास आई और उन पत्तियों को खा गई कहा तुम हमारे हो या आप किसी के नहीं हो इस परकार से उसने आत्मा की सारी ठंड़क ले ली समझे उसने अपने लिए मतसार तै कर लिया अब हमें आगे बढ़ना है हम इस पुरानी टिड़ी पर लंबे समय तक रुख सकते हैं परंतो इसकी तीसरी सीती यलिक थी आरम से ही इसका नाम खराब है यलिक ये यलिक नाम टिड़ी क्या करती है ये च्छाल में घुश जाती है ये जीवन रेखा है जीहां शिरिमान ये च्छाल में घुश जाती है और ये आवरन को नस्थ कर देती है वरिक्ष के च्छाल को उसका आवरन धरम क्या है आवरन धरम शब्द का यही अर्थ है एक आवरन इसलिए ये च्छोटा येलिक जब ये भक्त मंडली में घुश जाता है ये उन सब को सम्मानित कर देता है तब वो उन से सारी संगती ले ले लेता है उस टड़ी के रूप में और अब वो आसफास आकर उनके धरम को ले लेता है और इसमें से धरम से धांद बनाता है ठीक है और अपने लिए एक धरम तयार करता है और कुछ लोगों का जुंड बनाता है और उन्हें एक मतसार देता है और उसी धरम को लेता है और परमेशर के उस वरिक्ष को नंगा कर देता है उसी चाल को जिस से जीवन रस उपर पेड में जाता है उसे हटा देता है येलिक क्या आप इस कीले को देखते हैं ये सही बात है ये येलिक आरम की कलिशा में ये रोम था पहरी बात पेंटी कोसल जूंड पेंटी कोसल संसागत हैं नहीं नहीं श्रीमान कोई भी चीज जो संसागत है मर गई मैं से वचनों के दोरा एक मिनट में सिद करूंगा समझे परंटू जब ये एक परंटू पेंटी कोसल अनुभाओ ये किस के लिए है ये कैथलिक के लिए है और कौन मेथोडिस्ट, बेटिस्ट, प्रस्पिर्टेरिन कोई भी जो इसे लेना चाहता है परंटू आप ये सब लेना चाहते हैं आप इसमें सदत से नहीं बनते मैं ब्रणम परिवार में त्रेपन वर्षों से हूँ और मैं कभी भी इसका परिवार का सदसे नहीं बना क्यों मैं आरम से ही ब्रणम हूँ मैं ब्रणम ही जनमा हूँ इसी प्रकार से हम मसीही हैं इसलिए नहीं कि हम इसके सदसे हो गए ये एक संसा है हम जनम से मसीही हैं पवित्रा आत्मा दोरा पुनोरो धारक होते हुए अब ध्यान दें अब ये छोटा ये लिख अपने आपको चाल में छेद करके घुसता है इसने क्या किया इसने इसका धरम लेना आरम कर दिया इसका आवरण, इसकी शिक्षा इससे अलग कर दी धरम एक शिक्षा है, एक आवरण किसी भी चीज़ को ढातता है यही कारण है हमारा धरम लहू के दौरा है लहू, लहू में जीवन है जो वचन को ढाके रहता है और जीवन, यह लहू है लहू धरम है और लहू का जीवन जो की परिणाम लाता है कियो आप इसे देखते हैं, यह अंजीर के पत्तों से ढखा हुआ नहीं है एक बार आदम और हवा ने यतन किया था कि इन ने भी वही चीज़ की थी क्या आपने ध्यान दिया कि इन कुछ वनस्फती का जीवन लाया समझे, परन्तु यह कारे नहीं करेगा इस ने आदम और हवा के साथ कारे नहीं किया यह आज काम नहीं करेगा जब परमिश्वन ने इसे आरम में मना कर दिया तो यह अनंत के लिए मना हो गया मनुश्य रचित, मतसार और विचार इसे कभी नहीं लेंगे इसे तो परमिशर के वचन नहीं करना है और वचन लहू के दौरा मसी का बलिदान ये ठीक बात है लोग जैसा कि भाई ने इस सुबह बोला शिप्टियां खेंचना भाई आप जानते हैं आज रास्त में उन्निस अलग-अलग कीले हैं वे अलग-अलग संसाएं इन्हें रखे हुए हैं और दावा कर रही हैं कि ये वास्तिक वोही कीले हैं जो उसके हातों में थी क्या है यदि वो वोही भी थी मैं उनके साथ कुछ नहीं करना चाहता निश्चही परमेशन ने कोई भी चीज इसमरती चिन और चिन के लिए नहीं छोड़ी उसने पवित्रा आत्मा भेजा कुछ जीवित जो नस्त नहीं किया जा सकता वो कील मेरी क्या भलाई करेगी और वो मूल सलीफ जिस पर वो लटका था मेरा क्या भला करेगी जरा भी नहीं कील को नहीं जानना कुरूस को जानना परमतु उसको जानना जीवन है अब इसलिए हम कीलों पर टिके हुए हैं हम स्मृति चिनों पर टिके हुए हैं और हम इस्थानों को पकड़े हुए हैं और आज लोग यरुशलम नगर में उपर नीचे घूम रहे हैं जगा जगा और इसमृति चिनों को पकड़े बैटे हैं इसका इन बातों सो कोई मतलम नहीं जरा भी नहीं ये चीज़े बेकार सड़ा और खतम हो जाएंगी रोमे में एक अरादनाले में गया है वहां वे सारे पाद्री जो मरे उन्होंने उन्हें वहां नीचे वाटिका में गाड़ दिया और उनका मास हड़ियों से छूटने दिया और तब वे उन हड़ियों को लेकर दिनाग के साथ जोड़ देते हैं और उनकी खोपड़ी आसपास रख देते हैं और लोग वहां आकर उन हड़ियों को रगड़ते हैं और आशिशे लेते हैं जब तक कि खोपड़ियों सफेद होका तूट नहीं जाती जिसे आप संथ पत्रस अराधनाले में जाते हैं पत्रस का एक पाउं है वे दवा करते हैं वहाँ एक मूरत नौ दस बार चूम चूम कर खतम हो गई उसका दूसरा पैट ढाल कर बनाया ऐसी निरर तक अंद विश्वास बस यही सब कुछ मनुश्य दौरा शिक्षा का मतसार परमेशर ने पवित्रा आत्मा भेजा परमेशर का जीवन की आप में हो ना की मूरत में आप वो ही वेक्ती हैं जिसमें परमेशर रवास करना चाहता है ना की मूरत में परंतु आप में लोग पवित्र मूरत कहते हैं वे पवित्र मूरते नहीं हैं आप परमेशर की पवित्र मूरत हैं बाइबल ने ऐसा कहा ये ठीक बात है तूने मेरे लिए एक देह तैयार की अब छोटे वेक्ती ने नस करना अरम कर दिया क्या नस कर रहा है ये लेक चाल में घुज गया ध्यान दे इसने क्या किया चाल को नस करना अरम कर दिया इसने क्या किया इसने आत्मी कलीसिया के लिए शारिरी कलीसिया बनाई जिया श्रीमान इसने सत्त को ले लिया और जूट दे दिया अब इसमें रखें पत्तिया फल गाजाम ने खा लिया पत्तिया टिड्डी ने खा लिया अब चाल अनावरन वो धर्म शिक्षा शिक्षा ये लेक ने खा लिया बाइबल के बाहर से पहली शिक्षा कहा से आई आप इतहास कारों आप जानते हैं ये कहां से आई है रोम से ये ठीक वहीं से आरम हुई वहाँ उन्होंने धर्म सिद्धान स्युकार करना आरम कर दिये इसी परकार से इरेनियस, संत मार्टीन, पॉलिकार्ब और वे सारे यहनना की मिर्त्यू के बाद परमेशर के वचन का अनुवाद करने के लिए वो वहाँ पत्मस टापू पर था उन्होंने उसे तेल में 24 घंटे जलाया वापस लाए और वो अब भी बाइबल लिख रहा था परमेशर ने ठाना हुआ था कि ये बाइबल लिखी जाएगी ये परमेशर का वचन है हम इसमें से निकाल नहीं सकते या इसमें मिला दें इसे वैसे ही रखना है जिस परकार से ये है वचन ध्यान दें जब वे वापस आए जब परमेशर के ये संत उस वचन को थामे रहने का यतन कर रहे थे रोम बीच में आ गया और धरम से धान सुकार कर लिए उसके बदले में अब हम देखें कि उसने क्या किया उसकी कुछ गलत शिक्षाएं जो उसने किया पानी का बब्तिस्मा जिसको उन्हें अधिकार मिला था पत्रस ने कहा पेंटिकोस के दिन पवित्रा आत्मा के प्रभाओं में परमीशर का वचन तुम मेंसे हर एक प्राश्चित करे और अपने पापों के शमा के लिए येशु मसी के नाम में बब्तिस्मा ले रोम ने इसके साथ क्या किया इसे गुमा दिया और कहा पिता पुत्रा पुत्रा आत्मा के नाम में बब्तिस्मा लो इसे मतसार बना दिया ना की बाइबल की शिक्षा उसने क्या किया ये ले खा रहा है बजा डुबाने के छड़काओं कर रहा है पिता के नाम पिता पुत्र पवित्रा आत्मा कोई नाम नहीं है ऐसी कोई चीज नहीं है पिता का नाम नहीं है पुत्र का नाम नहीं है पुत्रा आत्मा नाम नहीं है जब येशु ने कहा उन्हें पिता पुद्र पुद्र आत्मा के नाम में बतिश्मा दो ये प्रभू येशु मसी है पत्रस और उन्होंने ठीक यही किया और सबने हर कोई जो बाइबल में था वहां कोई नहीं था मैं चुनावती देता हूं मेरे पास एक भी पवित्र बचन लाए या इतिहास का हिस्सा जहां किसी का भी येशु मसी को छोड़ किसी और प्रकार से बबतिश्मा हुआ हो जब तक कि रोमन केथलिक कलीसिया नहीं हुई वे करते हैं याद रहे ये टेप सम संसार में जाता है मैंने सेवगणों की मंडली को पकड़ा उन में से सैखड़ों को बिशप और वे सब कहता हूं अपने पैरों पर खड़े हो और यहां मेरे पास अपनी बाइबल के साथ आओ या फिर सदा के लिए शान्त रहो तब तक वे शान्त रहे कि आपके सामने से पीछे चले ना गए और तब आपके विशह में बाते करते हैं ना कि वो साहास के आपके सामने खड़े हों आम सब भेता कि खड़े होकर आपके सामने बात करें वे ये करने से डरते हैं वे जानते हैं कि ये गलत है परंतु यही जो येलिक ने खाना आरंब कर दिया उस वास्तिविक चीज को खाना आरंब कर दिया अब आप कहते हैं यह आवश्य नहीं है जी हाँ, मैं कैसे भी बप्तिस्मा लूँ, वो ठीक है क्या यह है? पालुस ने प्रेड उन्निस में कहा जब वो पालुस उपर इफसुस के किनारे से निकल कर बाइबल ने कहा उसने कुछ चेलों को पाया, वे चेले थे अपालुस एक बैप्तिस्ट परचारक यहुन्ना बप्तिस्मा देने वाले के आधीन उन्हें वचल सिखा रहा था और उन्में बहुत यानन था और पालुस बस उनसे मिलने को गया और उनसे कहा जब से तुमने विश्वास किया पवित्रा आत्मा पाया ओ, वो बोले मैं एक विश्वासी हूँ परंतु ये वो नहीं जो मैं पूछ रहा हूँ क्या जब से तुमने विश्वास किया पवित्रा आत्मा पाया उन्हें ने कहा हम नहीं जानते कि कोई पवित्रा आत्मा भी होता है उसने कहा तो फिर तुमने किसका बप्तिस्मा लिया देखा दूसरे शब्दों में तुमने कैसे बबतिस्मा लिया था उन्हें ने कहा हमने बबतिस्मा लिया है कहा कैसे उसने कहा यहना के अधिन था उसने कहा वही वेक्ती जिसने येशु को बबतिस्मा दिया क्या ये ठीक नहीं होगा पॉलूस ने कहा नहीं, अब नहीं, नहीं, कहा आपको फिर से बप्तिस्मा लेना होगा, पॉलूस ने उन्हें बप्तिस्मा दिया, फिर से प्रभु येशु मसी के नाम में अपने हाथ उन पर रखे और पवितर आत्मा उन पर आया Lord, if anything else in this do you, let him be accursed Amen That's right और Paulus ने कहा, yaddy स्वर्ख से कोई दूथ, परशार को छोड़ दो, yaddy स्वर्ख दूथ, इस hungry gophin quoi, चोड़ दो yaddy स्वर्र से भी कोई दूथ इसे छोड़, तो में कुछ और परशार करे, तो वे शुरापे ठहरे, ये ठीक बात है श्राप पिठ ठेरे ये ठीक बात है अब देखिए ये क्या था ये लिक इसे खाने लगी पानी में येश्व मसी के नाम के बप्टिश में को खा लिया अगली चीज जो ये लिक ने की इसने पवित्रा आत्मा के बप्टिश में को हटा दिया क्योंकि जब तक आप पवित्रा आत्मा पाने जा रहे हो ये वचन पर प्रकास डालने जा रहा है जब तक आप ये करोगे इसलिए उन्हें ये भिन्न करना था अब ज़रा सोचें कितने लूथरन, प्रोटेस्टेंट, कितने कैथलिक इसपरात है पूरी सदस्यता वे इसे जो भी कहते हैं पहला प्रभु भोज लेना और वे इसे होली यूकरिस कहते हैं लेटिन में जिसका अर्थ पवित्रा आत्मा है क्या आपने कभी देखा कि एक कैथलिक अराधनाले के पास से निकल जाए और वो इस प्रकार से निकल जाए क्यों? ये इश्वर उस अराधनाले में है इश्वर क्या है? रूटी का वो छोटा टुकडा रूटी का वो छोटा टुकडा गोल सूर्य देवता के समान बना हुआ है जिसकी वे अराधना करते हैं वहाँ वेदी पर रखा है जहाँ पूरी रात उस पर काकरोच और चुईयाएं घूमते रहते हैं ये मेरा परमिश्वर नहीं है अब मैं आपको ये बताऊंगा पहला प्रभु भोज अराधनाले सदसता की पुस्ती है निरर्थक परन्तु यही जो उन्होंने किया यही जो येलिक ने किया इसने आत्मा को हटा दिया और उन्हें रोटी का टुकड़ा दे दिया वो रोटी जो किसी पाद्री या किसी नन या किसी ने बनाई है यही जो उन्होंने किया ये बिलकु ठीक बात है अब जाओ और पूछो वापस इतहास में देख रहे हैं और देखिए कि यदि ये सही नहीं है और आप इस चीज़ को अपने गले में खिसकने दे केवल वे कैथलिक नहीं परंथू तुम प्रोटेस्टन्टो और आप में से बहुत से वही चीज़ ठीक है यही जो उन्होंने किया ठीक है ठीक है तब प्रोटेस्टन्ट बजा इसके कि पवितरा आत्मा को ले आप जानते हैं कि वे क्या करते हैं वे आकर हाथ मिलाकर सदस से बनाते हैं वहाँ सड़क पर और कोई नहीं था कि आकर हाथ मिलाता जब पैंतिकोस को दिना आया परंतु वहाँ स्वरक से तेज आंदी की आवाज आई जो सारे घर में भर गई जहांवे बेट है थी ये ठीक बात है वो वहाँ पेडों की पतियों में से होकर उस चाल पर उंडेली गई ये ठीक बात है अब बजाए नया जनम के जो येश्व ने कहा एक मनश्य को फिर से नया जनम लेना ही चाहिए उन्होंने कलीशा के सदस से बनाने को उपना लिया आओ और सदस से बनो बजाए वचन के ये लेक ने उन्हें मत्सार दे दिया क्या आप नहीं देखते हैं इधर देखिए वो क्या कर रहा है वो आत्मी के लिए शारिरिक दे रहा है क्या आप इसे देख सकते हैं अब देखे अब हम कैदलिक की लीक पर हैं परन्तु क्या आपका मालूम है ये प्रोटेस्टेंटों में भी होता हुआ आया है आज हमारे पास प्रोटेस्टेंट कलीशियों में कहा पवितरा आत्मा का प्रोटेस्टेंटों में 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 प्रोटेस्टेंट क्या आप लूथरनों में हैं? नहीं, यह आपके पास है. तो मैं इस पर जाना चाहता हूं. मैं वहाँ जाना चाहता हूं. और खाना चाहता हूं. और एक अद्भूत समय. प्रेस्पेटेरियन. कहां? यह कहां पर है? आपने कुछ शारेरिक अपना लिया है. मेरा जाना तेह है. यह आप जानते हैं समझे. आप इसे कभी भी अपने हिर्दे से निकलने ना दें. शारेरिक को ना लें. यह मृत्यू है. यह आथीन है. और यहां मृत्यू के लिए है. यह आत्मा है जो जीवत करता है. देखिये, वो आत्मा जो जीवन देता है. उसे जिलाता है. यह एक आत्मा है. इसलिए आप देखिये, उन्होंने ले लिया. ध्यान देओ, उन्होंने क्या किया. येशु मसी के नाम का पानी का बक्तिस्मा निकाल कर पिता-पुत्र पवित्रा आत्मा में कर दिया. एक उपाधी जिसका कोई नाम नहीं है. अब आप कहते हैं, इससे क्या अंतर पड़ता है? ठीक है, अब यदि आप देने जा रहे हैं, कोई आपको आपकी पगार का चेक देने जा रहा है, शनिवार को, और वो वेक्ति जो आपका भुक्तान करता है, बजाए उस पर अपने नाम के, वो कहता है, मालिक की ओर से, यही जो वो है. आपकी पगार का चेक, जान डो को भुक्तान का आदेश, एक सो पचास डॉलर, इस सबता के कारिये के लिए, मालिक की ओर से, यह लिख दिया, बैंक को, और देखिए यह कैसे वापस आता है, जिहां, जिहां शिरिमान, निश्चे ही यह होगा. यदि इससे कोई अंतर नहीं पढ़ता, क्यूं पॉलूस ने उन मसीहों को आग्या दी, जो परमेशर की महिमा कर रहते और बहुत आनंदित थे, उसने उनको क्यूं कहा, आपको वापस होकर, फिर से येश्चु मसी के नाम में बबतिस्मा लेना है, समझे? वजन को लें, कहें, इसके साथ टिके रहें, इससे कुछ भी भिनना करें, बस वो ही करें जो इसने कहा, समझे? यही जिससे हमारा नयाई होने जा रहा है. अब देखिए, यही जो उन्होंने किया, बजाए नय जनम के, उनके पास सदस्यत बनाना है, बजाए वचन के विशे में बात करने के, उनके पास मतसार है, मुझे बाइबल में दिखाएं, उन्होंने कब यह कहा, मर्यम की जाएं, मुझे बाइबल में दिखाएं, तुम प्रोटेस्टन्टों का, क्या कभी प्रेज़तों के मतसार का कहा हूं लेख है? मुझे बताएं, प्रेज़तों का मतसार का क्या है? बाइबल में संतों से बाचीत, वे इसके विरोध में थे, बाइबल में मुझे बताएं, कहां भी कभी कोई उनका पिता-पुत्र पवित्रात्मा में बबतिस्मा हुआ, यह वहाँ नहीं हैं, और फिर भी आप इसी पर जाते हैं, लाइबल के से बताएं, ले से बाइबल में इसे, ले जिसल्ण जो हीखिविती हीशों के ले लिएशफेश के लुट्स। उन्तर पिति ष्टिकरिस्चा हीहाँं, अब बजाए भाईयों के बीच में संगती और भाईचारे के उन्हें महाधरमदकारी पॉप दे दिये और आपके पास बिशप है बताता है कि आप क्या कर सकते हैं और आप क्या नहीं कर सकते और तुम पेंटिकासलों के पास जिला प्रेस्पटेर है जो आपको बताता है आप इसे ले सकते हैं पर तुम कलीशा के पास मसी है समझे यहीं जहां आप पहुचते हैं समझे वे आपको धर्म सिर्धानत और मनुश्य की बना ही चीजे देते हैं बजाए इसके कि उन्हें हटा दें इस येलेक ने क्या किया इसे विरिक्ष में से ले लिया और आपको ये दे दिया मैं से विरिक्ष में से हटा दूंगा और मैं तुम्हे ये दूंगा मैं से निकाल दूंगा और तुम्हे ये दूंगा देखिए आपको ये कहा से मिला आप कहते हैं भाई भाई बाई बाई बर्टेस्टेंट कहां से आए कैथलिक यही जो प्रकाशिद्वा के 13 या प्रकाशिद्वा के 17 ने कहा वो होगी कहा वो एक वैश्या थी और वो वैश्याओं की माता एक ही बात है इसलिए ना करें डेखची कैथलिको काला नहीं कह सकती आप जानते हैं इसलिए ना करें इसे ये ना कहें ताकि ये ठीक बात है भाई चारा भाई चारे को निकाल दिया जबकि हमें भाई होना चाहिए एक दूसरे के साथ इसने हमें अलग किया है और हमें भिन कर दिया ठीक है अब ध्यान दे यहां अच्छा वाला है मैं ये वाला लूँगा तब इसे बंद करूँगा इन सब दूसरों पर देखिए जब हमने गलत किया बाईबू ने हमें बताया ताकि हम अपने प्राणों को पवित्रा आत्मा के दौरा शुद कर ले नम्र हो जाएं और पवित्रा आत्मा को हम पर प्रगट करने दें कि आप गलत कर रहे हैं और वहां उसके सामने ठहरे रहे हैं जब तक आप मरना जाएं हमारे प्राणों को शुद कर रहा है अब वे घूम गए और आपको अगनी शुदक दे रहा है आपके मरने के बाद तब प्रीस्टों ने बहुत पैसा बनाया कि आपको अगनी शुदक से बाहर ले आए क्यों ये निरर्थख है ये लिक्टिडी ने यही किया प्राण को अगनी शुदक से बाहर निकालने के लिए प्राइबल में ढूंड कर भी दिखाएं दे इस फरकार की कोई चीज बाइबल में ऐसी कोई चीज नहीं है नई शुरिमान परंतु उन्होंने उन्हें अगनी शुदक दिया उन्होंने कि आपके मरने के पश्चात Oh yes I know they say sure you're gonna say what Saint Bonifor said so and so I don't care what Saint Bonifor said what didn't so and so say that her she prayed for her husband that great sister Saint so and so I don't care what she did it's unauthoritative word it's against the authoritative apostles ओ मैं जानता हूँ वे कहते हैं निश्चे ही आप उन्हें ये कहते हुए सुनें भाई संथ बॉनी फैसर ने ऐसा किया ऐसा कहा मैं चिंता नहीं करता संथ बॉनी फैसर ने क्या कहा भाई क्या अमुक अमुक नहीं कहती कि वो उसने उसके पती के लिए प्रातना करी वो महान बेहन संत अमुक अमुक मैं चिंता नहीं करता कि उसने क्या किया ये अनधिकरित वचन है ये अधिकरित प्रेजतों के विरोध में है परमेश्वर उन प्रेजितों को दीजिये जो कलीसिया को विवस्थित करें और ये प्रेजितों की शिक्षा पर बना हो ना कि संत बेनिफर के पर या किसी संत पर ये वचन के विरूद में है मैं चिंता नहीं करता कि संत बेनिफिस क्या कहते हैं और दूसरे संत और संत सूसी और संत मरिया और उन सब ने क्या कहा ये निरसक है ये किसी और जूट से अधिक नहीं ये परमिशर के वचन के विरूद में है ये जूट है मैं अनाधिकरित वचनों का विश्वास नहीं करता ये ये कारण है कि मैं इन प्रोटेस्टन्टों के मतसार का विश्वास नहीं करता और आदी आदी ये कैथलिक है जड़ से ये धरम से धांत है आप कैसे कैथलिक को चैससकते हैं कि उसका उपाहास करते है जिनके पाँ धरम से धांत है जबकि आप सेंभी इसी से भरे हुए है यह अधिक नहीं, पर्पु ये टेप पर है, आप समझते हैं देखे, सारे संसार में जाता है ध्यान दें, आप उन्हें कैसे गलत कह सकते हैं, जबकि आप मनशों के दौरा बनाए हुए मत्सारों को लेते हैं, ये बाइबल के विरोध में है, धरम सिधान्त, वैसे ही जैसा उन्होंने किया, क्यों? आप एक संस्था में हैं, जो की पराणी वैशा की पुत्री है. वैशा क्या है? ऐसी इस्तरी जो अपने पती के प्रती इमानदार नहीं, जो की मसीह कलीसिया होने का दावा करती है, और गलत शिक्षाएं दे रही है, उसका अपना विचार बजा इसके की परमिश्वर का पवित्र वचन ले. जैसे कि हवा ने किया, शैतान की सुनी, सारी मिर्त्यू और दुख का कारण हुई, जो कभी पिर्थवी पर हुआ, हवा से होकर आया, क्योंकि उसने परमिश्वर के विरोध में आत्मिक वेविचार किया, उसके वचन का अविश्वास करने के दोरा, परमिश्वर के विरोध में आत्मिक वेविचार कर रही है, और वे आपको अपनी कलीशा में भी नहीं लेंगे, यदि आप उनकी शिक्सा से सहमत नहीं होंगे. उन्होंने एक पत्रों पर मुझसे हस्ताक्षा लिये, यदि आप इसका विश्वास करेंगे, यदि आप कहते हैं कि ये सही बात है, मैंने कहा, मैं बस नहीं आउंगा, नहीं शिरिमान, मैं बस वही परचार करूँगा जो ये बाइबल कहती है, या फिर बिलकु नहीं, वहीं टिकें, अब हम अंत के दिनों में आ रहे हैं, और हम जानते हैं कि ये ही घड़ी है, हम कैसे कह सकते हैं, ओ ये ये कहते हैं, वे वो, परंतु कोई भी चीज जो अनाधिकरित है, उसका विश्वास ना करें, मैं इसकी चिंता नहीं करता, यदि किसी ने क्या कहा, यहां एक बहन मेरे पास आई, अदिक समय ने हुआ, और कहा, एक विशे जुंड के लोगों का, जिने मैंने सेवकों को येश्व मसी के नाम में बबतिश्मे के विशे में परचार किया, जहां लगबग 300 के लगबग सेवक गण, बहुत से लोग जो यहां बैठे हैं, वहां सभा में थे, जहां शिकागों की सारी सभा सेवकों का संग मुझ से मिला, प्रभू ने मुझे दर्शन दिया, मुझे बताया कि वे कहां होंगे, और क्या क्या होगा, और मैंने पलट कर उन्हें बता दिया, यदि आप सुनना चायते हैं, तो ये हमारे पास टेप पर है, और मैं सारे बिशप और डॉक्टर कार्डिनल्स और वे सारे वहां बैठे थे, मैंने का आप में से कोई भी जो इसे निरस्तर कर सकता है, अपनी बाइबल ले और यहां आ जाए, मैंने का इस वेशे में आप लोग शांत क्यूं हैं, और किसी ने कुछ नहीं कहा, और क्यूं देखिये, वे इस वचन से डर गए, मैंने का तो फिर यदि आप नहीं कर सकते, तो क्यूं मुझे कुरेद रहे हो, शांत रहो, बाहर जाकर कुछ करो, और यदि आप इस पर वचन का समर्थन नहीं पा सकते, तो आप शांत रहें इसलिए तब उनी लोगों के जुन ने मेरे पास एक महिला को भेजा कहा, भाई भरणम, यदी प्रभू के दूत ने आपको बताया है, प्रभू के दूतने, आप जानते है, उसका चित्र वहां पर है, आप देखिये, यदी प्रभू के दूतने आपको ये बताया है, ठीक ह तो हम इसका विश्वास कर लेंगे मैंने कोई भी उस सिवक के जुंड का जो उस सब्ता में होगा यदि प्रबु के दूत ने कहा यदि ये दूत ने कुछ ऐसा कहा जो इस वचन के विरोध में है तो फिर ये प्रबु का दूत नहीं है और प्रबु का सर्वदूत वचन को प्रमानित करेगा ठीक यही जो उसने सदा युगों में से होते हुए किया वो अब भी वही करता है वो वचन के साथ इस्थिर रहता है कोई भी सेवक जो पवित्रा आत्मा से अभी शिक्त है वो उसी वचन के दौरा इस्थिर रहता है क्योंकि बाइबल ने कहा कि सारी बाइबल पवित्रा आत्मा के दौरा लिखी गई है और आपके पास कैसे पवित्रा आत्मा हो सकता है जो बाइबल कहती है उससे इंकार करते है वही आत्मा आप में है ये इस बात की गवाई देता है कि ये सही नहीं है समझे ये लेके से खा रही थी बस यही बात है परमेश्वर की सची बातों को खा लिया जीहां श्रीमान अनाधिकरित शब्द जो प्रेजितों के शिक्षा के विरोध में है ओ प्रभू ये प्रेजितों की शिक्षा है ये बाइबू है ये पवित्रा आत्मा है हर शब्द जो इसमें है सच्चा है आप बस विश्वास करें और इसे स्विकार करें और इसे नीचा ना होने दें ध्यान दें हर प्रतिग्या पूरी हो गई ये इस बात का प्रगटी करना है कि परमिश्वर अब यहां उपस्त है यदि वो अब उतना परमिश्वर नहीं जैसा कि वो तब था जब उसने इसराइल के बालकों को लाल सागर पार कराया तो वो परमिश्वर ना होगा तो ये वो परमिश्वर नहीं जो पेंतिकोस्त पर उत्रा और आज वो ठीक यहां पर है वो वही परमेश्वन नहीं तो फिर कोई और पुनुन थान नहीं था यदि वो वही नहीं था तो फिर वो इतिहास के परमेश्वर से आपका क्या भला है यदि आज वो वैसा ही परमेश्वर नहीं तो परशारकों धरम विद्यालों को भेजने में क्या भलाई है और ऐस्तिर मुर्गी के बच्चे निकालें और इस परकार से घूमते रहें यदि परमेश्वर जैसी कोई चीज नहीं है आप क्या कर रहे हैं परमेश्वर के बचन को निकाल रहे हैं तो आप का अधिकार कहा है आप कहते हैं कलीशिया कलीशिया वहाँ 999 विबन संस्थाइं उन में से हैं उन में से कौन सी सही है कोई नहीं जानता कि क्या करें आप भ्रहम में पढ़ जाएंगे ये ठीक बात है God ain't gonna judge the people by the church he's gonna judge them by Christ and Christ is the word Bible said in the beginning was the one and the word was with God and the word was God and the word was made fresh and well and all He judged the church and the people by the word right the living resurrected word परंतु परमिश्व लोगों का कलीशिया के दोरा नयाय करने नहीं जा रहा है वो उनका नयाय मसी के दोरा करने जा रहा है और मसी वचन है Bible नहीं कहा आदी में वचन था और वचन परमिश्व के साथ था और वचन परमेशर था और वचन देधारी हुआ और हमारे बीच वास किया वो कलीशिया और लोगों का वचन के दोरा नहाए करेगा यह ठीक बात है जीवित, जीवित हो उठा वचन तब यदि वो जीवित, जीवित हो उठा वचन कोई भी बात इस वचन के विरोध में कहता है तो फिर ये जीवित हो उठा वचन नहीं है क्योंकि वो तो इस सत्य की गवाहिद देगा वो ऐसा नहीं कर सकता कि यहां कुछ और वहां कुछ और कहे मैं कुछ यहां कुछ वहां कह सकता हूँ क्योंकि मैं एक मनुष्य हूँ आप भी सकते हैं आप अधिक ज्यान और समझ प्राप्त कर सकते हैं परंतु परमिश्वर नहीं वो अनंत है उसका पहला निर्णे पहली बात जो वो कहता है वो अनंत तक इस्थिर रहती है ये एकसा है वो ऐसा नहीं कर सकता कि कुछ यहां कहे और कुछ वहां कहे उसे तो हर बार वही बात कहनी है ताकि परमेश्वर बना रहने को इसलिए यदि वो आत्मा जो आप पर है परमेश्वर का है वो इस बात की गवाई देगा कि ये वचन सचा है इसका हर वचन और ये कल आज और सरवदा एकसा है यही जो बाइबल कहती है जिहां शिरीमान ठीक है अब आईए हम जल्दी जल्दी करें और इस कीड़े की अगली सिती को लें पहले ये गाजाम थी इसने परमेश्वर के व्रिक्ष में से क्या खा लिया फल पिर अगली सिती आती है वो उसी सिती में मर गई फिर अगली सिती आती है अब ये क्या करता है इस बार वो टिड़ी के समाना आता है सारी पत्तियां खा जाती है ये टिडडी की आदत है अब उसने अगली चीज क्या की वो दूसरी स्थिती में होकर वापस आई ये लेक कीड़े के समान और ये उसकी चाल में घुज गया अब ये यहां एक कीड़े के समान आता है उसकी चौथी स्थिती अब ये कीड़े है ये कीड़े क्या है ये चूसने वाला है जीवन को चूसता है जीवन के आत्मा को ये ही जो वो करता है अंदर चला जाता है गुद्यों को पकड़ लेता है और चूसता जाता है कैटरिलर here he is who we go to call him दॉनमैशन वो कीड़ा वो यहां है हम इसे क्या कहने जा रहे हैं नामधारी इस कीड़े का सही नाम यही है क्यों यह नस्ट करने वाला है जीवन को चूस लेता है हर बार परमेशर अपने लोगों के मद में एक बेदारी भेशता है हर बार और वे नामधारी हो जाते हैं और वे वहीं मर जाते हैं मैं किसी को चाहता हूँ जो कलीशिया का इतिहा जानता हो जो इसे दोशी ठहरा सके मुझे एक बार भी एक संस्ता दिखाएं जो कभी संस्ता गत हुई जो वहीं पर नामर गई हो ये लेक ने इस पर कबजा कर लिया इसका दरम दूर हटा दिया और तब ये चूसने वाला आता है और ले लेता है जीवन को पेड़ में से चूस लेता है इसमें किस प्रकार का जीवन था पवित्रा आत्मा ये क्या करेगा ये अपने में पवित्रा आत्मा थामें नहीं रह सकेगा और फिर तब भी उसके पास धरम सिध्धान्त है पवित्र आत्मा इसका पक्ष नहीं लेगा इस प्रकार से ये पवित्र आत्मा को ले लेता है जीवन के वरक्ष से बाहर और उसे धरम से धांत दे देते हैं और नामधारी बना देते हैं हम चिंता नहीं करते कि ये क्या कहता है हमारा नामधारी ये कहता है आप उसी सिती में हैं इसमन रखें जब ये नामधारी हो जाता है ये सदा मर जाता है और फिर जी नहीं उठता कैतलिक पहली संसा थी तुरंद ही मर गई निसंद आरम से ये धरम से धांता था वहां से पहला सोधार निकल कर आया वो लुथर था संसा गथ आर मर गया अगला वैसलिया आया संसा गथ हुआ मर गया अगला पैंटिक उसला आया संसा गथ हुआ और मर गया Presbyterian Luther and all these others and the and the Nazarene pilgrim holiness and all these organizations that followed along like that प्रेस्पेटेरियन, लूथरन और ये सारे दूसरे और और नाजरीन, पिल्ग्रिम होलिनेस और ये सारी संसाइ जो साथ साथ इसका अनुकरन करती रही, प्रतेक मर गया, उन्हें देखिये क्यों, वे संसागत हुए और इसने इने मार डाला, वे क्या करेंगे, वे इन धरम से दांतों में लेते हैं, तुम नाजरीन, एक शांदर पैंतिकोस्त के उपर उठने पर, अगली कलीसिया, ये क्या था? आप पवित्री करन में विश्वास करते हैं, पर अन्य भाशा में बोलना, और परमेश्वर के महान सामर थे, आप इसे शैतान कहते हैं, और आप वहां मर जाते हैं, ये ठीक बात है. आज वो कहा है, मर गई, वो उसके पास अधिक सदस्य हैं, परंदू वो कहा है, वो एक लोत है, उस रातरी मैंने उसे देखा, ये ठीक बात है, सारा मामला, उनका पासर उपर लेटा था, एक लोत को चूम रहा था, उससे प्रेम कर रहा था, कहा जो भी है, अब उनके पास इस सब का यही है, इसलिए मैं किसी समय ये आपको टेप पर दूँगा, समझे, ठीक है, परमेशन ने अपना वरिक्ष बोया कि आत्मिक फल लगें, आत्मा के फल, क्या ये ठीक बात है? परंतु मनुष्य ने क्या किया, मनुष्य सदा यतन करता है कि इसे बनावटी रूप दे, उसने पहले ये ही किया, वो अब भी ये ही करता है, अब ये, अब ज़रा जोरदार परहार करें, और जल्दी से, मनुष्य सदा आत्मिक कलीसियाओं को लेने का यतन करता है, और इसे बनावटी रूप देता है, लूथर के पास आत्मिक कलीसियाओं थी, क्या हुआ, जैसे ही लूथर मरा, उन्होंनों इसको बनावटी रूप दे दिया, वैसली ने क्या किया, जान वैसली परमिश्वर का एक महान पुरुष, कौन कहेगा कि जान वैसली परमिश्वर का जन नहीं था, उसने क्या किया, जैसे ही वो और जान वैसली और चार्ल्स मरे, उन्होंने इसे संसागत कर दिया, वो जब हुई, वो मर गई, बिलको ठीक. वो ही चीज हर बार प्रेतेक पर होती हुई निकली, उन्होंने नकली बना कर ओड लिया, अच्छे कारिये, सबसे बड़ी भक्तमंडली, बुद्धिमान लोग, नगर के प्रसिद व्यक्ति हमारे साथ आना चाहते हैं, ठीक यही जो तुम पेंतिक उसल के जुन्ड में भी यही हुआ, बिलको ठीक. आप धीले पड़ गए, आप आत्मा से हट गए, आप बड़े भवण और तलक भड़क चाहते हैं, और इस परकार की हर चीज उनके पास सम्मानिद पास्टर है. आप क्या करेंगे, आप मात आएं अपने लड़कों को इन विद्यालियों में पासा बनने के लिए भेजती हैं, और वे उन्हें क्या सिखाने जा रहे हैं, धरम विग्यान और सब प्रकार के मनुष्य के द्वारा बनाई गई चीजें, और आज ये कहा हैं, वे वापस आए एक आवारा और एल्विसों का ज्टं ये बिलकु ठीक बात है, आज आपके पास क्या है, एक उल्टे सीधे लोगों का ज्टं, भक्ति के भेश में, बाइबलन ने कहा कि अंत के दिनों में भे भक्ति का भेश धरेंगे परंत उसकी सामर्च का इंकार करेंगे वो जीवन जो है क्यों हासिल कीड़े ने उसे चूस लिया ठीक है संसा ने इसे अलग कर दिया पहला तुमोतियस्तीन पौलूस ने कहा जान लो की अंत के दिनों में कठन समय आएगा मनुष्य अपना ही भला चाहने वाले होंगे घमंडी, डिंगमार, अनाग्याकारी, धन्यवाद रहित, अपवित्र, बिनासो भाव प्रेम के, असयमी, भले के बैरी, विश्वास गाती, शेखी बाद, भक्ति के भेश भरेंगे और उसकी शक्ति का इंकार करेंगे हासील कीडे ने ये चूच लिया, बहुत पहले ये लेक उसमें घुच गया था, हम इस विरश के नीचे की और आ रहे हैं, प्रभू चाहेगा तो थोड़ी देर में पक्ड़े रहेंगे सबसे बड़ा इस्थान, ओ निच्च ही, भाई आप जानते हैं, पिछले वर्श हमारी कलीशा ने इतना जमा किया, ओ निच्च ही, कैथलिकों ने आपको लाकों मील पीचे छोड़ दिया, निच्च ही छोड़ दिया और रूस में इतना अधिक यहां तक कि उन्होंने उसे समाप्त कर दिया, और समयवाद इस्थापित कर दिया, यही चीज उन्होंने मेक्सिकों में की, और उन्हें यह समसंसार में करना है, वो कहां पर है, यह ठीक बात है आप समयवाद से कभी न डरें, समयवाद इश्वर रहित कारवाई है, परन्तु आप इन कुछ परचारकों को सुनते हैं, परचार में खड़े होकर समयवाद को दोश देते हैं, समयवाद, मैं इन में से किसी पर विश्वास नहीं करता परन्तु और अपनी कलीशा को नहीं पताते, ओ हम सब सटके जाने वाले हैं, सारा संसार सामयवादी होने जा रहा है, यह बिलकुल परमेश्वर के वचन के विरोध में है, बाइबल में किसी भी स्थान में यह नहीं कहा गया है, कि यह इस परकार होगा परन्तु बाइबल कहती है कि रोमनवाद कैथिलिक कलीशा संसार को सटक जाएगी, डैनियल को लेकर ढूने, सोने का सिर, राजा नबु को नजर, बाबुल का राज्जिये, मैदो और परमेश्वर का राज्जिये, मैदो और पार्सिया उसके बाद आये, युनानी राज्जिये उसके बाद आया, रोम अंता तक गया, वे दस उंगलियां पिर्थवी के हर राज्जे में गई, क्या आप नहीं, वहाँ लोहे का परदा, बांस का परदा, वहाँ है, बैंगनी परदा वहाँ है, भाई आप किसी से ना डरें, परन्तु बैंगनी परदे पर ध्यान रखें, वहाँ ठीक यहां से आसन पर बैठी है, इस रास्ट में इस्वन रहे ठीक जैसे आहाब ने किया, उसके पीछे इजबेल थी, जिसे बाइबल कैथलिक कलीशा कहकर पकारती है, इजबेल वेशिया, और आहाब कोई बुरा वैक्ती नहीं था, मैं उसके विशह में कुछ नहीं جानता, वह एक पूरुश है, वह जो इतना ही जानता हूँ, वह रास्ट पती है, मैं विश्वास करता हूँ, वह उस रास्ट पती बनेगा, ये वो नहीं, ये वो विवस्ता है जो उसके पीछे है, जब तक कि वो कैबिनेट में गरम ना हो जाए, पर्तिक्षा करें, और हर जगा वो ये कर सकती है, तब देखिये क्या घटित होता है, देखिये इसने दूसरे रास्टों में क्या किया, देखिये, सदा से यही हुआ है, और क्या बाइबल नहीं कहती है, परकाशिद वाके तेरा में, ये रास्टे तेरा नंबर है, इसके तेरी पत्तियां, तेरा सितारे जण्डे में हैं, जण्डे में तेरे पत्तियां, तेरा हर चीज में, तेरा में, तेरा बस्तियां, हर चीज तेरा और ये प्रकाशित वाक्य के तेरवे अध्या में पाया जाता है और बाइबल ने कहा कि वो एक छोटे मेमने के समान उभर कर आया धार्विक सोतंतरता, दो छोटे सिंग, नागरी को परोहित और कुछ देर बाद वहें मिल गए, और ऐसा बोला कि जैसे ड्रैगन बोला और हर चीज जो की ड्रैगन ने उसके समक्ष किया और बाइबल ने कहा उन्होंने पशू की मूरत बनाई, कलीशियों का संग, ठीक वही जो अब उनके पास है यहां इस निई यॉर्फ नगर में, और वो वहां बड़ा मुर्दा घर है और तुम सारे मेतोडिस, बैप्टिस, पेंटीकोस्टल और आप में से परतेक, आर्थिक, एकतावर्दक लोग यहां इस परकार की चीज़े करने का यतन कर रहे हैं और आपके जनम सिद्ध अधिकार को बेच रहे हैं कि बाबुल के जुंड में सदस से हो जाएं, आपके साथ क्या मामला है? अपके जनम सिद्ध अधिकार को बेच रहे हैं, जैसे एसाव ने किया उस भूजन के बरतन के लिए, आप बस वही पाने जा रहे हैं बस पशू की मूरत तयार की, बिलकुल वही आप सामय वाद से ना डरें, आप कैथलिक वाद से डरें और वो कहते हैं ये चापलूसी में होता हुआ आएगा जैसे कि मेमना पर तू बोला, इस पर ध्यान रखें कि इसके पीछे ये भेडिया है ये आँख बचा कर आता है, आप ध्यान दें, जियां शिरिमान, क्योंकि ये वचन के विरोध में है जो वचन कहता है, उसे घटित होना ही है सामेवाद कुछ नहीं कर रहा है, परनतु ये परमिश्वर के हातों में खेर रहा है, ये सही है और क्यों उन्हें ये करना है, परमिश्वर को इस सामेवाद को अनुमती देन ही है, ताकि वो इसे बनाएगा उसका वचन घटित होता है, निश्चे ही, यही, क्या आपने इसका अनुभाव किया, क्या आपने इस पर विचार किया, परमिश्वर को तो अपना वचन घटित करना है देखें, जहां चार सो बहुश्वर को तक्ता वहां खड़े थे, वहां एक दिन आहाब और यहोश्वपात के सामने, यहोश्वपात एक धर्मी विकती, उसने कहा, परंतु इसके पहले कि हम रमोद गिलाद को जाएं, बुला क्या हम परमिश्वर से सला ना लें? यहां आप ने कहा, हां निश्चे ही, समझे, इस सब के पीछे जिजबे थी, आप जानते हैं, कहा हम करेंगे, करेंगे, मेरे पाथ चार सो भाषवर दखता हैं, यहां पर हम उन्हें लाएंगे, और सारे अच्छे लोग इन्हें लेयाओ, उन सम्ने भाषवानी की और कहा, वहाँ चड़ जाओ, प्रभू तुम्हारे साथ है। इस भक्त मनुश्य को ये सही नहीं जान पड़ा। इसराइल का राजा याने इसराइल का राजा वहाँ पर था, ये उसको कुछ सही सा नहीं लगा। उसने का क्या कोई और दूसरा नहीं है। 400 प्रेचर्श और रहें और रहें हैं। 400 भश्य तक तक एक समझावते में कह रहें हैं। चड़ जाओ। प्रभू ने हमसे बात कर ली है और कहा जाओ चड़ाए कर दो। उसने का परंतु कोई और दूसरा कहीं होना चाहिए। उसने का मेरे पास एक है परंतु मैं उससे घरणा करता हूँ। निश्य ही, जि हां उसने कहा वो सदा मुझ पर चिल लाता है। वो सदा मेरे विरुत में बुरा बोलता है। वो कैसे कुछ कर सकता है जबकि परमिशर का वचन उसके विरुत था। इसलिवे जाकर मिकाय को बुला लाए मिकाय ने कहा जाओ चड़ जाओ जी याँ ठीक बात है परंतु मैं इसराइल को भेडो के समान तितर बितर देखता हूं जिनके पास चरवाह ना हो तब वो क्यों बड़ा प्रचारक बिशप चलता हूँ गया और उसके मूँ पर थपड़ मारा कापर मिश्वर का आत्मा कहा जाएगा जब ये मेरे पास से चला गया तब उसने कहा ये तो आरम से तुझ में थाई नहीं इसलिए तब उसने कहा इनी किने दिनों में एक निन तुझे मालूम पड़ जाएगा उसने कहा उसने कहा उसने कहा अहब ने कहा उसे अंदर वाले कारागार में डाल दो और उसे दुख की रूटी दो और दुख का पानी कहा जब मैं शांती से वापिस आऊंगा तो मैं इस व्यक्ती से निफटूंगा उसने का यदी तू वापस आ गया तो परमिश्वर का वचन मुझ में से नहीं बोला क्यों? क्यों? वो ठीक वचन के साथ था ठीक वचन के साथ कोई वचन के साथ नहीं टिकती यही कारण है कि आज मैं कहता हूं कि कोई मतलब नहीं कि देखने में कितना अच्छा लगता है कितने परचारक यह कह रहे हैं वो यह आदी-आदी कि सामयवास संसार को लेने जा रहा है नीचे गरने वाला है आप कभी भी सामयवास से लड़ने का यतना ना करें रोमनवास से लड़ें क्योंकि यह यह यू कहता है परभू ने कहा रोमनवाद ही शासन करने जा रहा है ना कि सामयवाद यह बस एक कटपुतली है परंतु आप देखते हैं उसी यह करना था प्रभु ने मिकाय को बताया मुझे आहाब को वहां बाहर भेजना ही है उन प्रचारकों ने ये कहना ही है कि आहाब को वहां बाहर भेजे ताकि एलिया का बचन पूरा हो परमेशन ने सामवेबाद को उठने दिया इसने क्या किया वे सारे मुर्दागर एक साथ भाग कर जमा हो गए और कलीशाओं का एक संग बना दिया कि सदत से बने कि उस पशू की मूरत बनाएं कि उसके वचन ने क्या कहा वो घटित हो इस विशह में आप चिंता ना करें आप ध्यान दें चीजे रूप धारण कर रही है यही है मुझे लगता है कि मैं आप लोगों को इससे ठका रहा हूँ परंतु यह सच है मैं नहीं जानता कि आप में से दुबारा बात कर सकूंगा की नहीं हो सकता है कभी नहीं हम नहीं जानते हो सकता है हम फिर कभी ना मिलें परंतु मैं चाहता हूँ कि आप सत्य को जान ले कि क्या है इस वचन पर ध्यान दे, ये सत्य है, ना कि मैं ये वचन ये ही है, यदि ये मेरा वचन इसके विरुद है, तो आप मेरा विश्वास ना करें, आप इसका विश्वास करें तब यदि आप कहते हैं, भाई हम समझ गए, और आप इसके विरुद पर चार कर रहे हैं, तो फिर ये आपका करतव है कि मेरे पास आएं, ठीक है, ये आपका करतव है कि आप मेरे पास आएं, समझे, बस आएं, और हम देखेंगे कि वचन क्या है अब इसलिए हमने पाया कि ये था, ये सामेबाद है, जो एक साथ जमा हुआ, परमेशों ने कहा, वहाँ गोग और मागोग एक साथ जमा होंगे, निश्यही की युद को तयार करें, ये बिलकु ठीक बात है, क्योंकि ये इन ताक्तों को एक साथ एक एकटा करने जा रहा है इन्हें आना ही है, बाइबल ने कहा ये होगा, परमेशों ने कहा, ये विर्ख लगाया कि उसके आत्मिक फ़ल लगें, और मनुशे ने सदा यतन किया कि इसे बनावटी रूप दे, भक्ती का रूप धारण करे, नगर का सबसे बड़ा भवन निश्चे ही लाखों डॉलर का, ओ भाई वो, वाँ, और लोग परचार कर रहे हैं कि येशू आ रहा है, और भवन बनाने के लिए 60 और 80 लाग कहीं खर्च कर दिये, और मिशनरी, मैं जानता हूँ कि मिशनरी लोग कारे शेतर में हैं, जो सूसमाचार पर चार कर रहे हैं, बिना जूते के, और सबता हमें दो बार खाना खा रहे हैं, कि आप देख सकते हैं क्यों, भाई हम लोगों के साथ क्या मामला है, मुझे सही में विश्वास नहीं कि वे विश्वास करते हैं कि वो आ रहा है, आपके वचन बोलते हैं भाई आप, आपका जीवन आपके वचनों से अधिक जोर से बोलता है, समझे, वे चोटे मिशनरी जहां मैं अपनी इस परकार की सभा में आया उनके पास जूते नहीं और पैंट इस तरह से कमर से लिटक रही थी और वहां मख्यां अमीबा और खटमल और सब परकार की बेमारियां और वहां सारी चीजे वे छोटे बुड़े हाथों से खाते हैं और अमीबा और सब चीजों के साथ वहां खड़े हुए कहते हैं भाई बरणाम आप मैं कहता है हाँ बोला ओ आपको आशीश मिले मैं हमेशा आपके लिए प्रासना करता हू मैंने सोचा ओ परमिश्वर इस मनश्यों को मेरे लिए प्रासना करने दे जी हाँ ये वो वेक्ती है यही है वो भाई बरणाम मैं मैं आपके लेक पड़ता हूँ निश्चे ही आप सत्य बता रहे हैं हम ठीक आपके साथ हैं ओ भाई यही यही वो लड़का है यही वो है जो छोटा निर्धन वेक्ती सुनिये कोई कहता है आप जानते हैं वो कौन है ओ कहा वो हमारे संसा से नहीं है कहा वो कौन है क्यों वो हमारे साथ नहीं है अचा तो यह कौन है वो वो आत्म निर्भर है ओ वो है ओ भाई वो क्या करता है और वो वहाँ छोटा मोटा काम करता है वो हमारा साथ से नहीं बनेगा अच्छा मैं उसके विशे में जानना चाहता हूँ आप जानते हैं मैं एक छोटा सा लड़का था सेबों के बाग में सेब ढूनता फिरता था मैंने सदा एक पेड़ पाया सारे उसके नीचे थे आप जानते हैं उसके नीचे अच्छी सभा और परी शरम वही जहां वो अच्छा सेब का पेड़ था आप जानते हैं आप सदा जहां अच्छा पेड़ होता है एक डराने वाला लगाते हैं शैतान भी वही चीज करता है इससे आपको डराकर भगाने के लिए आप चिंता ना करें उस डराने की चीज के ठीक पीछे रहें एक दिर में देख रहा था, एक बड़ा चुहा जो सेम में बो रहा था, आकर खा जाता, और हर बार मैं सेम एक रेखा में बोता, और वो आकर उने खा जाता, मैंने सोचा, मैं एक डर का जीवन उसमें निकालूंगा इसलिए मैंने एक गता लिया और मैंने तो वास्तों में एक एक अलाकार हूँ, आपने मुझे देखा होगा, मैं सोचकर जो रेखा चितर बनाता हूँ, वो डरावना होता है, और ये भी डरावना था, यदि मैं इस बनाता हूँ, मैंने इसे एक बोरी पर लगा दिया और मैंने उसमें थोड़े से सेम के बीच डाल दिये और एक खड़ी लकड़ी पर लगा दिया और जब हवा चलेगी तो वो इस प्रकार से हिलेगा छेद में से वो छोटा चुआ बाहर आया आप जानते हैं सेम के बीच खा रहा था और वहां से होता हुआ भागा और सीधा उस बोरी के और भागा वो पीचे हटा उसने से देखा इसे इस प्रकार से देखा और वो गया और उस पर चलांग लगाई ओ बोरी तो शांथ खड़ी थी उसने से फिर से देखा आप समझे और उसने पीछे देखा और उन सियम के बीजों को एक पंक्ति में गिरते देखा और वे अच्छे थे आप जानते हैं इस परकार से उसने डरावन को देखा अपने रास्ते पर इसलिए वो आगे बढ़कर धीरे धीरे पास आने लगा इस परकार से इसे डराने का यत नहीं किया और यह नहीं हिलेगा चिंता मत करो यह मरा हुआ है और यह सारे डरावन इसी परकार के हैं इसलिए वो केवल उसने क्या किया उसने अपने छोटे पैर उस पर डरावन की बोरी पर मारे और कड़ की आवाज हुई वो वापस कुदा और इसे देखकर इस परकार से उसने फिर मारा कड़ कड़ हुआ बस यही बस कड़ कड़ जैसे ही आईरिश मनुष्य का उल्लू सब गड़बड और पंक और कोई उल्लू नहीं आप समझे इसलिए इस परकार से मारा और कड़ कड़ आया इस परकार चारिया पांच बार आप जानिये इसने क्या किया सीधा उस बोरे के पीछे गया और मेरे सेम के बीज खाने लगा वो मेरे से इसके विशे में अच्छा जानता है ये क्या था आप देखिये और वो उस दरावन से रुक नहीं पाया इस दरावन के पीछे कुछ अच्छा है जब वे कहते हैं ओ ये लोग पवित्र शोर करने वाले हैं ठीक उस दरावन के पीछे चले जाए और उसमें चले जाए समझे बढ़ें और इसका विश्वास करें समझे हो सकता है कि इसके पीछे भी पवित्र आत्मा हो आप समझे आप नहीं बता सकते देखा ओ आईए इस नामधारी कीड़े को देखें जो कारे पर लगा हुआ है सोभावी कलीसिया आत्मी कलीसिया इस पुराने कीड़े को देखें जब ये संसागत होता है वो पहले ही छाल को खा चुका है इसका फल खा लिया है ओ भाई ये सब समाप्त हो चुका आत्मा के सारे वरदान चले गए कोई आत्मिक चंगाई नहीं कोई अन्ने भाषा बोलना नहीं कोई भषवानी नहीं कुछ नहीं भषदखताओं के होने में विश्वास नहीं करते वे इन बातों में विश्वास नहीं करते वे नहीं जानते सब बनावटी हर चीज जो उनके पास है मनुश्य की बनाई हुई बनावटी है समझे ठीक है, शारेरी कलीसिया, एक शारेरी कलीसिया है, यह वो है जो मनुश्य के दोरा बनाई हुई है, आत्मी कलीसिया, आप जानते हैं कि बाइबल यह कहती है, जी हाँ, शारेरी कलीसिया और आत्मी कलीसिया और बाइबल ये कहती है दासी और उसके पुत्र को निकाल दे हाजरा को क्योंकि वो सुतंत रिस्त्री और उसके पुत्र के साथ वारिस नहीं होगा समझे इसलिए शारिरी कलीसिया वो जिसकी वारिस होने जा रही है पूले बंदने में जलाने के लिए गठर बांदे जाने में और ये वारिस नहीं होगी उस सुतंत रिस्त्री के साथ यदि दासी अपने बालकों के साथ संस्था के बंदन में है वो सुतंत रिस्त्री के साथ वारिस नहीं क्योंकि इस्त्री के बालक रैप्चर में जा रहे हैं और दासी के बालक न्याए में खड़े होने जा रहे हैं देखिए निकाले हुए जिहां आत्मिक सुतंत रहें जिहां शिरिमान वो कीला नामधारी ऐसाओ अब ऐसाओ वहां ऐसाओ और याकूब है वे दोनों जुडवां दोनों धार्मिक ऐसाओ शारिरिक था वो भला मनुष्य था उसने नहीं कहा ठीक है अब उसने बाहर जाकर चोरी शराव पीना या ऐसा कुछ नहीं किया वो एक धर्मी मनुष्य था परंतु उसने सोचा ठीक है जब तक मैं एक धर्मी हूँ तो इसे क्या अंतर पड़ता है बॉच्छ वाँ परंतु उस पराने याकूम ने चिंता नहीं की कि उसे कैसे पाना था वो जनम सिद्रिकार जो वचाता था कोई मतलम नहीं कैसे वो लेगा बस उसने ले लिया वेदी पर जھुकना पड़े रोना और चिलाना पड़े और हू और घिनोना मुझे शमा करे या और उसकी आखों में मेरे कहने का वो अर्थ नहीं और उस परकार मुझे शमा करें इसलिए वेदी पर पहुच गया और तब तक रोता रहा कि उसे मिल गया समझे उसने ये चिंटा नहीं की उसने इसे कैसे पाया उन में से कुछ कहते हैं मैं भाई बरणम वे लोग वहां वेदी पर रो रहे हैं और रोते रोते जा रहे हैं मैं ऐसा नहीं चाहता ठीक है आपको ये नहीं मिलेगा समझे वो बूड़ा तेज रंग का काला भाई एक बार वहां दक्षिन में वो सदा प्रसंद था उसके स्वामी ने कहा कि वो क्या है जो तुम्हे सारे समय प्रसंद रखता है लड़के उसने कहा मेरे पास दिल से लगा एक धरम है कहा ऐसी कोई चीज नहीं है उसने कहा उसने गल्ती कर दी जहां तक कि आप जानते हैं कि ऐसी कोई चीज नहीं है वो अंतर को जान गया बोला जहां तक कि आप जानते हैं आपको इस परकार कहना चाहिए एक दिन उसने कहा मैं भी उस हिर्दे से लगे हुए धरम को पाना चाहता हूं उसने कहा आपको यह कब चाहिए कहा अब बोला अच्छा इसे लेने को चले वे बाहर चले गए उसने कहा यहां भूसा रखने की एक टांड है यह अच्छा है और बोला हाँ मेरी पत्नी मुझे नहीं सुनेगी और कुछ भी यहां से बाहर कहा इसी प्रकार से लोग इसे चाहते हैं आप जानते हैं इसे प्लेट में परोस करूने दे दें हम यहां घुटने टेक देंगे बुले भाई ने कहा आप इसे यहां नहीं पाते अच्छा तो इसलिए वो उस स्टाल पर चला गया उसने कहा क्या हम इसे यहां लेंगे कहा नहीं उसने कहा हम वहां आनाज के गोदाम की आर में जाएंगे बोला नहीं कहा तुमने इसे कहा पाया बोला मेरे पीछे पीछे आओ उसने अपनी पैंट के पांचे ऊपर खेंचे और सूर के बारे में चला गया कीचर में वो जितना जा सकता था बोला यहां आजाओ यहीं जहां तुम इसे पाओगे उसने कहा मैं वहां नहीं जाना चाहता कहा स्वामी तुम अब भी इसे नहीं लेना चाहते आप इसे नहीं चाहते आप जानते हैं नामान ने भी ऐसे ही सोचा नामान नामान ने कहा अब मैं अपने कोड से छुटकारा पाना चाहता हूं इलीशा ने कहा तुम उस कीचर भरी जर्दन में जाओ जहां वो मेडिटेरियन में जाके गिरती है कहा वो जितनी कीचड भरी हो सकती है वो है महां जाकर साथ बार गोते लगाओ ओ ना मानने का अरे बाप रे बाप क्या वहाँ दमिश्क के आसपास का पानी इससे अच्छा नहीं ओ बिलकुल साफ ओ उस रातरी हमने चलचितर पर देखा आप जानते हैं उसने का क्यों हम वहाँ नीचे नहीं जाना चाहते मैं वहाँ नीचे नहीं जा सकता और तुम जानते हो की मैं कौन हूँ मैं कप्तान हूँ सुरक्षा का मैं सेना का जनरल हूँ भाई अगर आप कोर से पीछा चुटाना चाहते हैं तो फिर नीचे उतरो परन्तु यदि आप वेसे ही रहना चाहते हैं तो फिर आगे बढ़ो उसने कहा डूपकी और मुझे अब जल में उतरते हुए देख सकता हूँ क्या आप कल्पना कर सकते हैं और इसके सम्मान को आगात लगता है आप जानते हैं मैं देख सकता हूँ इस परकार से पंजों को मिला कर नाख पकड़ हुए आप समझे बहुत से लोग मसीख के पास इसी परकार से आने का यतन करते हैं मैं चंगा होना चाहता हूँ आप देखिए मैं स्वर्क को जाना चाहता हूँ ओ प्रभू आश्चरिय है बाकी सब कैसे दिखाई पड़ता है तुम ढोंगी आप इसे कभी नहीं पाओगे जो भी है ये ठीक बात है जो भी है आपको ये नहीं मिलेगा समझें आपको ये कभी नहीं मिलेगा जो भी है चिंता ना करें अभी आपको ये परियाप्त रिती से नहीं चाहिए ये ठीक बात है आप पूरी रिती से नहीं चाहते है ये ठीक है परमिशरा जब आपको लेने को तैयार होंगे तो आपको देगा अब नामधारी कीड़े सारी चीजों को खा गए ध्यान दे हर कीड़ा इसमें से प्रते कीड़ा जब वो पेड़ पर कारे कर रहा था ये उसके लिए मार्क बना रहा था जो इसके पीछे पीछे आ रहा था वो ये बुद्धिमान है जिहां शिरीमान समझे इसने फ़लों को ले लिया देखिये आत्मा को इसलिए क्या वो संगती को ले सकता है देखिये पत्तियां इसलिए दूसरी ओर से आता है और अपने जीने का साधन बनाता है पत्तियों को ले जाता है उसने ये कब किया उसने पत्तियों को चट कर दिया वहाँ कोई ठंडक ना होगी ताजगी ताकि दूसरे लोग देख सकें इसलिए वो चाल में घुश सका समझे वो चाल में घुश जाएगा और किनारे पर छेद कर देगा और उनसे शिक्षा को ले लेगा वही चीज जो जीवन को संभाले रखती है और फिर जैसे ही वो उसमें छेद बनाता है उसके पास दूसरा है जो आता है पुराना चूसने वाला कीड़ा इसने नामधारी को ले लिया और इसे चूस कर और संसागत कर दिया ताकि आप इसे ना पा सकें और जीवन ने क्या किया सीधा जड़ों में चला गया ये बिलकु ठीक बात है दोड़ता हुआ सीधा जड़ों में चला गया ठीक है अब वही कीड़ा दिलों में छेद करता है जब तक की जीवन पर पहुँचे ये फल से होता हुआ आया और पत्तों से होते हुए चाल से होते हुए जब तक की ये हिर्दे में ना पहुँच जाए जीवन की रेखा ठीक है ठीक है अब आईए पहले देखें ये नस्करने वाला कैसे कारिये पर लगा है मुझे इसमें से बहुत कुछ छोड़ना है मैं असा विश्वास करता हूँ नहीं मुझे नहीं पहली चीज जो इसने किया जैसे ही ये पेड के हिर्दे में घुसा आईए इस पर ध्यान करें पीछे उसकी पहली सिटी पर इसके पहले इसने इसे आरम किया आईए इस पर ध्यान करें अब आईए इसे कारें करते हुए देखें पहले चीज जो इसने खराब की इसने पहले वास्तिवी पेड के कीमती फल को जो परमेशर के पास इस प्रत्वी पर था नस्ट कर दिया अब यदि आप लोग मेरे साथ थोड़ा सा और सहन कर सकें कुछ मिन्टों के लिए मैं चाहता हूँ कि आप मैं चाहता हूँ कि आप इसे ले सकें क्या नहीं ये आपका इस्तर संदेश है जो अब आ रहा है पहली चीज जो उसने की उसने परमेशर के पेड़ के कीमती फल को नस्ट कर दिया मसी को ये वो पेड़ था जो आगे अदन से था ये ठीक बात है पहले फल का पेड़ उसने नस्ट कर दिया पहला वाला जो इसने परस्वी पर लगाया था वो मसी था उसने वो पेड़ नस्ट कर दिया जो अपने फल उगाता था अब उनके पास सब प्रकार की संस्थाएं हैं और ये उनके पास उसके हातों में है और अब वो उसके हातों में है परन्तो जब वो पेड़ पर आता है जिसने वास्तवी प्छल में छेद कर दिया वो रूमी कीड़ा उसमें घुज गया देखिए पेड़ को नस्ट कर दिया The tree? Yes! Jesus said if I do and Saint John if I do not the works of my father or have not the fruits of my father don't believe me He was bearing the fruit of God What kind of a fruit did He bear? What kind of fruit? वो व्रिक्ष जी हाँ येश्व ने कहा यदी मैं करता हूं संत यहोना मैं यदी मैं अपने पिता के कारियों को ना करूं तो फ्र मेरा विश्वास ना करूं करो वो परमिश्वर के फलों को उगाता था उसने किस प्रकार के फलों को उगाया किस प्रकार के फल आईए कुछ मिन्टों के लिए इस पर ध्यान देए इस हमें बहुत बार देखा है आईए कुछ आरम में लें उन लोगों के लिए जो यहां पर बैटे हैं जो कुछ मिन्टों की प्रातना की प्रतिक्षा में हैं पहली कौन सी बात थी जो वे जान गए उसने उसे मसीह होने के लिए पहचाना जब पहले पत्रस उसके पास आया और उसे इंद्रियास लेकर आया और उसने पत्रस को देख कर कहा तेरा नाम शमाउन है और तू यूना का पुत्र है वचन के अनुसार वो तब ही से उसे जान गया कि वो मसीह है वहां पर क्या आप जानते हैं इतिहास के अनुसार वहां पहले भी बहुत सारे उठख़़े हुए थे और अपने आपको मसीह कहा परतु उन में से कोई ये नहीं कर सका क्योंकि मसीह मुसा ने कहा परमिशर का वचन जो असफल नहीं हो सकता मुसा के दोरा बोला गया था उसने कहा तुम्हारा मसीह मेरे समान भषश दखता होगा और जब कोई अपरेचित येशू के सामने आया और येशू ने कहा देखो तेरा नाम शमान है और तु योना का पुत्र है तभी पत्रस जान गया कि ये कौन था वो जान गया कि ये वो ही है जब नतेल जाकर फिलिपस को बुला कर लाया याने फिलिपस नतेल को बुला कर यहां लाया और नतेल एक महन पुरस धार्मिक मनुशे और फिलिपस ने इस विशे में बताया वहां मार्क पर की उसने शमान के साथ क्या किया और जब नतेल येशू की उपस्तिते में आया तो येशू ने क्या कहा उसने कहा देखो एक इसराइली जिसमें कोई दोश नहीं उसने कहा रभी तू मुझे कब से जानता है उसने कहा इसके पहले की फिलिपस ने तुझे बुलाया जब तू पेड़ की नीचे था मैंने तुझे देखा उसने कहा रभी रभी तू परमेश्वर का पुलाया तू इसराइल का राजा है देखा क्यों ये फल है यदि मैं अपने पिता के कारे ना करूं वो उनके हिर्दयों के सारे विचारों को जानता था एक बार एक इसरी ने उसके वस्तर को छुआ और जाकर भक्तमंडली में बैट गई येश्व ने चारों और देखा कहा किस ने मुझे चुआ सबने मना कर दिया उसने चारों और देखा उसे देखा उसको लहू बहता था उसने कहा तेरे विश्वास ने तुझे बचा लिया ओ प्रभू वो छोटी सामरी इस्तरी अब इसमन रखें वो इस प्रकार से अने जातियों के पास कभी नहीं गया नए श्रीमान उसने अपने चेलों से कहा था कि उनके पास ना जाना वो हम थे ये हमारा दिन है वो हमारे पास प्वित्रात्मा के रूप में आया जैसा कि उसने कहा वो होगा पर अन्दू जब वो उनके पास गया, क्या हुआ? जब वो सामरी स्तरी के पास गया, इस्तरी ने कहा, उसने उससे कहा, मुझे पानी पिला, और उसने कहा, तू यहूदी होकर मुझे सामरी से यह कह रहा है? यह तेरे रिवाज में नहीं है, उनके बीच में रंग भेद इत्यादी का अलगाव था, उसने उन पर तब ही प्रकट कर दिया, कि वहाँ कोई भिनता नहीं है, सब एक ही विर्ख से आये हैं, हम सब परमेशर के पुत्र और पुत्रियां हैं, हम सब देखा, और उसने कहा, उसने कहा, भाई हम अराधना करते हैं, हमारा पिता याकूब और यहूदी पिता भी समझे, हमारे पिता याकूब ने यह कुआ खोदा और तुम कहते हो कि तुम उससे बड़े हो, और उसने कहा, जो जल में तुझे दूँगा वो अनजीवन है, समझे? उसने कहा, हम अच्छा, हम इस पहाड पर अराधना करते हैं, तुम येरुशरम में, उसने कहा, जाकर अपने पती को यहां बुला करला, ये इससे तै कर देगा। उसने कहा, मेरा कोई पती नहीं, बोला, तुने ठीक कहा, कहा तेरे पाँच हुए, और वो जो अब तेरे पास है, वो तेरा पती नहीं है, उसने कहा, श्रीमान, तु जानता है, चार सो वश पहले हमारे पास भवश दखता था, परंतु, तुझे भवश दखता होना तुझे कैसे मालूम कि मेरे पांच पती हुए उसने कहा अब हम जानते हैं ये वो मसी का समय है उसे यहां होना चाहिए जो मसी कहलाता है और जब वो आता है वो हमें इस फरकार की बाते बताएगा ओ, ये उसके फ़ल हैं, उसने कहा, मैं वही हूँ उसने घड़ा छोड़ा, संसा का पुराने पानी का घड़ा और वो नगर में चली गई, कोई मतलम नहीं याकूब के पास कितने कुएं थे, उसे एक नया सोता मिल गया उसने नगर में जाकर कहा, आओ, एक मनुश्य को देखो उसने वो सब बता दिया जो मैंने किया क्या ये वो ही मसी नहीं, क्या ये ही वो फल नहीं, क्या ये परमाण नहीं कि ये मसी है यहुदी से नहीं समझ सके, उन्होंने कहा, ये भावी बताने वाल जबूब है ये शुने कहा, मैं तुम्हें शमा करता हूँ, परन्तु किसी समय पवित्रा आत्मा आ रहा है इनी चीदों को करेगा, और आप उसके विरोध में बोलते हैं, ये आप के लिए कभी शमा ना होगा, समझे अब यदि मैं अपने पिता के कारियों को ना करूँ, विश्वास, मेरा विश्वास ना करें, परन्तु वो फल का विरिक्ष फलों को ला रहा है अब क्या, उसने क्या कहा, तो फिर उसने किस प्रकार की कलीशिया तैयार की, अब आप कैतलिक जो ये कहना चाहते हैं कि येश्व ने कलीशिया तैयार की, तो उसने किस प्रकार की कलीशिया तैयार की क्या उसने कभी नामधारी या मतसार का उलेक किया वो सदा इसके विरोध में रहा तुम सफेद रंगी दीवारो तुम मरे हुए मनुश्यों की हड्डियो उसने उन्हें सब कुछ कहा जो कह सकता था ये ठीक बात है वो इसके विरोध में था ये परमिश्वर का फल था यदि आप चाहें तो दो और दो चार बना सकते हैं ठीक ह वो संसा जैसी चीज़ के विरोध में था उनके कलपना के विरोध में उन्हें ढूंगी कहा घास में सर्प और कहावे शैतान से थे उसने कहा तुम अपने पिता शैतान से हो और तुम उसके कारे करोगे तुम्हारे पूरवजों ने किन भश्यदक्ताओं को नहीं सताया जो मैंने अपने आगे आगे भेजे समझे कहा तुम उनकी कबरे बनाते हो तुम लोगों ने उन्हें कबरों में पहुचाया ओ भाई उसने उनके साथ मुक्का नहीं उठाया ये ठीक बात है यही जो परमेश्वर का फल था ये क्या था परमेश्वर के वचन के साथ इस्थिर रहना परमेश्वर के वचन को प्रगट करना दूसरे तरीके से उसने कहा वचन ने क्या कहा कि मैं मसी ये करूंगा जब मैं आता हूँ अब यदि मैं उस वचन का फल ना लाऊं तो मैं मसी नहीं हूँ परनतों यदि मैं उस वचन का फल लाता हूँ जो मसी को करना था तो फिर मैं वही हूँ आमीन अब तुम में से मुझे कौन पाप का दोशी ठहराता है उसने कहा आप वही है आपकी कौन सी संस्थाएं उनी चीजों को कर रही है आप उसी स्थिती में है मसी को यही कारिया करने थे मसी को एक भश्यदक्ता होना है अब आईए हम आप सब को देखें उसने कहा तुमारे उंचे दर्जे के विचार आईए देखें आप ये करें अब वे शान्त थे ठीक है ये क्या था उसने परमेशर के फल उत्पन किये पवित्रा आत्मा उसमें था उसने परमेशर के फल उत्पन किये वो क्या था वो अब ज़रा ध्यान से सुनें जितना जल्दी हो सकता है मैं करूंगा ताकि आपको इस्टर का भोज लेने में देर ना हो देखिए परंतु आपका इस्टर का भोजन पुरुन थान होना चाहिए समझे मैं परोच सेने परते आंपका इसवे वोजे प्रुबू कर पाग्यों यूं मैं यूररा देने वब सेने हो खो वो परन्तु क्या वो परमिश्वर का सिद भश्यदक्ता वरिष्ट था आदरश वरिष्ट दूला वरिष्ट आमीन मैमा हो सीधा सीधा कुछ कहने जा रहा है यदि वो दूला वरिष्ट है क्या आप इसका विश्वास करते हैं उसे बाग एदन से तो दूला वरिष्ट बिना उसे भी उसी तत से जनम लेना होगा वचन देदारी हुआ वरिक्ष में आशा है आप समझ गए ये मादा वरिक्ष में भी वही जीवन है दूला जैसा की ये दूलन में है विकारी जो मैं करता हूँ तुम भी करोगे ये ठीक बात है वो दूला था इसमन रहे आप कहते हैं ये वचना अनुसार नहीं है ओ ये है अब मैंने इसे पकड़ लिया समझे अब एक मिनिट में हम चंगाई सभा करने जा रहे हैं मैंने ये पकड़ लिया वो था आप इसका परमान चाहेते हैं उसने कहा मैं दाखलाता हूँ तुम डालिया हो संतियहुना नहीं ये कहा मैं दाखलाता हूँ तुम डालिया हो तुम फल लाते हो समझे और नरवरक्ष और मादवरक्ष परागरन उत्पन करते हैं एक से दूसरे पर और फल लाते हैं और डाली और दाखलाता एक ही चीज़ करते हैं स He was a major tree. He was God's perfect prophet tree. Wow! He was the word. इसलिए उसने कहा अब पहला विरिक्ष एक भश्वदक्ता विरिक्ष था एक सिद विरिक्ष भश्वदक्ताओं का परमेश्वर वो मुख्य विरिक्ष था वो परमेश्वर का सिद सही भश्वदक्ता विरिक्ष था क्यों वो वचन था अब दूसरे छोटे भखशोदक्ता थे वचन भखशोदक्ताओं के पास आया परंतु वो वचन था स्वेम में भखशोदक्ता के रूप में आमीन अब हम कहीं पहुंच रहे हैं अब ध्यान से सुने अब इस पर न चूके ये इतना अच्छा था मैंने इसे यहां पर लिख लिया समझे आमीन कोई चिला रहा है अपना होन जोर से बजा रहा है वहां पर आशा है आपका वहां एक अच्छा समय है हम यहां अंदर हैं ठीक है अब वह परमेशर का बाशा है भवशदक्ता वरिक्ष है क्यों उसने परमेशर का सारा सिद्वचन परचार किया चूंकि वो परमेशर का वचन था जो प्रगट हुआ वो सिद्वशदक्ता वरिक्ष था जिसने सिद्वशदक्ता वचन परचार किया जो सिद्भचदक्ता का फल लेकर आया परमेशवर के सिद्भचण के दौरा ओ भाई वरिक्ष के विशे में बात करते हैं एक वरिक्ष वो वो जीवन का वरिक्ष था जिससे आदम और हवा को सरदूत ने दूर रखा उस रक्षक सराप से वरिक्ष से दूर अब वही सराप yत्र कर रहे हैं कि वे दोड़ कर उसके पस आएं क्यूंकि अब उनके लिए मार बना दिया गया है, समझे, अब वे पीछे हट रहे हैं, ओ मनुश्यों, ओ अब सारा वचन प्रचार किया, उसने इधर उदर छाटा नहीं, जब शैतान उसके पास आया, वो महान धन विज्यानी, और कहा ये लिखा है, येशु ने का ये भी लिखा है, ओ, परंतु ये लिखा है, उसने का और ये भी लिखा है, सिद्भषदक्ता वरिक्ष, सिद्भषदक्ता का वचन परचार कर रहा है, सिद्भषदक्ता के चिन के साथ, सिद्भषदक्ता परिणाम लाता है, आत्मा के सिद्फल, और नकल के लिए मैं इसको अच्छी तरह जल्दी से लेने जा रहा हूँ क्योंकि नकल के लिए वे इसके पीछे पीछे रहते हैं वो वचन था आप जानते हैं वे वचन के वरिक्ष पर लटके रहे वचन का वरिक्ष उसे मनुष्य के द्वारा बनाए गए रोमी वरिक्ष पर लटकाते हैं भाइ मैं आशा करता हूँ कि घर मिल गया वो परमिश्वर का सिर्ध आत्मिक वरिक्ष होने के नाते उन्होंने उसे मनुष्य द्वारा बनाए गए रोमी वरिक्ष पर टांगा आमीन वैसे ही अब वे यतन कर रहे हैं कि परमिश्वर के सिर्ध वरिक्ष को ले ले वचन को और इसमें मिलावत कर दें और इसे किसी परकार के मत्सार पर टांग दें मिर्थ्यू और जीवन आपस में नहीं मिलेंगे येशु ने कभी भी अन्तेष्टी सभा नहीं की वो मिर्तक को जिला देगा क्यों? मिर्तियों और जीवन एक साथ नहीं रह सकते वे विरोदी हैं एक दूसरे के उसने अन्तेष्टी की सभाएं कभी प्रचारित नहीं की उसने बस उन्हें जिला दिया आमीन जीहां क्यों? जीवन और मिर्तियों अब देखिए उन्होंने उसे एक व्रिक्स पर टांग दिया क्या ये ठीक बात है? शरापित है वो जो पेड़ पर लटकता है क्या ये ठीक है? बाइबन ने कहा शरापित है वो जो मनुश्यों के दौरा बना एक किसी व्रिक्स पर लटकता है इसलिए यदि आज आज आप किसी मनुश्यों दौरा बनाए गए व्रिक्स पर लटकने का यतन कर रहे हैं तो उससे खुल कर अलग हो जाएं याने कि आपको वहां लटकाने ना दें क्योंकि वो मर्यों का स्थान कोई मनुश्यों दौरा बनाया लूथर, बैप्टिस, प्रेस्पिर्टेरिन, पेंट्रिकोस्तर संस्था ये ठीक बात है कोई मनुश्यों दौरा बनाया हुआ वरिक्ष, वहां ना लटकें बल्कि इसे अपने को वहां ना लटकाने दें यदि हो सके तो वे आपको वहां लटका देंगे जब तक आपका सारा जीवन बाहर ना निकल जाए जब तक और उनकी शिक्षा को पहचान ना लें, ये ठीक बात है परनतु यही जहां उन्होंने इस सिद्ध वरिक्ष को टांगा परमिश्वर का सिद्ध फल का वरिक्ष मनुश्यों दौरा बनाए रूमी वरिक्ष पर टांग दिया यही है मनुश्यों दौरा बनाए वरिक्ष पर टंगना स्रापित था यह क्या है उसे अपनी दुर कर दे इसके बाद जब उसने सारे फल उत्पन किये इतिहास ने मर्या मगदिली के लिए कहा वो उसके आगे दोड़ गई और कहा इसने क्या किया है इसने कौन सी बुराई की है उसने सारे जलूस को रोग दिया बोली क्या जो उसने किया वो बुरा था क्या उसने कुछ नहीं किया सिवाई इसके कि कंगालों को सू समचा परचार करने के क्या उसने इसको छोड़ कि बीमारों को चंगा करे क्या किया मरवों को जिलाया और जीवित परमेश्वर का चिन उसमें है तुम कैसे उसे दोशी ठहरा सकते हो और उन्होंने उसके मूँ पर चाटा मारा और कहा क्या तुम इस बदनामिस्त्री की बात सुनोगे बजाए अपने याजक के आप वहीं पर हैं आपके बिशप ओ आप वहीं पर हैं आज वही बात है यह ठीक बात है और जब उसने ये सब कर दिया और स्वेम को सिद्ध कर दिया कि वो क्या था और उन पर डाल दिया और कहा यदि मैं वो नहीं तो फिर तुम कौन हो यदि तुम मुझे पाप का दोशी ठहरा सकते हो यदि मैं वचन में कहीं गलत हूँ तो मुझे दिखाओ अब मैं तुम में दिखाता हूँ कि तुम कहा गलत हो समझे पाप अब इश्वास है हम ये जानते हैं अब उसे अपनी दृस्टी से दूर करने को उन्होंने उससे इतनी इस्षा की क्योंकि उसने उनकी संस्थाओं की धजियां उड़ा दी उसे अपनी दृस्टी से दूर करने को उन्होंने इसे गाड़ दिया और उस पर एक बड़ा नामधारी पत्थर लुका दिया उसके द्वार पर ताकि पका हो जाए कि फिर नाजी उठे समझे ओ प्रभू उस सिद्र विश्ट के लिए सोचें दाउद ने पीछे मुड़कर और इसे देखा उसने कहा वो जल की नदियों के पास लगा है वो अपने रितू में अपने पत्ते निकालता है और उसके फल वो छुड़ा ना जाएगा वो मुर्जाएगा नहीं वो जो कुछ भी करेगा फलवंद होगा वो संपनता का पुत्र था यूसफ उसका प्रतीक था वो यूसफ का प्रती रूप है यूसफ जहां भी गया वहां संपनता आई यही चीज येशु के साथ है उसका वचन मेरा वचन संपनता होगा और मेरे पास खाली ना लोटेगा जो मैंने इसके लिए प्रस्तावित किया है समझे वो वचन था वचन प्रस्ती पर परमेश्व द्वारा भेजा गया था और ये ठीक वो ही पूरा करेगा जिसके लिए परमेश्व ने इसे भेजा है अब जरा ध्यान से सुने ये पौस्टिक हो गया है इसके उपर क्रीम के साथ अब ध्यान दें ये यहां आता है और वे परमेश्व के उनी कारियों के लिए जब वो वहां खड़ा हुआ उसने उनसे पूछा बोला यदि मैं उनी कारियों को ना करूँ जो परमेश्व ने कहे मुझे करने ही चाहिए तो मैं उसकी और से नहीं हूँ तो मेरा विश्वास ना करो परंतु यदि मैं उन्हें करता हूँ तो तुम कामों का विश्वास करो यदि तुम मेरा विश्वास नहीं कर सकते एक मनुश्य के नाते यह कर रहा हूँ तो उन कामों का जो मैं कर रहा हूँ विश्वास करो वे मेरी गवाई देते हैं वो मेरी आवास जो मैं बोल सकता हूँ उससे अधिक तेज है यह ठीक बात है और यह चीज किसी भी समय लागू होगी जीहां शिरिमान निश्चे ही होगी अब ध्यान दे यदि मैं अपने पिता के कारियों को ना करूं तो मेरा विश्वास ना करो मत करो और यदि मैं उन कामों को करता हूँ तो मेरा विश्वास करो तब उन्होंने क्या किया उस मुल्यमान विर्ष को लिया और काट दिया और उस मनुश दौरा बनाए गए विर्ष पर टांग दिया ये ठीक बात है उसमें से जीवन को काट दिया और उसे मनुश दौरा बनाए गए विर्ष पर टांग दिया उपहा सुड़ाने को तब उन्होंने ये पसंद नहीं किया वहां बहुत सारे लोग खड़े हुए थे इस विशे में चिला रहे थे इसलिए उन्होंने उसे वहां से लिया उन्होंने का हम अपने नामधरी इतना कठोर बनाएंगे कि वे उन पवित्र शोर करने वालों को हां भीतर ना आने देंगे इसलिए उन्होंने जल्द ही उसे अर्मतिया यूसफ की कबर में डाल दिया और उन्होंने एक बड़ा पत्थर लुड़का दिया इसे लुड़काने के लिए उन्होंने सैक्डो पुरुशों को लिया क्या आपने उसरातरी चितर में देखा एक बड़े मार्क से उन्होंने उस बड़े पत्थर को लुड़काया टनों का था अपने बड़े संस्था के पत्थर को वहाँ लुड़का दिया ताकि वो जी न उठे परंतु क्या वो उसे रोक सका नहीं परंतु मैं वापस ले आऊंगा यहवा ने कहा आईए अम मूल पाट पर ध्यान करें और लागू करें I will restore, saith the Lord I'll restore him in three days, I'll raise him back up again They couldn't hide him in that rock, they couldn't hide him out of the side, they couldn't get him off the hand I will restore him, saith the Lord, and in three days, he rose up, restored back Yohua कहता है, मैं लोटा दूंगा, मैं उसे तीन दिन में वापस ले आऊंगा मैं उसे फिर से जिला उठाऊंगा, वे उसे उस चटान में ना छिपा सकेंगे वे उसे उनकी दृष्टी से ना छिपा सके, वे उसे पीछा ना छुटा सके Yohua कहता है, मैं उसे वापस ले आऊंगा, तीन दिन में वो जिवित हो उठा, वापस आगया Easter के बाद, उसका जी उठना, उसने कहा, सारे संसार में जाओ, और मैं तुम्हारे साथ जाओंगा, जैसे कि जीवित पिता ने मुझे भेजा, और वो मुझे में है, इसी परकार मैं तुम्हें भेजता हूँ, और तुम्हारे अंदर होंगा, मैं संसार के अंतदक तुम्हारे साथ हूँ, वही चीज जो मैंने की, कारे की, सिद्ध करूँगा, कि मैं था, तुम भी वही कारे करोगे, सिद्ध करने के लिए, कि तुम हो, मुझे अच्छा लगता है, और विश्वासियों के ये चिन होंगे ना की बिनावटी विश्वासी परं तु विश्वासी समझे ये चीजें जो मैं करता हूँ तुम भी ये करोगे और परमानित करोगे कि तुम विश्वासी हो बिलकुल वेसे ही कारिये जो मैंने किये क्योंकि जीवत पिता मुझ में रहता है ये मैं नहीं जो इन कारियों को करता हूँ ये मेरा पिता है और ये तुम नहीं होगे जो कारिये कर रहे हैं ये मैं तुम में होंगा कारियों को कर रहा हूँ समझे अब तुम सारे संसार में जाओ, नहीं तो तुम वो बनने जा रहे हो जो मेरे द्वारा एक दुल्हन के समान जाना गया समझे, ठीक बात है, मैं तुमारे साथ जाओंगा, और मैं, तुम मेरा भाग होगे, तुम मेरी दुल्हन होगे, मेरा जीवन तुमारी देह में होगा जैसे एक पती और पत्नी एक वेखती हैं तुम और मैं एक होने जा रहे हैं उस दिन तुम जानों गए कि मैं पिता में हूँ और पिता मुझ में और मैं तुम मुझ में ओ, मुझे यह अच्छा लगता है, शैतान इस बात पर बहुत कुरोदित होता है, देखिए, परमिश्वर का एकत्व, वो सब जो परमिश्वर था, उसने इसे मसी में उंडेल दिया, और वो सब जो मसी था, उसने कलीसिया में उंडेल दिया, आप यही हैं, उन सब को एक बनाता है, अब देखिए, अब दुलहन के लोग एक जीवन का वरिक्ष हैं, दूसरे शब्दों में, जैसे पती और पत्नी एक हैं, मसी और उसकी दुलहन एक हैं, एक चीज, एक ही आत्मा, एक से काम, एक से चिन, सब कुछ, क्योंकि जो कारिये मैं करता हूँ, तुम भी करोगे, कहां तक सारे संसार में, कितना हर प्राणी, क्या ये ठीक बात हैं, ओ अब ध्यान से सुने, अब मेगनम बंदुक से गोली दागने जा रहा हूँ, रोमी कीड़ा, उसने दुलन को खाना अरंब कर दिया, जब तक कि वो व्रिक्ष की जड़ों पर ना पहुंच जाए, वो ही रोमी व्रिक्ष किसी प्रकार के व्रिक्ष ने मसी को काट गिराया, किस प्रकार के व्रिक्ष ने मसी की दुलन को काट गिराया, कैसे वचन के बदले में कुछ दे कर इसलिए आप देखते हैं प्रोटेस्टेंट कलीशा जो परमिशर के वचन को नहीं लेती वे रोमन कलीशा की एक पुत्री है परमिशर ने कभी भी किसी समय को संस्तागत नहीं किया रोमन के अथलिक कलीशा पहली संस्तागत कलीशा थी और वे सारी के सारी उसकी पुत्रिया हैं जो संस्तागत हुई वे उसके साथ मर गई वे उसके साथ मर गए बाइबल ने कहा कि वे उसके बालकों को आग से जला देगा कितने ये बाइबल जानते हैं बाइबल ने ऐसा कहा है बाइबल ने कहा है कि गेहूं और जंगली पौदे एक साथ बढ़ेंगे जब तक अंत का दिन नहीं आ जाता तब वो पहले जंगली पौदों का गठर बांदेगा ठीक है और उन्हें जलाएगा और गेहूं खत्ते में जाएगा क्या ठीक बात है बाइबल ने कहा है बाइबल ने कहा है जंगली पौदे स्वेम ही अपने आप को एक साथ संस्ता में बांद रहे हैं कलिशाओं का संग परमाणूं की आख से जलने को बिलको ठीक परंतु कलिशा खत्ते में जाने के लिए तयार हो रही है रैप्चर में उतनी निशित जैसे संसार है क्योंकि सोतंतरिस्त्री दासी के संग वारिस नहीं ओ भाई एंथोनी ओ हम आने वाले आनंद वाली सहस शताब्दी का दिन का ध्यान कर रहे हैं जब हमारा धन्य प्रभू आएगा और अपनी प्रतिक्षा करती दुल्हन को ले जाएगा ओ मेरा प्राण उठा लिए जाने के आनंद से भर गया है जैसा कि मैं परिशरम प्रतिक्षा और प्रासना कर रहा हूं क्योंकि हमारा प्रभू फिर से प्रतिक्षा पर आ रहा है हाललुया जिहां शिरिमान वो जंगली पौदे को जला देगा और गेहूं उसे वो खत्ते में ले जाएगा रोमी कीड़े ने उस वरक्ष को पौलूस के दिनों में खाना रंब कर दिया उसने का मैं समझता हूँ या वचन है मेरे चले जाने के बाद तुम भाईयों में से कुछ मुनश्य उठ खड़े होंगे जैसे कि उन पर भेड की खाल हो और भीतर से भेडिये और बहुतों को अपनी और खेंच लेंगे क्योंकि मसी विरोदी आत्मा जिसके विशे में तुम सुन चके हो कि जगत में आने वाली है वो अब पहले ही संसार में है और बालकों के बीच कारे कर रही है क्या अनाग्याकारी अनाग्याकारी कि उसमें वचन में आप वही हैं संस्ता आरंब हो रही है मित्रो आप समझे मेरा क्या आरत है वे जो सब समझते हैं आमीन कहें खाना आरंब कर दिया ये क्या करेगा वो पुराना कीड़ा आरंब हो गया वो पुराना येलक नाम टिड़ी यही जो योल ने देखा अब सुनिये हम अन्त के समीप आ रहे हैं जोन ने ये देखा उसने कहा जो गाजाम ने छोडा उसे अरवे टिड्डी खा गई जो अर्बे ने छोड़ा उसे येलेक ने खा ले लिया येलेक ने जो छोड़ा क्यों उसे हासिल ने खा लिया यही उसने कहा ये ठीक यही है ये परमिशर का वरिक्ष है वो पेड उसने काट कर गिरा दिया येलेक टिड्डी ने ठीक है रूमी कीडे हासिल ने दुलहन के विर्ष को खाना आरंब कर दिया और इसे नीचे जड़ तक ले गया पीछे से सब कुछ खा लिया और विर्ष को कार दिया जैसे उसने मसी येशु के साथ किया दुले के साथ दुलहन को काट कर नीचे गिरा दिया और मत्सार और नामधारी में आरंब कर दिया वही पुराना कीड़ा परंतु क्या ओ महिमा हो उसकी जड़ों में पहले से ठैरा हुआ बीज था अबरहाम का राज के बीज ये नहीं मर सका वचन पर्तिग्या की जड़ों में था यहवा ने कहा मैं सब लोटा दूँगा क्या वे सारे वर्ष जो हासिल कीड़े ने काट दिये वो सब जो टिड़ी ने खा लिया वो सब वो सब बाकी जो कीड़ों ने खा लिया मैं वापिस लोटा दूँगा यहवा ने कहा अब इसकी तुलना पिछले रवीवार से करें और पहले के रवीवार अब यह संदेश अब ध्यान से सुनें जैसा कि आप बंद करने पर हैं ध्यान दें वो सब जो कीड़ों ने खा लिया यहवा यू कहता है मैं सब लोटा दूँगा मैं उसमें का सब छोटे से छोटा फिर से वापिस लोटा दूँगा अब यदि आप शांत बैट सकते हैं कुछ मिन्टों के लिए और ध्यान से सुनें तैयार हो जाएं और अपने सारे हिर्दे से प्रात न करें क्योंकि ये परमिश्वर नहीं आप पर प्रिकट करना है इसलिए परमिश्वर की प्रतिक्या लोटाना आरंब हो गई है क्योंकि परमिश्वर ने कहा वो इसे लोटा देगा वैसे ही जैसे उसने दुलहन के विर्ष को बढ़ाया दूले के विर्ष को वो दुलहन के विर्ष को बढ़ाएगा क्योंकि वहाँ एक होने जा रहा है वैसे ही निश्चित जैसे संसार अब क्या ठीक है इसलिए परमेश्वर की प्रतिग्या आरंब हो गई प्रभू ने कहा मैं लोटा दूंगा वो जो टिड्डियों और कीडों ने खा लिया जैसा कि पहली बार जब उसने पहली कलीसिया बनाई अब मैं आपके सामने कुछ शिक्षाइं लाने जा रहा हूं यद जो बात मैं कर रहा हूं मुझे अच्छा लगता है समझे अब ध्यान दें जैसे कि पहली बार जब उसने पहली कलीसिया आरम की रूमी हासिल ने खा लिया और ये लेक ने और आदी आदी उसने विश्वास के दोरा धर्मी ठहराने के साथ आरम किया यहुना बबतिस्मा देने वाला इस संथ यहुना के तेरा ये सत्रम अध्याई में सत्रमा पद येशु ने कहा पिताई ने सत्य के दोरा पवित्र कर तेरा वचन सत्य है दूसरा कार्ये कलीसिया में पवित्री करन का था धर्मी ठहराने के बाद पवित्री करन का था और उनके पवित्री करन हो जाने के पश्चात उसने उनसे कहा कि येरुशला में ठहरे रहना लूका 24-49 जब तक तुम उपर से सामर्स ना पाओ और वो उसने विर्ख्ष को जिनम दिया पवित्री करन पवित्री करन पवित्री करन का बप्तिस्मा और तो मसी उनमें रहने के लिए आ गया ताकि फल ले करके आए आमीन ये ठीक बात है यहुना ने धर्मी ठहराना परचार किया अब देखिए ये सभविक जनम का निर्मान करता है जब एक इस्त्री एक बालक को जनम दे रही होती है इसे सुने पहले चीज इस्त्री को क्या होता है क्या आता है पहले पानी प्राश्चित करो और येशु मसी के नाम में बप्तिस्मा लो धर्मी ठहरना दूसरी बात इस्त्री को क्या होता है लहू क्या ठीक है लहू पवित्री करन तब अगली चीज जीवन पानी लहू आत्मा संत यहना याने पहला यहना पाच साथ साथ माच बल्कि मैं विश्वास करता हूँ यह कहा गया तीन है जो सर्ग में गवाई देते हैं पिता वचन जो की पुत्र है और पवित्री आत्मा यह तीनों एक हैं और तीन है जो पिर्थवी पर गवाई देते हैं पानी लहू और आत्मा वे एक नहीं है परंतु एक में सहमत है आप पिता को बिना पुत्र के नहीं पा सकते, आप बिना पवित्रा आत्मा के पुत्र को नहीं पा सकते, परंतु आप बिना पवित्री करण के धर्मी ठहर सकते हैं, आप बिना पवित्रा आत्मा पाए पवित्र ठहर सकते हैं इस नाजरीन भाई के विशमे है, उनका येशु मसी द्वारा पवित्र करण हुआ था एक वर्आ शौद छे महिने पहले, जब पवित्रा आत्मा उत्रा, क्या ये ठीक बात है, उनका येशु मसी के द्वारा पवित्री करण हुआ? अब जैसे वो पहली दूलन विरख्ष को लाया जिसे अर्बे और गाजाम नाम टिटी ने खा लिया वे दूसरे विरख्ष को लोटा रहा है उन्हें पहले से ठेराई हुई जड़ों से वापस ला रहा है जो मर नहीं सकते वे नदी के किनारे खड़े हैं वे इस जल में जी रहे हैं ये अपने आपको नहीं दिखा सकते परंतु ये वहाँ है जो भी है अब ये आरम हो रहा है ध्यान दे वही कीड़ा जैसे कि वो उसी चीज़ को लोटाता है उसी विधी के दोरा पहली बात जब व्रिक्ष कैथोलिक बात से निकल कर बाहर आता है मार्टी लूथर था जिसने धर्मी ठहरना परचार किया दूसरा दूद जॉन वैसली था जिसने पवित्री करण का परचार किया लूथर ने धर्मी ठहरना परचार किया धर्मी जन विश्वास से जीवित रहेगा वैसली ने पवित्री करण का परचार किया अनुग्रे का दूसरा निश्चित कारी है और तब पवित्रय आत्मा आता है जैसे कि उसने विर्ख्ष को तयार किया पहली बार वो यहां उसे फिर वापस लोटा रहा है उसी चीज में दूसरी बार इसे समझे बार इसे कि उम्हा बोटाओ और विर्ख्ष को ते जैसे भी आटाओ गाद जोए भी पर जाटाओ दियान दे वही कीडा वही चोटा धूरत वही कीडा जिसने आरम करके विर्ष को मारा फिरसे लुथरन की डालियों में आरम कर दिया परंतु क्या मैं लोटा दूँगा इस कीड़े ने लूथर पर आरम कर दिया ताकि लूथरन डालियों को मार डाले यह सीधा वैसली पर भी आया और वैसली की सारी डालियों को मार डाला परंतु वरिक्ष का मूल भाग उपर को आ रहा है अब ध्यान दें पुराने समय में जब वरिक्ष मार डाला गया यह मार डाला गया यह सीधा जड़ों में चला गया जब इसने पहले मारा था परंतु इस बार क्योंकि वचन पहले से ठहराए हुआ है तो इसे कोई नहीं रोग सकता परमेशन ने कहा मैं लोटा दूँगा कोई मतलब नहीं वे कितने भी संसागत हो जाएं वे कितना भी यह वो आदी करें मैं ऐसे लोटाने जा रहा हूँ बस यह तैह हो गया सब हस और उपहास कर रहे हैं पवित्र शोर करने वाला निर्थक कह रहे हैं अब जो चाहें फिर भी परमेशन ने कहा मैं लोटा दूँगा प्रभु कहता है वैसे ही निश्च जैसे उसने येश्चु को कबर से बाहर निकाला तीन दिनों के अंदर तीन विधानों के अंतरगत या तीन भागों में वो कलीशिया को उसकी परिपूर्टा में उठाने जा रहा है और फिर से सामर थी प्रभु ने कहा मैं लोटा दूँगा क्या हुआ उस पुराने कीड़े ने खाना आरंब कर दिया और उसी प्रकार का प्रभाव जो उसने किया उसने क्या किया उसने केवल लूथर की डालियों को लिया उसके पीशे जो आत्मा था उसे कभी नहीं ले पाया जो लूथर में था क्योंकि वो उसी पर जीवित रहा तब साथ साथ वैसली आया और वैसली के मर जाने के बाद वो माहन भर्षदक्ता वैसली के मर जाने के बाद उन्होंने क्या किया वे सनसागत हो गए और सारी डालिया मर गए परंतु उसने क्या किया कलीशिया उसी पर जीवित रही और पेंटेकोस्त पर आ गई जब वे सनसागत हुए परंतु क्या कलीसिया आगे बढ़ती रही क्या वही चीज पेंटिकोसल ने की वही पुराना कैथलिक नामधारी जिसने इसे पहले स्थान पर लिया ताकि विर्ष को नस्ट कर दे दुलन का विर्ष पहले स्थान पर शेतान की वही पुरानी चाल जो इस दूसरे विर्ष पे चली परंतु क्या परमेशन ने इसे पहले से ही ठेराया चाहे जो हो इसे आगे बढ़ना ही है यदि ये यदि ये ना होता जब लूतर संस्ताकत हुआ तो बस यही तय हो जाता ये दूसरों की तरह पीछे चला गया ये दूसरी कैथलिक कलीसिया होती रोमन कैथलिक कलीसिया समझे परंतु परमिश्वर ठाने हुए था उसने अपना वचन बोला उसका नियम देखेगा कि वो घटित हो कोई मतलब नहीं कितनी ही शीट उस पर आए ये जीने ही जा रहा है चाहे जो हो हमारे पर शीट प्रभाव पड़े नामधारी विशमताएं और हर चीज परंतु वो व्रिक्ष वैसे ही निश्चित रूप में जीवित रहेगा जैसे जीवित परमिश्वर उसे जीवित बनाए रखता है जीहां शीरिमान उसने कहा मैं इसे लोटा दूंगा मैं जानता हूँ हमारे शरत कुछ देर में है इस्टर की रिटू कुछ देर में आ रही है प्रभू अपने आगमन में देरी कर रहा है वे कहते हैं हर चीज वैसी ही है और ठंडी हवा उने बहुत सारे नामधारी डालियों को मार डाला है परन्तु ये उस जीवन को नहीं मार सकती जो कि ठेरा है हुआ है सब जिसको उसने पहले से जाना उसने बुलाया वे जिनको उसने बुलाया उसने धर्मी ठेराया वे जिनको धर्मी ठेराया उसने पहले ही महिमा मह कर दिया हालिलुया ये पुस्तक में लिखा हुआ है मेमने की जीवन की पुस्तक और मर नहीं सकता वे सारे कीडे जो नरक उस पर छोड़ सकता है वे कभी उसे रोक नहीं पाएंगे कोई समय बाद नहीं कैथलिक बाद नहीं कुछ भी इसे नहीं रोक पाएगा प्रभू ने कहा मैं लोटा दूंगा सारे मनशे दौरा बनाए हुए विरिक्ष वे वहाँ नहीं टिक पाएंगे सारी कभरे से वहाँ नहीं रख पाएंगी सारे नामधारियों के बड़े बड़े पत्थर जो दौर पर रखे हैं वे उसे वहाँ नहीं रख पाएंगे प्रबु ने कहा मैं लोटा दूंगा वहां एक इस्टर होगा ये वैसे ही कलीशा को लाएगा उसी समर्थ में मैं उदलन को लोटा ले आउंगा जो वहां पहले थी उनी चिन्नों के साथ वही फल वही चीज़ जो उन्होंने पहले की मैं उसे फिर से वापिस ले आउंगा मैं लोटा ले आउंगा प्रबु ने कहा क्या जो कुछ नामधारी उने खा लिया वो सब कुछ वापिस ले आउंगा जो संस्ताओं ने खा लिया प्रबु कहता है मैं लोटा ले आउंगा इसका सारा का सारा अब आप कहते हैं उन चीजों के विशे में क्या है जो उन नामधारियों में चली गई परमीशवर एक अच्छा किसान है उसने विर्ख की छटाई की है जो की ये थे वे जो मरी हुई डालियां थी वो क्या करने जा रहा है उन्हें जला देगा बिलको ठीक बात परमीशवर इस विर्ख का माली है वो इसकी चिंता करता है वो इसके मिरास का ध्यान रखता है वो उसकी मिरास क्या है उसका अपना बचन वो अपने बचन का ध्यान रखता है कि उसकी पुष्टी करें उस पर ध्यान करें देखिए वो कहां से ले सकता है वो इसे छोडाने जा रहा है इसलिए जब ये कलीसिया संस्तागत होने लगी और इस प्रकार की चीजें उसने इनकी छटाई कर दी और कलीसिया बढ़ती गई जब लूथर ने कहा अब हम संस्तागत होने जा रहे हैं हम उतने ही बड़े हैं जितने कैथलिक ठीक है उसने बड़ डालियों को छाट दिया और उसके आगे वैसली ने ले लिया दूसरा भषज़दकता उट खड़ा किया तब जैसे ही वेसली ने ये किया भाई वेसली मर गया वो महान बश्जोदक ता उसे क्या किया इसे संस्ताकत किया तो पैंतिगोस्त एलागा जैसे ही वो मरी उसे छाट दिया वो उसे आगे बढ़ गई समझें वो इसे वापस लाने जा रहा है फल कहा पर लगते हैं, यह यहां नीचे से आरम नहीं होते, यह चोटी से आरम होते हैं, सबसे पहले सूर्य पेड़ पर कहा चमकता है, ओ महिमा हो सांज का उजी आला, विरिश की चोटी पर, आमीन, ना की नीचे की डालियों पर, परंतु वहां पेड़ की चोटी पर जहां फल पकता है, आमीन, क्या आप उस से प्रेम करते हैं, आमीन, क्या आप उसकी सेवा करेंगे, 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 आमीन, क्या आप उसकी सेवा करें उसका विश्वास करेंगे, आमीन, मैं भी उस पर निच्चे ही विश्वास करता हूँ, अपने पूरे हिर्दे से, अब ये क्या है, वो उन पुरानी मरी हुई दाखलता की डालियों को छाटने जा रहा है, जैसे कि वो आती हैं, वे सारी संस्थागत दाखलता हैं, जब तक पेड़ की चोटी के साथ ठीक ना हो जाएं, यहीं, जहां वो अपना फलेने जा रहा है, अब ध्यान दें, परमेश्वान ने उन्हें छाट दिया है, ठीक है. वे मर गए, और परमेश्वार की उपस्थिती नहीं आएगा, पहले पुरुनुत्थान में नहीं आएगा, परन्तू दाखलता का फल, मूल, परमेश्वार की दाखलता, वे लोग संसागत जुंड में जाएंगे, परन्तू वे दाखलता के फलों में नहीं आएंगे. अब देखिए परमेशन ने कभी कोई संस्था नहीं निकाली कलीशिया उसमें साटी गई एक संस्था और परमेशन ने उसे काट दिया उसके जीवन संचार को काट दिया ये संस्था गट फल उत्फन करती है परनतु यदी दाखलता यदी कोई डाली दाखलता में से निकलेगी तो ये वही उत्फन करेगी जो उसने पहले किया जो पहला वाला फल था और रोम ने अपने कीड़े उस पर खाने के लिए भेज दिये परनतु परमेश्वर इतने उंचे पर उत्फन करने पर है कि ये नहीं चू सकते ये उपर आने जा रहा है आमीन मैं आईए चलते हैं वरिक्ष एक इस्थान से दूसरे को जाता है एक विधान से दूसरे विधान में लूथर से ये वैसिली में चला गया वैसिली से ये पेंटिकोस्तल में चला गया पेंटिकोस्तल से ये वचन में जाता है सचे विश्वासी के लिए फिर से इस्टर है उसके कभी भी असफल ना होने वाला वचन ये इस्टर है ये पुरुन्थान है परमेश्वर के लोग सब और है ये उनके लिए इस्टर है क्यों वे जी उठे आमीन वे उनमत्सारों और नामधारियों से जी उठे उनमें से होते हुए सीधर उपर आए ये फिर से इस्टर है वो शाही भी जड़ों में छिपा हुआ था वो वचन वो पीछे इस वचन में छिपा हुआ था वर्षों और वर्षों से और वर्षों से अब अब प्रगट होना आरंब हो गया ये इस्टर का समय है जगत की उत्पती से पहले ठेराए हुआ ये कलीशिया खड़ी होनी आरंब हो गई अब ध्यान दे कैसे परमिशन ने आरंब में ठेरा दिया मुझे मिला भाई मैं ये कहने जा रहा हूँ जो भी है ठीक है यहां पर ध्यान दे कि पहले उस सिद्वरिक्ष को उसकी मिर्ट्यू के पश्चा तीन दिनों में लोटा ले आने वाला है पहले वरिक्ष की मिर्ट्यू के बाद उसने इसे तीन दिन में लोटा दिया क्या ठीक बात है वापिस लोटा ले आया अब दुलहन भी तीन दिनों में वापिस आने जा रही है, तीन अवस्थाएं बलकी तीन अवस्थाएं ये वापिस छुड़ा ली जाएगी, अब देखिए क्या धर्मी ठहराना, पवित्री करण, पवित्रा आत्मा का बप्तिसमा, एक, दो, तीन I noticed, after three days, the first tree restored as at the beginning having the same signs, same wonders, Jesus come back the same Jesus doing the same thing, at the end of the third day, the signs appeared, not the end of the first day, oh bruh, I hope you're getting it. Amen तीसरे दिन जब मसी का वास्तविक प्रगटिकरन जाना गया था, तीसरे दिन के अंत में, समझे, ध्यान दें, क्या आप ये समझ रहे हैं? Not at the first day, dead form, second day there was a rumor, second day was still dead, Luther, Wesley, at the beginning of the third day, there was a rumor around. पहले दिन नहीं, मरा हुआ रूप, दूसरा दिन, वहाँ एक अफवा थी, दूसरे दिन, वह अभी मरा हुआ है, Luther, Wesley, और तीसरे दिन आरंब में, यहाँ आसपास अफवाट थी, ठीक है. पहले दिन कुछ नहीं, Luther, दूसरे दिन कुछ नहीं, और तीसरे दिन में, पवित्रा आत्मा का विधान, वहाँ आसपास में अफवा थी, वो कल, आज, और सरवदा एक सा है. परंतू तीसरे दिन के अंत में, जहाँ उसने स्वेम को प्रगट किया, सीधा उनके बीच में आ गया, अपने लोगों के बीच में आ गया, और कहा, मुझे देखो, मैं वही हूँ. मरा हुआ रूप पेंतिकोस्तल तक गया, तब आसपास अफवा अरम हो गई, कि वो था, अभी संतिम दिन में, वो वहाँ ठीक हमारे बीच में है, हमारे बीच चल फिर रहा है. तीसरे दिन के अंत में वो प्रगट हुआ, और अपने पुरुन थान के सारे चिन दिखाए, कि वो जीवित है. कल, आज, और सरवदा एक सा है. उसकी उपस्थिती के जीवित फल, उसकी उपस्थिती के जीवित फल, क्या आप समझ रहे हैं? जिन के बिलकुल अंत में प्रगट हुआ, जब वो सब पर प्रगट हुआ, उसकी कलीशिया, आमीशिया. क्यों? वे सब एक साथ थे, ओ, आमीशिया, तीसरे दिन के अंत में. सांच के उजयाले, बाइबल ने कहा, अंत के दिनों में, चमकेगा, सांच का उजयाला, वही उजयाला पश्चिम में है, ये वही उजयाला था, जो पूर में था. वही उजयाला जो पूर में चमका, जो पहली कलीशिया लाया था, जिसे रूमियों ने अपनी मूर्टी पूजा तियादी से काट दिया था, सांच के उजयाले में वही उजयाला, अब ध्यान दें, वही उजयाला. सांच का उजयाला, उसी उदेश के लिए आया है, जिसके लिए प्राता है उजयाला आया था, उन चीजों को वापिस ले आये, जो अंदकार के युग में काट डाला गया, रोम के दोरा. परमेश्व लोटा ने जा रहा है, सांच का उजयाला, चमकाने के दोरा, क्या, परमेश्वर का संपूर्ण वचन फिर वापिस लाना, मसी का पूर्ण प्रगटी करन, उसकी कलीश्या में, हर चीज जो उसने की, ठीक उसी प्रकार से, उसने किया, ये सांच के उजयाले में फिर से होगा, देखा मेरा क्या आर्थ है, ओ, क्या ही आर्ष्चे रेजनाग। और जानते हैं, कि हम ठीक यहां पर अब रह रहे हैं, कि अब इसे देखें, सांच के उजयाले को ठीक भवश्यवानी के अनुसार, सांच का उजयाले क्या लोटाने को आया है, उन चीजों को लोटाए, जिने कीडे खा गए थे यह बढ़ना आरम हो गया, और फिर यह क्या करता है, इसका नाम करण हो गया, इसलिए परमेशन ने इसे च्छाट दिया, इनने बांद कर पीछे डाल दिया, उन्हें आगे जाने दिया, और संसागत, तब दूसरा वाला आया, उसने इनने बांद दिया, और एक और डाल दि व्रिक्ष आगे बढ़ता गया तब उसने इने बांद कर एक और डाल दिया कहा अब इनी किनी तुनों में वे जला दिये जाएंगे और उन्हें उनकी संस्ता में बांद दिया परंतु फिर क्या व्रिक्ष के ठीक चोटी पर जहां पहले फल पके ये ठीक बात है ठीक पेड़ की चोटी पर इसलिए ये व्रिक्ष की चोटी है ये जहां सांज का उजियाला दिखाई पड़ता है अब नौए थी रूम्स इस आर्क अब नौए नौए थी रूम्स इसलिए आर्क फ्लॉर थी चोटी पर इसलिए पर प्लॉर ज़िए अब नौए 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 नाओं तीन तल थे पहला खाना रेंगने वाली चीज़ों का, समझे? दूसरा च्ड़ीओं के लिए था परन्तु सबसे उपर वाला जहां उजेला था पहले जो उजेला चमका, पहला कभी, पहले तल पर नहीं आया दूसरे तल पर, つ उपर वाले तल पर ब्रेक्ष अपना फल पहले नीचे की और उत्पन नहीं करता, दूसरा इस प्रकार से ये सब संस्था में छांट दिये गए, परंतु ये इसकी चोटी के भाग में, जहां प्रभू ने कहा, मैं लोटा दूंगा, मैं सांच के उजयाले को भेजूंगा, ये वापस ले आएगा बचन को वापस ले आएगा, इसे प्रकट करेगा, मैं उस सब को लोटा दूंगा जिसकी मैंने प्रतिग्यादी है, वो सब जिसकी मैंने प्रतिग्यादी है, वही पवितरा आत्मा लाएगा, उन्ही चिन्नों को मेरे पास एक ईस्टर है दुलहन के लिए, एक परुनुठा वैसा ही जैसा दूले के लिए था समझे सांज का उजी आला चमकने के लिए बहार आ गया है जैसा प्राता में था वोही चिन वोही चीजे वोही उजी आला उन्ही फलों को उत्पन करेगा कि वे वहां थे यदि ये उसी विर्ष पर चमक रहा है आमीन अपने वचन को प्रमानित करते हुए पूरा किया रभू ने कहा मैं लोटा दूंगा अब ज़रा ध्यान से सुने अब वहां था अब सुनिये अब इस पर चूँके न वहां मिर्ट्यू के चार संदेश वहाग थे या आप चाहेंगे बस मैं बंद करें या बलकि आप चाहेंगे इस पर आता है अब ज़रा ध्यान से सुने देखिए वहां मिर्ट्यू के चार संदेश वहाग की विर्ख्ष को मार डालें ये ठीक बात है ये क्या था गाजाम, टिडडी, ये लेक नाम कीड़ा क्या ये ठीक है रूमी प्रेतों के चार संदेश वहाग धरम सिध्धानतों ने उस विर्ख्ष को मार डाला एक ने इसके फल खा लिये एक ने चाल खा ली या इसकी पतियां एक ने चाल खा ली एक ने जीवन ले लिया क्या ये ठीक बात है धरम सिध्धानतों के चार संदेश वहागों ने उस विर्ख्ष को मार डाला सब को सिवाए जड़ों के And if four messengers of death kill the tree, four messengers of life restores the tree Do you get it? Amen और यदि मिर्त्यू के चार संदेश लाने वालों ने विर्ख्ष को मा डाला चार संदेश वहा को ने विर्ख्ष के जीवन को वापिस ले आए कि आप इसे समझे आमीन क्योंकि परमिश्वन ने कहा मैं इसे लोटा दूँगा वो इसे वापिस लाने जा रहा है कैसे उन चार मिर्थ्यू के संदेश लाने वालों से जिनों ने इसे मारा तो फिर जीवन के चार संदेश वहाक इसे वापिस ले आएंगे पहला क्या था? मार्टी लूथर धर्मी ठहराना दूसरा वाला क्या था? जॉन वेसली पवित्र करन के दौरा तीसरा वाला क्या था? पेंटिकोस्त वरदानों की वापसी के साथ पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा का बपतिस्मा चोटह वाला क्या था? वचन, क्या वचन? वहां चार महान भर्श दखता थे उन में से एक माटी लूथर उसने उजियाला चमकान आरम कर दिया वहां एक छोटी सी जोती थी बहुत थोड़ी सी शक्ती के साथ धार मिक्ता की फिर वैसली आया थोड़ा और मजबूत पवित्री करन वैसली के बाद और मजबूत वाला आया पेंटी कॉस्तल पवित्री आत्मा का बप्तिस्मा दूसरे महान भश्ट रखताओं में समझे? मलाकी चार के अंतिम दिनों में एलिया को उसी बचन के साथ आना है प्रभू का वचन भर्श दक्ता के पास आया सांज के उजियाले में सामने आया कि छुड़ा लाए और वापिस लाए क्या? बालकों के हिर्दों को वापिस परमिश्वर के विश्वास पर चौथा उजियाला चार हत्याओं ने इसे खा लिया चार संदेश वाहकों ने इसे नस्ट कर दिया मिर्ट्यू के चार संदेश वाहकों ने इसे धरम सिधानतों से खा लिया धार मिक्ता के चार संदेश वाहकों ने इसे फिर से छुड़ा लिया म klah कि पुत्र की भर्षवानी , यह वघ्या जीवित हो सकती है , और भू पास पास समय होता , मैने से यहा लिखा हुआ है , पर आपू मुझे छोडना होगा , भर्षवानी क्या यह वघ्या जीवित हो सकती है , कलीशिया की वे चार रवस्थाइं जो आ रही हैं क्या है हिसकेल की हड़ियां वे आने वाली चार रवस्थाइं क्या है परंतु जीवन के वले आता है तब नहीं जब उन पर खाल चड़ जाती है परंतु जब उन पर हवा चलती है तब जब जीवन का चौथा संदेश वापस आता है प्रभू ने कहा मैं लोटा दूंगा हललुया महिमा हो परमेशर को महिमा मिले चौथा उजी आला आना है वो उनी चिन्नों को लाएगा ध्यान दें धार्मिक्ता गूदे को लाई पवित्रे करन चाल को वापस ले आया पवित्रता की शिक्षा पत्यों को कौन वापस लाया पेंतिकोस्तल ये क्या है पेंतिकोस्तल पत्यां अपनी तालियां बजा रही हैं आनंद आनंदित हो रहे हैं पेंतिकोस्तल क्या चोथा वचन था स्वेम वचन देधारी हुआ पुनुर्थान चिन के प्रमान के फल कि अंतते मसी धार्मिक्ता के पश्चायत लगाया गया पवित्री करण के पश्चायत लगाया गया पवित्रा आत्मा का बप्तिस्मा संस्थाएं मर गई और मसी ने स्वेम को पेरामिड की चोटी के पत्थर के समान केंदृत कर लिया पहली पंक्ति, धार्मिक्ता, पवित्रे करन, पवित्रात्मा का बप्तिश्मा तब चोटी का पत्थर आता है पवित्रात्मा वाले जुंड के पास सांच चड़ाया गया ताकि उसी प्रकार की सेवा में समझ जैसे कर सके जो उसके पास पहले थी जब वो गया ताकि जब वो वापस आता है तो ये सारी बातों को उठाए लिए जाने में पकड़ लेगा जहां धार्मिक्ता पवित्री करन और पवित्रात्मा का बप्तिस्मा है वो पैरामिड फिर खड़ा होगा परमिश्वर का घर फिर से जीएगा जीवन का विरिक्ष फिर बढ़ रहा है Nations are breaking, Israels awakening, the signs that the prophets foretold Gentile days numbered with horos and comfort, return oh disperse to your own The day of redemption is near, man's hearts are failing for fear Be filled with the spirit, your lens trimmed and clear, look up, your redemption is near रास्ट तूट रहे हैं, Israels जाग रहा है, वे चिन जो भर्षदक्ताओं ने पहले से बताए अन्य जातियों के दिन गिने हुए हैं, हेंगे में उल्जे हुए, ओ पिछडे हुए तुम अपनों में वापस आ जाओ चुटकारे का दिन समीप है, मनुष्य के हिर्दे भै से रुकने वाले हैं, आत्मा से भर जाओ, तुम्हारे चिराग छाटे हुए साफ, ऊपर देखो, तुम्हारा चुटकारा समीप है जूटे भश्य दकता जूट बोल रहे हैं, परमेशर के सत्य का इनकार कर रहे हैं, येशु मसी हमारा परमेश्वर, परंतु हम वहाँ चलेंगे जहां प्रेडित चले, क्योंकि छुटकारे का दिन समीप है, मनुष्य के हिर्दे भै से रुक रहे हैं, परमानू और हर चीज, परंतु आत्मा से भर जाओ, तुमारे चिराग छाटे और साफ हैं, उपर देखो, तुमारा चुटकारा समीप है, आमीन, सारे चिन वापस, लूत का चिन अंत के समय पर, हम उसमें होकर निकले हैं, कैसे वो लूत, यहवा का ये दूत लोगों के बीच देहधारी हुआ, अपनी पीट तंबू की ओर करके बैठा, और कहा, तेरी पतनी सारा कहा है, तेरे पीछे तंबू में, उसने कहा, मैं तो से भेंट करने वाला हूँ, और सारा हसी, उसने कहा, सारा क्यों हसी, अपने तंबू में, आमीन येशु ने कहा आगमन पर यही बात होगी ओ तब सांज का उजियाला मलाकी चारका उस अंदकार में से चमकता हुआ आता है कि उस पहले से ठेरा हुए वचन पर सांज का उजियाला लाए हालिलुया चौता संदेश क्या होगा चौता संदेश वाग क्या है उजियाला को वचन पर चमकाए वचन पहले से ठेरा है हुआ है इसको तो सामने आना ही है कुछ करना है क्योंकि परमेशन ने कहा रभू ने कहा मैं लोटा दूँगा मैं लोटा दूँगा ठीक है सांच का उजी आला पहले से ठहरा हुए वचन पर आ रहा है जीहां शरीमान ओ सांच के समय के उजी आला होगा महिमा का मार्ग आप निश्चे ही पाएंगे जल के मार्ग से आज उजी आला है येशु के बहुमूले नाम में दफन हो जाओ युवा और बूड़े अपने सारे पापों से प्राश्चित करो निश्चे ही पवित्रा आत्मा परवेश करेगा क्योंकि सांच के उजी आले आ गए हैं ये सत्य है कि परमिश और मसी एक हैं वहाँ वे एक साथ मिलकर एक है एक हम में वही चेंज जो मनुश्य नहीं कर सकता वे स्वेम को प्रगट कर रहे हैं बहार आ जाओ वो वचन परमिश और के पहले से ठहराए हुए वचन को वापिस लाने को विरिक्ष की उस जड़ में से वहाँ पीछे से कि सारे नामधारियों ने इंकार कर दिया और नकारा और नकारा परन्तु वहाँ एक उजियाला आएगा वहाँ एक उजियाला आएगा उठेगा कहां क्या यरुशलम में नई शरीमान सांच का उजियाला यरुशलम में नहीं होगा सांच का उजियाला जाता है कहां पश्चिम में उनके अपने दिन थे और उसका इंकार कर दिया अपने बलाई जारीग all बलाई इसका आएगा। और उजियाला में अ surprise परंतु सांच का उज्याला पश्चिम में उद्य होगा किसलिए कि वचन के उपर चमके क्या कि फल को पका दे दुलहन वरिख्ष को वापस ले आए उनी चिन्नों के साथ आश्चर-एकर्मों और फलों के जो उनके पास आरम में थे सांच के समय उज्याला होगा दाओद ने कहा अपनी रितु में आमीन यही फल उसने अरम में उत्पन किये अब उसके वचन के साथ उसकी पहले से ठेराई हुई सिती में जो कि उसकी अब है और हम देखते हैं कि यह वचन सारे प्रगट हो रहे हैं यह क्या है यह सिद्ध प्रमान है कि प्रभू का आगवान निकट है यह वचन के अब प्रगवान आगवान जिस देखते हैं वर्मान वर्मान अब हैं और समय जब उसने कहा प्रभु कहता है मैं लोटा दूंगा वे सारे ये लेक्टिडियां वो सब जो मेत्रोडिस ने छोड़ा सब कुछ कीड़े खा गये जब ये सब हो गया जब उन्होंने से नंगा कर दिया परंतु मैं लोटा दूंगा उस सांज के समय में ओ प्रभु मैं विशास करता हूँ कि मैं लगभग परचार कर चुका हूँ इमानदारी से ओ मैं येशु से कितना प्रेम करता हूँ ओ मैं येशु से कितना प्रेम करता हूँ ओ मैं येशु से कितना प्रेम करता हूँ चुकि उसने मुझे पहले से प्रेम किया मैं उसे कभी नहीं छोड़ूँगा मैं उसे कभी नहीं छोड़ूँगा मैं उसे कभी नहीं छोड़ूँगा क्योंकि पहले उसने मुझे प्रेम किया आमीन क्या आप उसे प्रेम करते हैं मैं बस अपने पूरे हिर्दे से उससे प्रेम करता हूँ क्या हम प्रात्रा की पंक्ति लगाएं Father God into your hands I command this message though it's been chopped up some way I pray that the Holy Spirit will go with it on these tapes across the nations if I shall be taken from the earth may this live Lord it's your work blessed Lord may it not return to you void may it accomplish that which it was in purpose Father granted Father all praises shall be that now we know Father no matter what we would say it's still a word and we believe it but we would desire thee Lord on this Easter morning that thou would prove to this congregation maybe some year for the first time that you are still Jesus that you are not a dead farm that you are a living resurrected God that you live among us today grant that Father and we will praise thee through Jesus name Amen now we know that we must not be the eye of the Father as we will say we are pulling now we may all trust that we will say this thing that we must say we will thankful for you that we are all that you will not to blame in our Mutter if we will say that you will be the power that you are which you are that you will not be in peace that you are that you are भोट है परमेश्वर कि आज आप हमारे बीच में हैं, पिताय से प्रदान करें, और हम तेरी स्तूती करते हैं, येश्यू के नाम के दौरा, आमीन. यहां कितने लोग बीमार हैं, आपके हाथ देखें, बस अपना हाथ उठाएं, ओ, क्या बिली पॉल, क्या उसने लिए, मैं विश्वास करता हूँ कि उसने हमारे प्रातना पत्र दिये हैं, क्या नहीं दिये? वे क्या थे? एक से सौ, हम सब को नहीं ले सकेंगे, परंतु उन में से कुछ को लेंगे, बस यहां साथ-साथ खड़े हो जाएं, यदि आप चाहें. किसके पास नमबर एक है? आईए, नमबर एक ए, देखें, नमबर एक अपने हाथ उठाए, प्रातना पत्र अपने पत्र पर देखें. यदि आप खड़े हो सकते हैं, ठीक है, नमबर एक, आप पके हैं, कि आपके पास सही वाला है? ठीक है, ठीक है, आईए, चलें, आरम करें, काईम. ये, ओर ठीक है, यदि आपके पास है, हम वहां से आरम करेंगे, तब ठीक है. नमबर एक, आप अपना रास्ता यहां से बना लें, यदि आप चल सकते हैं, यदि नहीं सकते हैं, हम उठाएंगे, समझे, ठीक है. नमबर एक नमबर दो अपना हाथ उठाएे अभ जल्दी से नमबर दो यहां आजाए नमबर तीन ठीक यहां शरीमान नमबर चार नमबर चार नमबर पांच हर कोई थोड़ी देर के लिए अपने 只ان पर बैट जाए नमबर पांच नमबर 6 6, raise your hand right quick, number 6, 6, let me sit please, somebody's pointing your hand, oh, he's back in the room there, all right, number 6, all right, just a moment now, 7, 7, all right, the lady back there, 8, number 6, raise your hand quickly, number 6, 6, 6, let me see, somebody's pointing their hand, I'm not, oh, from there, he's back in the room there, all right, number 6, all right, now, 1 minute, 7, 7, all right, the lady back there, 8, Now, if everybody just keep your, please, just a moment now, just real quiet now, now, this is going to be the proof, this is the proof, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, you're going up there, all right, 7, all right, sir, that's fine, 8, 8, 8, all right, brother, 8, 9, 10, 10, 11, 12, well, it seemed like you quit coming, well, we'll start there, that's all right, maybe in a few minutes, all right, Let's pray now कि आप आना अपने आना रूख दिया अच्छा हम वहाँ से आरम करेंगे ये ठीक है हो सकता है कुछ ही मिन्टों में ठीक है आईए अब हम प्रात्ना करें पिता फरमेशर आपकी ओर से एक शब्द जो कि बहुत ही अर्थ रखता है लोग देखें प्रभू यदि मैं मैंने इमानदार होने का यतन किया है आपका वचन इन्हें बताने का यतन किया है प्रभू अपने दास की गलतियों को शमा करें मैं प्रभू बहुत सी बार करता हूं I pray that you'll not look at your servant's mistake but you'll look at your word which I'm trying to preach Lord I thank you for it I'm glad with all my heart Lord it's more than life to me I give my life anytime far I know it's true, it's your word And please forgive my stupid ways Lord Many times that I just and joke that I shouldn't do I'm ashamed of that Lord I just come from that kind of a family मेरे मुरक्ता वाली विधी को शमा करें प्रभू बहुत सी बार मैं और चुटकले जो भी मुझे नहीं करना चाहिए मुझे प्रभू उन के लिए लज़ आती है मैं इसी परकार के परिवार से हूं You just overlook it please father if you will cover it with your blood that's what I ask you to do just I confess it you can't overlook it but you can forgive me when I confess it किर्पा करके इसे अंदेखा कर दें पिता यदि आप करेंगे इसे अपने लहू से ढांक दे मैं आप से यही बिंती करता हूं कि करें मैं इसे स्युकार करता हूं आप अंदेखा नहीं कर सकते हैं परन्तु आप मुझे शमा कर सकते हैं जब मैं इसे मान लेता हूं हम मैंने अपने पाप मान लिये हैं मैंने इन लोगों के पाप मान लिये हैं परमिश्वर मैं परात्रा करता हूं कि आप इने शमा करेंगे पृते को और लोग ये अनुभाव करें कि हम किसी परकार के कारे को लागू करने नहीं जा रहे हैं ये अंद के दिनों में पवित्रा आत्मा है अपने वचन की गवाई देता है जैसा कि मैंने अभी ये कहा परन्तु पिता कोई मतलब नहीं मैं बस एक मनुशे हूँ और यदि मैं ये कहूंगा वे कहते हैं ये उसका अनुभाद है ये जो इस विशे में वो सोचता है परन्तु पिता यदि आप बस जरा सा बोल दें और सिद करें कि ये सही है तो इन्हें करना ही है इन्हें आपके उपर निर्वर होना पड़ेगा तो फिर प्रबू इसी के दोरा प्राप्त करें तब ये मेरा अनुआद नहीं होगा ये आपका होगा प्रबू इसे परदान करें इस कारी के लिए बुलाया है तो प्रबू इससे बुले में प्रादना करता हूं कि आप इसे परदान करेंगे बीमारों को और दुख्यों को हर कहीं चंगा करें येशु के नाम में मैं प्राथना मांगता हूँ और यदि आप बस स्वेम को हम पर प्रगट करें जैसा कि आपने वहां कुए पर किया उस स्थरी के साथ जब उस से बाते की आपने उसे कुछ बताया जो उसके साथ गरवड था उसके पांच पती हुए थे अब आपने सांच के समय में करने की परतिग्या दी है आपने अंत के दिनों में करने की परतिग्या दी है आपने कहा और ऐसा ही मनुश्य के पुत्र के आने के दिनों में होगा जैसा की ये लूत के दिनों में था, ऐसा ही होगा परमिश्वर मनुश्य की दे में रह रहा है, हमारे बीच चल फिर रहा है अपनी कलीश्या के रूप में पवित्रा आत्मा में उन्ही चीजों को कर रहा है प्रबू आज इसे प्रदान करें, पिता क्या आप नहीं करेंगे तब में प्रादना करता हूँ कि आप लोगों को ये देखने दें हर कोई परमिश्वर की महिमा के लिए चंगा और बचाया जाए, आमीन और मैं आपका ध्यान आकरशित करने जा रहा हूँ, यदि आप वास्तों में कुछ मिन्टों के लिए शर्दा भाओं में रहें, अब हर कोई जितना शांद हो सकता है रहे क्या आप निश्चत है कि आप मेरी सिती जिसमें मैं यहां हूँ, आप अनुभाव कर सकते हैं मैंने यहां परमिश्वर का वचन परचार किया है, परमिश्वर का वचन, मैंने कहा यह सब सत्य है, येश्व ने कहा वो जो मुझ में विश्वास करता है, तो वे कारी जो मैं करता हूँ, वो भी करेगा अब मैं आप से एक प्रशन करना चाहता हूँ ध्यान रखें चाहे आप आमीन कहें या नहीं येशु ने स्वैम को कभी किसी को चंगा करने का दावा नहीं किया ये सच है उसने का ये मैं नहीं हूँ जो कारे को करता है ये मेरा पिता जो मुझ में रहता है क्या ये ठीक बात है और येशु ने यहुना पांच उन्निस में कहा मैं तुम से सच सच कहता हूँ कि पुत्र स्वैम में एक मनुश्य के समान वो बस एक मंदिर था जिसमें परमिश्वर रहा उसने कहा पुत्र अपने आप से कुछ नहीं कर सकता परन्तु केवल वो जो पिता को करते देखता है उसी परकार पुत्र करता है नहीं तो पिता मुझे दर्शन देता कि क्या करना है और मैं वेसी ही करता हूँ जैसे वो मुझे बताता है अब एक दिन हम पाते हैं कि वहाँ कहते हैं एक बेचारी इस्तरी वो प्राथना पंक्ती में नहीं आ सकी उसको लहू बहता था और उसे ये वर्षों से था इसलिए उसने उसका वस्तर चू लिया जो कि अपने में कहती थी वो अयोगी थी वो निर्धन बेचारी पुरानी इस्तरी कोई पैसा नहीं और वो वहाँ नहीं पहुंच सकी उन्ही याजकों के साथ और वे सब वहाँ खड़े थे जिसको की खड़े होने का अधिकार इसलिए वो वहाँ खड़ी नहीं रह सकती थी वो इधर अधर घूमी और उसने उसका वस्तर चू लिया उसने कहा मैं विश्वास करती हूं वो बिल्कु ठीक वो हमें सत्य ही बताता है जोती मैं विश्वास करती हूं वो परमिश्वर का वचन है और यदी मैं उसे चू मैं चंगी हो जाओंगी क्या विश्वास करते हैं क्या आप वो ही विश्वास कर सकते हैं जो उस इस्तरी ने किया कि वो परमिश्वर का वचन है अब आज बाइबल ये कहती है कि वो महाजक है अब हमारा महाजक क्या आप ये विश्वास करते हैं उसके जी उठने और उपर उठा लिये जाने के पश्चाथ वो उंचे पर चढ़ा और मनुश्यों को दान दिये और अब वो परमिश्वर की देने हाथ बैठा है महा महिमन उचे पर और जो हम मान लेते हैं और उस पर बिचवाई करता है क्या ये ठीक बात है वो महाजख है जिसे की हम क्या दौरा चुआ कैसे अपनी दुर्बल भावनाओं से अब यदि वो आप विश्वास करते हैं कि वो एक सा है अब देखिए यदि आप यहां आकर मुझे चुएं सारे दिन इससे आपका कोई अंतर नहीं पड़ता यदि आप किसी भी भाई बहन को चुएं इससे कोई अंतर नहीं पड़ता हाथ रखने की आ गया है पर तो यदि आप उसे चूलें तो बस हो गया आपको यह करना होगा और देखिए यदि आप उसे चूलें किसी प्रकार की धार्मिक विधी के द्वारा जैसे उन्होंने किया उन्होंने कहा ओ हम इस महान शिक्षक का विश्वास करते हैं यह भाईशद अखता है भई उसने कुछ नहीं कहा परंतु उस चोटी इस्त्री के पास कोई निश्चित चीज थी जिसने उसे चूआ उसका विश्वास उसने उसका वस्त्र चूआ उसने कहा किसने मुझे चूआ क्या विश्वास नहीं करते कि बाईबल कहती है वो आज भी वही महाय अजक है जो तब था वो और दुरबलता की भावनाओं से चूआ जा सकता है आप उसे वहां चूँ सकते हैं बनेए आप इस प्रात्रा पंक्ती में हैं या नहीं यदि आप बीमार है या यदि आपका कोई प्री एजन बीमार है यदि आपके हिर्दे पर कुछ है आप बस शर्दा भावना के साथ परमिश्वर के सम्मु काएं और कहें परमिश्वर ये मनुश्य जो वहां खड़ा है उसके विश्य में कुछ नहीं जानता वो एक छोटा गंजा व्यकती वो कुछ नहीं है परव विश्वास करता हूं कि जो कुछ उसने परचारा है वो सत्य है और मैं विश्वास करता हूं जो उसने कहा सही बात है कि आप माहया जख हैं अम मैं आपको छूना चाहता हूं और यदि उसने मुझे सत्य बताया है तो आप उसके होंटों का प्रियोक करें तो वो मुझे से बोले और मुझे बताए जैसा आपने उसरात्री पहले किया था देखिए यदि वो कल और सरवदा एकसा है तो यह करें यह है और उसे कल आज और सरवदा एकसा बना दे क्या यह नहीं है 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 23, 24, 25 अब हर कोई अपनी स्थिती को बनाए रहे शद्दा पुरूवक प्रात्ना करें अब हर कोई क्या कहा ओ अब मेरे पास वहाँ दस हैं दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा प्रात्ना पत्र दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा सोला, सत्रा, अठारा, उन्निस, बीस एक्किस, बाइस, तेईस, चौविस, पच्चिस इससे एक अच्छी पंक्ती बन जानी चाहिए यदि हम मुझे आशा है कि मैं आपको अधिक समय तक नहीं रोकूंगा परंतो अब आप इसे देखें, ये ठीक है, ये ठीक बात है हम सब मिलकर धीरे धीरे गुन गुनाएंगे जबकि वो उन्हें लाते हैं Only Believe केवल विश्वास सारी बाते संबाओं है केवल विश्वास केवल विश्वास केवल क्या विश्वास उसका वचान उसकी परतिग्या किसे लिए सब बाते संबाओं है केवल विश्वास पहार से नीचे उतर रहा था वहा चेले खड़े थे मिर्कीवाले मामले में उनकी हार हुई थी पिता वाँ कड़ा खड़ा हुआ था अपने बालग को देख रहा था रो रहा था चेलों ने अपनी सारी युक्तिया चला चुक थे परंतु इससे कुछ नहीं हुआ येशु चलता हुआ आया उन में से कुछ ने कहा वो यहां है कुछ ने येशु की और संकेत किया प्रोहित वात से अलग येशु को यहीं जहां मैं लोगों को संकेत दे रहा हूँ अपने पर नहीं या कोई कलीशिया परंतु येशु को कहा वो योग यह है इसलिए पिता दौड कर उसके चर्णों में गिरा प्रभू मेरे बालक पर दया कर इसे शेतान ने बुरी तरह जकर रखा है वो मूर्चित हो गया मूँ से जाग निकालता है उसे मिर्गी का दौरा पड़ा है उसने कहा और मैं उसे हर जगा ले गया और यहां तक कि तेरे चेले इसके लिए कुछ ना कर सके येशु ने कहा मैं सकता हूँ यदि तू विश्वास करे क्योंकि सब कुछ संबह है उसके लिए जो विश्वास करता है वो कल आज और सरवदा एकसा है अब यही सब कुछ है उसके सामने शानत रहें विश्वास सारी चीजें क्या समय है केवल विश्वास सारी बाते संबह है बस केवल विश्वास ओ प्रभू अब यहां चारो और वचन है प्रभू सांज के उजियाले को चमकने दें इसे जीने दें येश्व मसी के नाम के दौरा मैं प्रातना करता हूँ आमीन अब प्रभू येश्व के नाम के नाम के मैं यहां पर तेक आत्मा को अपने नियन तरण में लेता हूँ उसकी महिमा के लिए मैं इस प्रातना पंक्ती को देखता हूँ यहां एक भी वेक्ती ऐसा नहीं है इस प्रातना पंक्ती में जिसे मैं जानता हूँ ये प्रतेक मेरे लिए अपरिचित है आप सब जो प्रातना पंक्ती में हैं मेरे लिए अपरिचित हैं और मैं आपके विशे में कुछ नहीं जानता आपकी परेशानी या कुछ नहीं अपने हाथ उठाएं हर कोई इस प्रातना पंक्ती में भक्त मंडली में मेरे लिए कितने अपरिचित हैं मैं आप लोगों के विशे में कुछ नहीं जानता आपके पास भी वही अधिकार है जैसा इनके पास यहां है के वल एक बार मैं एक वेक्ति को लूँगा यहां मुझे इसे लेने दें एक मिनिट क्या आप इससे सुन सकते हैं यह महिला यहां पर है यहां एक इस्त्री और पुरुष हैं फिर से मिलते हैं मैं इसे नहीं जानता इसे कभी नहीं देखा यह मेरे लिए अपरिचित है बिलकुल अपरिचित मैं उसी वचन के आधार पर वेवार कर रहा हूँ वचन केता है वे काम जो मैं करता हूँ तुम भी करोगे यदि आप मुझ में विश्वास करोगे उस पराते जब वो दर्शन फिर से आया उन में से हजारों और कहा कभी ना असफल होने वाली येशु मसी की उपस्थिती जहां कहीं तु जाएगा तेरे साथ है मैं आदर से इसका विश्वास करता हूँ और अपने सारे हिर्दे से यदि मैं आपको फिर कभी न देखूँ आप इसको सत्य जान कर विश्वास करना ये सही बात है यहां ये स्त्री है जिसे मैंने अपने जीवन में कभी नहीं देखा ये बस एक स्त्री है जिसने प्रातना पत्र लिया है लड़के जिस प्रकार से करते हैं वो यहां आता और प्रातना पत्रों को लेता और उन्हें आपस में मिलाता आपके सामने एक साथ आप जानते हैं जो भी चाहता है उसे प्रातना पत्र देता है वो जहां भी हो कोई नहीं जानता की पंक्ती कहां से आरम होने जा रही है इसके विशे में कुछ भी नहीं इसलिए लड़का कुछ नहीं कह सका वहां बहार आए आपने मुझे इतने दिये थे मैं आपको आगे रखूंगा निश्चित रहे आप यहां है वो इसके विशे में कुछ नहीं जानता समझे कोई नहीं जानता हम आरम करते हैं जहां से पवितरे आत्मा कहता है बुलाओ हम वहीं से बुलाते हैं और मैं विश्चित करता हूँ अब यदी ये इस्तरी यहां खड़ी हुई है यदी कहीं कुछ गरवड है वो बीमार हो सकती है उसका कोई और बीमार हो सकता है वो बस यहां खड़ी हो सकती है हो सकता है वो बीमारी का बहना कर रही हो जैसे बीमार हो और बस वो यहां खड़ी है कुछ प्रिकट करने के लिए यदि वो है देखिए क्या होता है समझे आपने यतन करते हुए देखा क्या नहीं जिया श्रीमान उन्हें देखें जो दोर पर खड़े हैं मरे हुए को गाड़ा समझे इसलिए अब आपको मालुम पड़ जाएगा यदि ये सही है या नहीं समझे इसकी कोशिश देखिए अब हम कलीशा में खेल नहीं रहे हैं मित्रो हम अनसमे में हैं फल विरश की चोटी पर है ये पक रहे हैं ये ठीक बात है प्रबू आ रहा है मैं इसे नहीं जानता परमेश और महिला को जानता है वो इसे जानता है इसके पहले कभी संसार होता वो इसे जानता है उसे मालुम था कि वो यहां पर खड़ी होगी वो जानता था कि मैं यहां खड़ा होंगा क्योंकि वो अनन्थ है. क्या ये ठीक बात है? अब यदि वो अनन्थ है और ये जानता है तो वो ये जानता है कि वो इस तरी यहां क्यों खड़ी है? तो फिर वो ही परमेशवर. येशु जब वो यहां पिर्शवी पर था, परमेशर उसके अंदर जिसने उस इस्तरी से कुमे पर बाते की उसकी गरवड को उसे बताया जो उसके साथ थी हम सब ये जानते हैं ये क्या था क्या हम नहीं जानते हैं और उसने कहा शरीमान तुझे एक भरशदकता होना चाहिए ये उसका पहला भाव था अब हम जानते हैं ये समय मसी का है कि वो यहाँ पर हो जो कि मसी कहलाता है और जब वो आता है तब वही बाते होने जा रही हैं जो वो करता है अब यदि वो कल आज और सरवदा एकसा है और इस वचन के द्वारा परतिग्या की है जो मैंने अभी अभी परचारा कि सांच के समय वो यहाँ पर होगा और उन्ही चीजों को करेगा तो फिर हम इसकी परतिग्षा कर रहे हैं क्या ऐसा नहीं क्या हम नहीं कलीशा के उस परनुथान की परतिग्षा कर रहे हैं अब यदि वो इस महिला पर ये कारेवन्थ करेगा ठीक वैसे ही जैसे उसने पहले किया वो वचन की पुष्टी करेगा कि ये सही है अब महिला अपना हाथ पकड़े हुए है और ये यहाँ हम एक दूसरे के लिए अपरिचित हैं मैंने नहीं जानता मैंने को कभी नहीं देखा आप बस एक अपरिचित हैं यहाँ खड़ी हैं ऐसे ही आप बहुत से कुछ लोग जो यहाँ बैठे हैं जानता हूँ और मैं बहुतों को नहीं जानता हूँ मैं यहाँ श्रीमती कॉलिंस को जानता हूँ इसके लिए मैं निश्चित हूँ बहन या भाई बहन की पत्नी और मैंने भाई और बहन डाउच को यहाँ देखा थुड़ दिर पहले भाई राइट्स भाई बहन डाउच भाई जो वहाँ अंत में हैं यहाँ आस पास मैं उन में से बहुत कुछ को जानता हूँ परंतु मैं बहुत को नहीं जानता हूँ क्योंकि मैं यहाँ आपके बीच बहुत नहीं रहा और यहाँ हमरे पास अपरिचित है और इसलिए आप बस प्रात ना करें मैं आपके लिए अपरिचित हूँ मैंने दावा किया है कि सांज के उजयाले आ गए हैं और सांज का उजयाला वैसे ही होगा जैसे सुबह का उजयाला यह परमिशर के वही भेद भरे फ़लों को प्रगट करेगा आत्मी गृती से बोल रहा हूँ यह ठीक बात है मैं केवल आप से वैसे ही बाते कर रहा हूँ जैसे उसने उस इस्तरी से कुए पर बाते की उसने कहा मुझे पानी पिला समझे मैं भी वही बात कर रहा हूँ यह मैं नहीं हूँ यह वो है परनतु यदि वो मुझे पर यह प्रगट करेगा कि आप यहां किस लिए है तब आप जाएंगे कि वो आपके सारे जीवन के विशे में जानता है यदि वो आपको कुछ बताए जो कुछ हुआ तो आप जान जाएंगे कि यह सही है या नहीं अब यदि वो जानता है कि क्या हुआ और आपको यह बता सकता है तो निश्चे ही आपको बताएगा कि आगे क्या होगा यदि वो आपको पहले ही बता सकता है कि आपने पीछे क्या किया तो निश्चे ही वो आगे का भी प्रकट करेगा या उसके पीछे का और आगे का सब को दोनों तरफ का इसे सही बनाता है क्या भक्त मनली उसका विश्वास करेगी अपने सारे हिर्दे से यदी वो इसे करता है ये बहुत अच्छा है मैं विश्वास करता हूँ कि आप विश्वास करते हैं चाहे वो यह करे या ना करे आप फिर भी विश्वास करते हैं पर अंतो केवल कठोर कर देता है मैं बस इस इस्तरी को देख रहा हूँ और वो अभी शक्त होती जा रही है वो यह जानती है मुझसे अपरिचित होने के नाते परंदो मैं आपको दर्शाओं आप में से बहुतों ने वो चितर जो वहां देखा है और अब वो जियोती के उसके उपर है और वही जो ठीक मेरे और इस इस तरी के बीच में यहां पर है आप इसे देखती है एक प्रकार हरी एक हरी पीली हरी मरकद जैसा अजयाला जैसा कि हम इसे कहते हैं यह यहां पर घूम रहा है यही जो इसे अनुभाव करता है अब मैं आपको कुछ दिखाओं आप एक वास्तविक नमर में ठास कासा अनुभाव कर रही हैं महिला क्या यह ठीक बात है अपना हाथ उठाएं ताकि लोग देख सकें और इस तरी इसके अनुभाव से हिल नहीं सकती यह ठीक वही है समझे अब यही यह इसके ऊपर बिखरने लगे मैं नहीं जानता निर्वर करता है इसे तो परमिश्वर से होना है मैं यह अपने से नहीं कर सकता यह तो परमिश्वर नहीं करना है जी हाँ इस तरी का सभाविक्ता से एक ऑपरेशन रुका पड़ा है यह कुछ ऐसा है जो डाक्टर इसे बताएगा इसके लिए आपरेशन होना ही चाहिए परम्तु वो डाक्टर के पास नहीं जाती है यह ठीक बात है और यह एक फोड़ा है और यह मेरु दंड के पास सीधे हाथ की तरफ है सीधे हाथ पर यह ठीक बात है अपना हाथ उठाएं ताकि लोग देख सकें अब आप विश्वास करती हैं आप आप नहीं देखेंगी परंतो आप अपने पूरे हिर्दे से विश्वास करेंगी समझे ठीक है अब आप कहते हैं भाई बढ़नम आपने ये अनुमा लगा लिया आप लाखों बार सही अनुमा नहीं लगा सकते महिला को यहीं खड़ा रहने दें ये मेरे पास से अभी अभी चला गया अच्छा तो फिर हम इसे एक शन के लिए देखें वो ठीक परतीत होती है मसीही अब चलिए देखते हैं अब ये दी वो हमें कुछ बताए जो होगा जी हां ये फिर वापस आ रही है जी हां शिरिवान वो है वो है जी हां ये एक फोड़ा है जिसे डॉक्टर हटाएगा और ये इनको आपरेशन करेगा परन्तों उनके पास ये इसके लिए मसीप पर विश्वास करने जा रही है और केवल इतना ही नहीं ये यहां आसपास से नहीं है इनके साथ किसी को होना चाहिए ये उनका पती है और वो भी पीडित है ये ठीक बात है आप विश्वास करती है परमिशर मुझे बता सकता है जबकि मैं ठीक उस परश को देख रहा हूँ यहां इस दर्शन में इसके साथ क्या गरवड़ है अच्छा है जाकर उसे बता दें कि जाकर वो अपना खाना खाए उसके पेट की परिशानी चली गई है आप विश्वास कर रहे हैं कि यह मसीख कर रहा है समझे आप टेनिसी सी से हैं एश्विले ठीक है शिरी में ते टिगले ठीक है आप घर वापस जा सकती हैं आप चंगी रहें और आपका पती परमिशर आपको आशिश दे आप प्रभु येश्यू पर मिश्वास करते हैं जिदी क्या ये वही प्रभु येश्यू नहीं जो यहां बीते दिनों में था यही जो सांज के उज्याले की कलीशिया महिला का परिक्शन करें और उससे बात करें उससे पूछें कि वे बात जो मैंने कही है ठीक है या नहीं जिदी आप बस विश्वास करें अब क्या आप संतुस्त हैं अब क्या आप वो मसी एक सा है विश्वास करते हैं अब आप जानते हैं कि मैं ये नहीं कर सकता मैं एक मनश्य हूँ मैं आपका भाई हूँ परंतु वो परमिश्वर है अब चलिए देखते हैं क्या ये अगला वेक्टी है क्या आप कभी प्रातना पंक्ती में आए है ठीक है अब निसंदे वो अभी शेक आप अनुभाव करते हैं ये मुझे दुर्बल करता है जैसे कि मैं नहीं जानता कि क्या अब येशु जब छोटी स्ट्री ने उसका वस्त्र चुआ उसने कहा मुझे लगता है गुण मुझे में से निकला है क्या ये ठीक बात है जिसका अर्थ है सामर्थ वो दुर्बल हुआ और यदि वो यदि ये वचन के साथ हुआ तो उसके साथ क्या जिसके पास वचन आता है ये क्या करेगा यदि इसने परमिशर के पुत्र के साथ किया तो मेरे साथ क्या होगा एक पापी उसके अनुगरे से बचाया गया ये तो मुझे घुमा देगा देखा But yet I'm here to represent him I'm a poor representative I repent of all my sins That she won't look at what I am but look who he is and she will look that way we are strangers to one another that's right now if the Lord Jesus me not knowing you and you not knowing me अब मैं आपके लिए अपरिचित हूँ महिला, मैं बलकि इस इस्तरी को नहीं जानता और हमें एक दूसरे के लिए अपरिचित हैं, ये ठीक बात है, अब यदि प्रभु येशु, मैं आपको नहीं जानता और आप मुझे नहीं जानते, ये प्रभु येशु मुझे पर कुछ प्रगट कर दे, जिसके लिए आप यहां पर हैं, कुछ जो आपने किया, कुछ जो आपको नहीं करना चाहिए, या कुछ इस प्रकार का आप जानते हैं, ये होगा, ये एक अलग सा आश्यर करम होगा, ये ऐसा कुछ जिसकी वैख्या नहीं की जा सकती, आश्यर करम जिसकी वैख्या नहीं हो सकती, कोई भी इस बात को जानता है, समझे, ये एक विशेश प्रकार का आश्यर करम होगा, ये आश्यर कम से कुछ अधिक होगा, बजाए कि ये इस तरी जो यहाँ पहिये वाली कुर्शी में बैठी है, और इसे गठीया है, और पैरो तक, और मैं उससे कहता हूँ, खड़ी हो कर चले, और वो चलती हुई बाहर चली जाए इस पर हर कोई चिलाएगा परंतु आप देखे वास्तों में उसके विश्वास की सामर्थ को विश्वास करना है कि खड़ी होकर और चले जो इसे कर सकता है परंतु कहीं पीछे जाकर और पीछे से जीवन को कहीं से निकालना इसमें बहुत अधिक है इसे करने के लिए परमेश्वर ही है जहां आप ये कह सकते हैं और देखिए आप जानते हैं कि क्या ये सही है अब कहीं कुछ हुआ है कहीं और, अब रुकें, यहां ये बाएं, ये चला गया, ये भक्तमंडली में चला गया, कहीं ये कहीं चला गया, अब ये गया एक मिनिट, मैं इस महिला से फिर से बाते करूँ, अब वास्तों में शर्दा भाव में आ जाएं, और अब ध्यान दें, बस प्रासना करते रहें, मैं चाहता हूँ कि आप प्रासना करें, प्रभू ये मैं हूँ, आप में से कुछ लोग वहां बहार जो इस प्रासना करते र प्रासना पंक्ती में नहीं है, आप प्रासना करें, मैं फिर से आप से आपके विश्वास के लिए कहता हूँ, समझे, यदि ये दूसरी स्टी के लिए हो सका तो ये आपके लिए भी हो सकता है, ये आपके लिए भी हो सकता है, ये आपके लिए भी हो सकता है, ये आपके ल विश्वास है, समझे, आप ही हैं जो इसे करते हैं, ये मैं नहीं हूँ, ये आपका विश्वास परमेश्वर में, समझे, येश्व ने कभी नहीं का, ओ मुझे मौलूम था कि मैं उस इस इस्थान पर मिलने जा रहा हूँ, नहीं, परंतु जब लाजर का परनुथान आता है, अब यही जो परमेश्वर ने उसे करने के लिए दिखाया, समझे, परमेश्वर ने कहा, आगे बढ़ो, वो, वो सोया हुआ है, वो क्या था, चला गया, और तब जब वो वापस आया, उसने कहा, लाजर सोता है, और वो वापस आया, और जाकर लाजर को कबर में से उठाया, उसके प्राण को पुकारा, चार दिनों के बीतने के बाद, उसने कभी नहीं कहा, कि वहाँ वो दुर्बल हुआ, यह परमेश्वर वर्दान का प्रियोक कर रहा था, परन्तु यह जब इस्तरी ने उसे चुआ, यह इस्तरी थी, जो परमेश्र के वर्दान का प्रियोक कर रही थी, यही चीज यहाँ पर है, यह आप इसे कर रहे हैं, अब इन शिकार की यातराओं पर, जहां मैंने भालू देखा, और जहां विबन चीजें, और यह सारी विबन चीजें, जो यहाँ पहले से बताई गई इसके पहले की वे घटित हों, शब्द दर शब्द बताई गई, यह परमेश्र है, यह मुझे परिशान नहीं करता। तरह आकर काम में ले रहे हैं, समझें, और फिर आप उसे उसके द्वारा चूते हैं, तब वो वापस बोलता है, समझें, अब हाँ, इस तरही आप दर्शन में आ रही है, वो आ रही है, और दर्शन अंदर की और बढ़ रहा है, ऐसा दिखता है कि आप उसके चारो और सकते हैं, इस दिखता है में अर्शन अजिए इस तरही बीमार है, वो वास्तों में बीमार है, एक चीज़, वो पेट की बीमारी से परिशान है बहुत बुरी हालत यदि ये सही बात है तो आप अपना हाथ उठाएं और आपके साथ गरवड़ी है और चीजे हैं ये सत्य है आपके साथ कोई और भी है ये आपका पती है और वो बीमार है यदि परमेश्वर मुझ पर प्रिगट करता है कि ये आपका पती है और उसके साथ क्या गरवड़ है तो आप मुझ पर उसका भरशकता हूं ये विश्वास करेंगी वो वेक्ती अपनी आँखों और अपने कानों से परिशान है और वो बुरी हालत में है जी आश्रीमान क्या आप विश्वास करती है कि परमेश्वर जानता है कि आप कौन है क्या आप मेरा उसका नभी होने का विश्वास करेंगी उसका नभी यदि मैं आपको बताओं कि आप कौन है आप इसका विश्वास करती है श्रीमती रोबर्टसन और आप हर्टसन विले जो कि अलबामा है अपने पती के साथ भली चंगी होकर वापश जाएं आप विश्वास करते हैं विश्वास करने वालों के लिए सारी चीज़े संभव हैं विश्वास करें कि ये परमेश्वर करता है अब संदेह ना करें बस अपने पूरे हिर्दे से विश्वास करें तब परमेश्वर परदान करेगा बस विश्वास करते रहें आप जो चाहें मांगे आपको मिल सकता है ठीक है अब आप उपर आएं, चलिए देखते हैं, क्या आप यहां अगले विक्ति हैं? ठीक है श्रीमान, मैं समाजता हूँ हम एक दूसरे के लिए अप परिचित हैं यदि येशू शमाऑन नाम विक्ति के पास आया और उसकी सिती के विश्य में बताया और इससे शमाऑन ने विश्वास किया अपने पूरे हिर्दे से, क्या ये आपके साथ भी वही करेगा? ये करेगा? आपके से, क्या ये विश्वास के अपने विश्य में ये विश्य में ये रोगी विश्य में विश्य में अपने ये वही करें परिचित हैं अब क्या आप विश्वास करेंगे कि आपके चारों और एक अनुभूती है कि परमिश्वर मुझे उसके दास के दोरा आप पर प्रकट करने के योग्य है वो जिसके लिए आप यहाँ है आपके साथ कुछ गवड है यह चाहे जो है आप जान जाएंगे कि यह सत्य है कि नहीं ठीक है वो इसे परदान करे यह वेक्ती दर्शन में आ रहा है यह दर्शन उस मनुश्य में आ रहा है यह यहाँ बीमारी के लिए नहीं है यह यहाँ पवित्रा आत्मा के बबतिस्मे की खोज में है यही जो वो ढूंड रहा है शिरिमान यह ठीक बात है जियां शिरिमान और आप यहाँ से नहीं हैं आप यहाँ उपर से एक इस्थान जो सीमोर इंडियाना कहलाता है वहाँ से हैं वे आपको बिल कहकर पुकारते हैं बिल वापस जाओ और पवित्रा आत्मा ग्रहन करो येशु मसी के नाम में विश्वास करें महिला आएए क्या आप मुझ पर उसका बहुश्य दखता होने का विश्वास करती हैं क्या विश्वास करती हैं येशु मसी परमेशर का पुत्र जीवित है और क्या विश्वास करती हैं कि उसकी अनुमती से ये इस परकार हो रहा है विश्वास करती हैं हमारे पास कितने थे क्या मैं अधिक निर्बलता में नहीं जाना चाहता ठीक है नहीं ये कुछ नहीं आप यहां अपने लिए नहीं हैं आप यहां किसी और के लिए हैं और वो यहां पर नहीं है यदि मैं आपको बताओं कि उसके साथ क्या परेशानी है तो क्या आप उसकी चंगाई स्विकार करेंगी और लेकर विश्वास करेंगी ये कैंसर है क्या विश्वास करती हैं कि वे चंगे होने पर हैं तो फिर जाएए प्रभी येश्व के नाम में और विश्वास करें आप सब विश्वास करते हैं आप विश्वास करते हैं क्या आप पविटर आत्मा के अभिशेक में विश्वास करते हैं क्या वो आश्चेरे जनक नहीं क्या विश्वास कर रहे हैं ठीक है है अजुत है विश्वास करते हैं ये वीश्वास करते हैं ये ये विश्वास करते हैं अब हमारे पास कितने हैं? अधिकतर दो. दो या तीन से पुष्टी हो जाती है. क्या कहा? चार. क्या ये पांचवां यहां खड़ा है? ठीक है. आएए. आएए हम अपने पूरी हिर्दे से विश्वास करें कि येशु मसी परमिश्वर का पुत्र कल आज और सरवदा एक सा है आप यहां उस बालक के लिए हैं. यदि परमिश्वर मुझ पर प्रगट करें कि आपके बालक के साथ क्या गबड़ है? तो क्या आप विश्वास करेंगे? कि परमिश्वर उसे चंगा करेंगा? उच छोटे बच्चे के साथ गंबीर हिर्दे रोग है. ये ठीक बात है. और उस बालक के लिए हो और विश्वर मुझ पर मनुझ पर पडाइ लुइर्जवर बालक करेंगे? walak यहांसे नहीं है. वो नगर से बाहर का है ये परदेश से बाहर का है आप विश्वास करते हैं कि परमिशर मुझे बता सकता है कि बालक कहां से आया है क्या विश्वास करेंगे और विश्वास करते हैं कि फिर बालक चंगा हो जाएगा इसे वापिस फ्रेंकलीन केंटकी ले जाए जी हाँ मामा पूरे हिर्दे से विशवास करें यदि आप विशवास करेंगे आपको बस इतना करना है इसे यहां मेरे पास आने दो मैं उस दुस्त चीज को दोशी ठहराता हूँ येशु मसी के नाम में मिर्ती छोड़ जाए इसमें जीवन आए वे बीमार उपर हाथ रखेंगे वे चंगे हो जाएंगे खाने के लिए जाना चाहते हो क्या वो आपको अच्छा अनुभाव करा सकता है आगे बढ़ें ये आपको छोड़ गया आमीन आप विश्वास करती हैं कि इस तरी रोग आपको छोड़ने वाला है ठीक है जाए ये विश्वास करें कहें प्रभू आपको धन्यवाद प्रभू आपको अनुट लूग से अनुट है now something went wrong something didn't go wrong went right now there's something in here similar that caught that man just at that time let me see again what it was now just look at me don't say that it's a colored man he's sitting right back here looking at me it's his he's got someone it's sick that's right asthmatic and scientist that's right you touched him you're not from here sir you come from the east north east this way you come from new york yes sir that's right you're mr hunt you believe now all right sir that's good that's your friend sitting there by you praying you believe me sir to be god's prophet you come here with him your name is colman and you you're praying for a father that's got a stroke that's thus sayeth the lord believe oh believe now and leave him you got a nervous stumming you got a nervous stumming you got a nervous stumming you got a you trouble isn't that right go eat in the name of the lord jesus you believe he heals you just go back say thank you lord jesus believe with all your heart go back and be well you're bothered with the nervous trouble all upset believe with all your heart go back and be well you're bothered with all your heart believe that god will make you well he'll do it don't doubt about it oh we made well in the name of jesus ndhirtah or hirde rog abhishwaas kerttay hai ki yeshu musiyah aap ko changa karega changa ho jayen yeshu ke naam me nervous upset stomach trouble body is a gastric condition in your stomach cause your food to sour go and don't doubt your heart and you'll come to pass you won't have it no more ndhirtah paryshan pate ki paryshanhi aap ko paryshan kar rahi hai aapke pate hazme ki siti aapke bhojan ko khatta kar dhe ti hai jayye aapne hirde mein sandhye na karein or ye ho jayega or ye aapko your back's been bothering you you believe with all your heart then go and jesus christ make you well of this aapki pete aapko paryshan kar rahi hai aapne pore hirde se vishwaas kertte hai just a moment hold still just a moment now something happen this woman here is strange that light circle her real fast and i went away and run right back again something happened just a moment it was a color man i'm sure it wasn't the colored brother there cause it come just a minute here it is step back billy here it is it's this man sitting here colored man you're bother the back trouble too that is right you're stranger to me i am to you but there's one thing you need better than the back trouble let's give your heart to christ become a christian you're not will you accept him as your savior you come from oha that's right from oha go back be made well jesus christ forgives your sins and you go home and be healed now it's all over leave with all your heart you're not you're not now you're not now you're that you're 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 what you're okay go back go back yeshu jesusves आपके पापो को शमा करता है और आप घर जा सकते हैं और चंगे हो जाएं अब ये हो गया अब आप घर जा सकते हैं अपने पूरे हिर्दे से विश्वास करें ठीक है बहन आईए गरबड़ियां अधीरता और ठकान अपने पूरे हिर्दे से विश्वास करें कि परमिश्वराप को चंगा करेगा अपनी जगा पर जाएं और कहें रभ येश्व धनेवाद उस सब के लिए जो आपने मेरे लिए किया और विश्वास करते हैं सरसामती परमिश्वराप को चंगा करेगा और आपकी पीट को चंगा करेगा और आपकी किड्नी की परिशानी को अच्छा करेगा अपने मार्ग पे आनंद करते जाएं कहें प्रभ येश्व आपका धनेवाद हो पुत्र क्या विश्वास करते हैं वो आपको चंगा करता है कहें प्रिय परमिश्वर आपका धन्यवाद जाएए परमिश्वर की महिमा करें अब क्या आप अपने पूरे हिर्दे से विश्वास करती हैं बहन तो जाएए येश्य मसी आपको चंगा करता है एक शड़, नहीं ये वो नहीं थी, एक मिनिट, ये वहाँ वो महिला नहीं थी, एक सेगेंड, एक शड़, पानी उचलता है या कुछ, देखा, यहाँ कोई है जिसने सागर पार किया है, कहीं से? ये इस्तरी है, ये हॉलेंड से आई है, कहा है वो? ये रही, ठीक है बहन, आप बहुत दूर से चंगाई के लिए आई हैं, आप मुझ पर उसका भश्चत अगता होने का विश्वास करती हैं, आपको गठिया बाई का रोग है, अकड़न, प्रभी येशु मसी पर विश्वास ले जाएं, परमिश्वर आपको आशीर दे, ये आपको छोड़ जाएगा, और आप जा सकती हैं, और चंगी हो जाएं, आमीन. क्या विश्वास करते हैं, यहाँ पीछे, यहाँ पीछे एक इस्त्री है, यहाँ पीछे बैठी है, और वो पित के कारण परेशान है, ओ, वो चूक रही है, परमिश्वर मेरी साहता करें. वो इंडिया ना पॉलिस से आई है, उसका नाम गिलवर्ट है, महिला आप कहा हैं, खड़ी हो जाएं, वहाँ हैं आप, चंगी हो जाएं, येश्व मसी के नाम में. क्या आप सब विश्वास करते हैं, अपने सारे हिर्दे से, क्या येश्व मरवों में से जीवित हो गया, येश्व के नाम में, एक दूसरे पर अपने हाद रखें और प्रास ना करें, जबकि मैं बेहन केली के लिए प्रास ना कर रहा हूं. प्रभू येश्व तेरी पवित सामर्त इस कलीसिया में आए, अब और सारे में च्छा जाए, हमारी बेहन यहां है, उसे जीवन दें प्रभू, उसे ये महां चंगाई दें प्रभू, जिसका वो दावा कर रही है, यहां अपने लोगों को चंगा करें, अपने लिए महिमा लें, प्रभू इसे प्रदान करें, यहां लोग एक दूसरे पर अपने हाथ रखे, रखें, शेतान, हम इन रुमालों पे आ रहे हैं, येशु मसी के नाम में हर वेक्ती चंगा हो जाए, प्रभू, अपने वचन की पुष्टी चिन्नों से करें, और अब शेतान तू जूटा शेतान, तू हार गया है, परमेशर ने कहा, वो परमेशर के पुत्रों को लोटा ले आएगा, जिसे आपके मत्सार के दोरा धोका दिया, उसने प्रतिग्या की है, कि कलीशिया को वापस उसी सित्य में ले आएगा, जबकि सांज का उजियाला चमकता है, और हम इसमें रह रहे हैं, वापस आने से हमारे पास अधिकार है, हमारे पास हमारा वकील है, हमारा महायजक, और हम दावे को लागू करने जा रहे हैं, तू ने उन पर बहुत समय से अधिकार रखा, अब तू और नहीं कर सकता, हम तुझे येशु मसी के नाम में चुनाती देते हैं, उसकी परुनुथान की सामर्थ में और पवित्रा आत्मा में, जो अब यहां उपस्त है, भस्त मंडली से बाहर आजा, कर दो में येश। कर दो कर दो कर दो